एडी को अर्विंद केज्रिवाल की गिरफतारी के खिलाप आज दिल्ली हाई कोट में देना है जवाब मही राउजवेन्यो कोट में मनेश इसे सोधिया की जमानत पर होगी सुनवाई अंतराश्टे खबरों में इस्राइल में अलजजीराच चैनल के प्रिसारण पर रोख प्रिधान मंतरी नेतनियाहू ने बताया आतन की चैनल कहा इस्राइली सुरक्षा को नुकसान पहुचाने और इस्राइल के खिलाफ इंसा भरकाने में थी बड़ी भुमिका और खेल की खबरों में आई पियल में मॉंबाई इंडियन्स की लगातार तीसरी हार राजिस्तान रॉयल्स ने दी शिकस्त आज रॉयल चेलेंजर्स बैंगलूरू और लखनो सुपर जॉइंट्स होंगे आमने सामने और चलिए हेडलाइन्स के बाद अब खबरों में विस्तार से बात करेंगे प्रधान मंतरी नरेंद्र मूदी लोगसभा चुनाव के लिए उत्राखंड में आज पहली चुनावी रैली नैनिताल उधाम सिंग नगर लोगसभा शेत्र के अंतरगत रुद्रपुर में संभोधत करेंगे इस सीट से भाजवा प्रत्याशी और राजमंतरी अजय भट चुनाव लड़ रहे हैं जिसमें उनका मुकाबला कॉंग्रिस प्रत्याशी प्रकाश जोशी से है उत्राखंड में सभी पाच लोगसभा सीटों पर पहले चरण में यानी 19 अप्रेल को मतदान होना है वहीं प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी आज जैपर ग्रामिड लोगसभा शेत्र के अंतरगत कोट पूतली में एक चुनावी रैली को संभोधत करेंगे प्रधान मंतरी भाचपा उम्मीद्वार राव राजियन्र सिंग के समर्थन में एक जन सभा को आज संभोधत करते हुए नजर आएंगे लोगसभा शुनाव की दरश्टी से राजस्थान में प्रधान मंतरी की ये पहली सभा होगी आपको बता दे कि राजस्थान में लोगसभा शुनाव दो चर्णों में 19 और 26 अप्रेल को होगी वही प्रधान मंतरी के अलावा वरिष्ट बीजेपी नेता और केंद्र में मंतरी अमित्शा आज करनाटक में शुनावी हुंकार भडते हुए नजर आएंगे करनाटक में बीजेपी और जेडियस मिलकर चनाव लड़ रहे हैं लहाजा अमित्शा बैंगलूरू में बीजेपी और जेडियस की नेताओं से मुलाकात भी करेंगी इसके बाद बैंगलूरू के पैलेस ग्राउंड में शक्ती केंद्र प्रमुक सम्मिलन को संभोधित करेंगे इस शक्ती केंद्र प्रमुक सम्मिलन में बैंगलूरू शहर की पांच नवाचन शित्रों से लगभग पाच हजार भाशपा कारेकरताओं के भाग लेने की उम्मीद है इस आयोजन का उद्धिश्य लोकसभा चिनाव से पहले जमीनी स्तर पर नेत्त्व और संग्ठात्मक ताकत को मजबूत करना है आमित्शा भाशपा के बैंगलूरू ग्रामिर उम्मीद्वार डॉक्टर C.N. मंजुनात के लिए प्रचार करने के लिए चन्नापटना जाएंगे डॉक्टर C.N. मंजुनात का मुकाबला कॉंग्रस उमीदवार डीके सुरिश से है जो उपमोख्यमंत्री डीके शिवकुमार के भाई है केंद्री ग्रह मंत्री अमिच्छा करनाचक के राम नगर में चिकमलोर में डीटी राम सरकल चन्ना पतना तक एक रोडशो भी करेंगे जिसमें नागरिकों के साथ समबाद भी किया जाएगा इंशोरेंस यानी सुरक्षा की पूरी गैरेंटी आर्थिक सुरक्षा यानी आपकी सम्रिध्धी लाइफ घार गाड़ी की टेंशन से रहे दूँ कल की चिंता छोड़ जीए आप भरपूर जानिये कौन सा इंशोरेंस क्यों जरूरी समझे इंशोरेंस की कम्प्लीट थियोरी हर तरह के इंशोरेंस की पूरी कहानी समझे दिगज एक्सपोर्ट की जुबानी इंशोरेंस महाकुम क्योंकि बीमा जरूरी है 6 अप्रेल सुबह 10 पजे से लगाता सिर्फ इचीनाव स्वदेश पर जून में ब्यासदरों में कटौती नहीं होने की आशनका से अमेरिकी बाजार में गिरावट डाउ में 240 अंकों की कमजोरी नाजडाइक भी दिनकी उपरी स्थर से 100 अंक फिसल कर मामूली बढ़हत पर बन गिफ्ट निफ्टी से कमजोर ओपनिंग के संकेत करीब 50 अंक गिरकर 22,500 के पास लेकिन चीन और होंकों के बाजार करीब एक परसेंट उपर सीरिया में इरान के मारेज जे दूतावास पर मिसाइल हमले की खबर से कच्छे तेव में तेजी ब्रेंट क्रूर 88 डॉलर के पास सोना भी रिकॉर्ड्स तर के करीब कॉमिक्स पर भाव 2270 डॉलर के करीब आदिते बिल्ला फैशन कारोबाल का करेगी डीमर्जर मदुरा फैशन को अलग से करेगी लिस्ट में कॉाइटी ने आप पोफॉर्म रेटिंग के साथ 230 रुपे का दिया लक्षिए चौती तिमाही में साथ इंडियन बैंक के लोन ग्रोथ में 11% से जादा का उच्छाल कासा भी 8% बढ़ा वहीं CSB के ग्रॉस एडवांसेज में 18% की बढ़त मार्च में TVS मोटर की साल दर साल बिक्री 12% बढ़ी लेकिन पिछले महीने के मुकाबले दबा वहीं अतुल आटो की बिक्री करीब 1% घटी डिफेंस कंपनियों पर जेफीज की बुलिश रिपोर्ट BEL, HAL और डेटा पैटन पर खरदारी की रहा है बलकरार BEL का लक्षे 225 रुपए से बढ़ा कर 260 रुपए किया इस बार देश में पड़ेगी भीशन गर्मी, मौसम विभाग ने कहा एप्रिल से जून के दोरान सामाने से ज़ादा तापमान के आसार और मार्च में अब तक का दूसरा सबसे बड़ा GST कलेक्शन पिछले साल के मुकाबले कलेक्शन साड़े 11% बढ़कर 1.78 लाग करोड रुपए नमस्कार स्वागत है आपका IT Now स्वदेश पर मैं हूँ आपके साथ पूजातर पाटी और आप देख रहे हैं Good Morning स्वदेश इस शो में आगे हम आपको बताएंगे कि कि संकेत मिल रहे हैं ग्लोबल बाजारों से एशाई बाजारों के शुरुआत पर भी एक बार नज़र डालेंगे साथ ही साथ आज बाजार में कौन से लेवल से इंपोर्टेंट होंगे ये कुछ देर में समझेंगे डिप्री कालरा से खबरो वाले शेर्स ब्रोटरिश रिपोर्ट्स और क्मॉडिटी मार्केट का पूरा एक्शन भी एके करके आपके सामने रखेंगे सबसे पहले शुरुआत करेंगे एशियाई बाजारों से और गिफ्ट निफ्टी से जो शुरुआती संकेत मिल रहे हैं वो हलकी कमजोरी के साथ हैं करीब 50 नीचे गिफ्ट निफ्टी कारुबार कर रहा है लेकिन बाकी सभी इंडाइस देखेंगे तो वो हरे निशार में ह हौंग कॉंग के बाजार 421 अंक उपर हैं चींग के बाजार कोरिया और जापान के बाजार में भी हरे निशार में कारुबार हो रहा है जापान के बाजार इस वक्त 160 अंक उपर दिखाई दे रहे हैं आज एशियाई बाजारों में भी देखेंगे तो काफी सारे देश में एकॉनमिक इंडिकेटर आएंगे औस्ट्रेलिया कोरिया के इंफ्लेशिंग के नंबर्स भारत में भी कुछ आकड़े आने वाले हैं पिन तमाम एकॉनमिक आकड़ों पर नज़र रहेगी और उसके पहले गिफ्ट निफ्टी हम देख रहे हैं हलके अन्डाल निशान में लाओ जोल्स और S&P 500 लाल निशान में बंद हुआ और कल जो तिमाही शुरुआत हुई सेकंड कोर्टर की जो शुरुआत हुई उसमें कमजोरी देखने को मिली एक लंबी राली के बाद कल मार्च यूएस ISM मनुफैक्टरिंग PMI के भी आकड़े आए और वो आकड़े 48.4 परसेंट से बढ़कर 50.3 आए मार्च महीने में बंद हो मन्थ अगर कंपेर करेंगे तो और पिछले डेश साल में पहली बार में रिंफैक्टरिंग PMI के आकड़ों में बढ़त देखने को मिली है अनुमान से बहतर PMI आकड़ों के बाद अब ये बाजार महल की कमजोरी दे रहे गई है इसके अलावा आज जॉब ओपनिंग और लेबर डेटा भी आएंगे तो इन आकड़ों पर भी नज़र रहेगी और कहिना का इंडिकेशन मिलेगा कि एकॉनमी के आहालात कैसे है इस बीच एक रेडियो प्रोग्राम में फेडरल रिजर्व जरेम पावल का भी क तक वहां पर थोगा कॉन्फिडेंस नहीं आता चीजे स्टेबिलाइज नहीं दिखाए देती तब तो वह ब्यास दरों में कटउती के लिए जल्दबाजी नहीं करेंगे यह जब बयान आए और मैनुफाक्चिरिंग के निकल कर आये मजबूत आंख्रे थे अनुमान से 1.3% के पास पहुच चुके हैं, डॉलर इंडेक्स 104 के पार निकला, 105 के पास पहुच चुका है, यहां तकि सोने में भी तेजी है, सोने में लगातार तेजी बने हुई है, 227 के आसपास सोना अभी भी कारोबार कर रहा है, कच्छे तेल भी रिकॉर्ड लेवल के पास कर रहा है, क्योंकि दूसरे तरफ मिडल इस्ट में भी टेंशन बढ़ता जा रहा है, और इरान पर इसराइली मिसाईल हमले के बाद हम कच्छे तेल में तेजी देख रहे हैं, तो लगाता वहां पर जो तनाव बढ़ रहा है, उसके चलते कच्छे तेल में तेजी है, सोने म मिल रहे हैं, लेवल्स हम समझेंगे आज के लिए, लेकिन उसके पहले आपको बता देते हैं कि FIIs और DIs के तरफ से अपडेट कैसे हैं, कल कैश मार्केट में FIIs ने बिकवाली की 522 करोड की बिकवाली का आंकडा है वहीं, उसके सामने DIs खरदारी करके गए, और 1208 करोड क की खरदारी का आंकडा नजर आ रहा है, DIs के तरफ से, इंडेक्स फ्यूचर की बात करें, तो 275 करोड की खरदारी हुई है, और इंडेक्स ऑप्शिन में 7,064 करोड की बिकवाली का आंकडा देखने को मिल रहा है, कल हमने रिकॉर्ड लेवल्स देखे, निफ्टी में, बै पर पूरा अनालिसिस लिखे, निम्पी गुड मॉर्नी बताइए, आज बाजार की चाल कैसी रह सकती है? पूरा इसी पूरी तस्वीर मार्केट के बदल गई है, और जहां पर हम पहले सपोर्ट ढून रहे थे, वहां पर हम रिजस्स दून ने आ गए हैं, तो बाजार की एक खूप सूर्टी है, और ये एक दम से बाजी प्रट भी सकती है, इसलिए हमने का आता है, उसलिए हमने क काफी कम हो गया है, एक लाग से बी, दो लाग से बी नीचे जला गया, अब मुमन ये वैसी हम लाइट होके आए थे सिरीज में, दो लाग सोला ही कोंट्रैक्ट लेके आए थे, लेकिन वो कहल घटों के दो लाग से भी नीचे पहुँच गये है, इसका मतलब यह है कि बजा जहेलने के बाद काफी global markets को जहेलने के बाद किया है लेकिन अभी आप खुदी global markets में सारे parameters पढ़ रहते हैं चाहिए bitcoin हो चाहिए crude हो चाहिए gold हो यह सब market के anti's है एक level पे anti हो जाते है तो इसलिए ऐसा नहीं है कि बजार एकी तरफा चलता जाएगा अब शॉट कवरिंग करता ही जाएगा थोड़ा sideways consideration होगा तो कल का जो open price shedding से काफी हद तक market का जो fuel है शॉट कवरिंग का या हलकी सी तेजी का वो खतम हो चुका है all time high भी लग चुका है अब बजार को नए force नए औरजा के ज़रत है नहीं आएगी तो market sideways करेगा थोड़ा नीचे भी लाएगा आ गई तो फिर यहां से और drag करेगा अभी तो नहीं है अभी वो present नहीं है अब आते है stop losses target क्या करना है आपको 22,000 के पहले stop losses को ट्रेल करके 2500 पे ले आओ already you are in the profit series में BTS T करके आओ या फिर तो आप उसको hold करो अभी तक कोई दिक्कत नहीं है आपका target पहले 500 का था कल वो लग गया आपका दूसरा target थाड़े 600 का उसके लिए hold कर सकते हूँ आप average मत करो और position मत लो जो positions ले रखी है उसी को रखो और जिनको कल नया लेना है तर हमने मना के था कि कल आप फुल्टी मत लेना फुड़ा वेट करना आज उनको अगर opportunity मिलती है जैसे में example हो जाता हूँ जैसे 22,310 का पुल्टी मिले तो इसबर प्लस करना 22,220 का stop loss लगा के इस तरह से आप position करो buying on district पाएगा उसको bought करना है लेकिन वो भी levels की according करता है आपका जो target होगा वो 22,560 जो target आपके लिए रखे आपके बैंक निष्टी पे huge shot covering मैंने पे life में पहली बार इस तरह की shot covering देखे बैंक निष्टी कंदर तो बैंक निष्टी में थोड़ा जादा एक्रेसिव हो में बैंक निष्टी में पर से लगता है जल्दी इसना all-time high भी टेस्ट करेगा क्योंकि एच्टी बैंक उसको support में जगता है कि एच्टी बैंक बागारा days high पे जाके बंदुआ होगा है तो बैंक निष्टी में थोड़ा व्यूपइंट आप जादा पॉजिटिव रखे है और यहां पर आपका जो पॉजिशन है उसको होड़ करके आपका जो पहला टार्गे होगा तो करीश पॉड़ी एट थाउजन तक का भी उसका है पहले तो 45,800 फिर उसके बाद 48,000 तक के हांके तक क्या बोल्ड करें आपके जो जो स्टॉपलोस दें वो स्टॉपलोस दें हैं 45,300 और 45,000 का स्टॉपलोस हो गया आप इसको होल्ड करें एबरिज वगार अगर अगर इंडेक्स में नहीं होने चाहिए पहले अपशन के चाहिए कोई भी शेर, F&O, BAN में नहीं है कोई भी शेर, F&O, BAN में नहीं है पहले अपशन ट्रेडर्स आवइट करें फिलहाल कोई ट्रेड लेना जादा ढ़ी दिखाई दे रहा है जो लेवल हम आपके स्क्रीन पर दिखारें उसे थोड़ा discipline के साथ follow कीजिए buy on dips की रणनीती अपना के चलिए लेकिन levels का ध्यान रखे आज तेजी के कुछ बड़े triggers नहीं दिखाई दे रहे हैं लेकिन overall momentum positive है buy on dips की रणनीती अपना के चल सकते हैं बाजार में बहुतर शुक्रिया निम्पी आपका ये पूरा analysis करने के लिए ये आपके screen पर हम लगातार आपको nifty or bank nifty के एहम support और resistance level भी दिखाद रहे हैं इसका आप ध्यान रखे लेकिन बाजार को trade कैसे करें nifty or bank nifty में और इसके अलावा stock specific रणीती के आपनाए आज के दिन ये समझ लेते हैं हमाई साथ लक्षमी श्री इंवेस्मेंट से अंशुल जहन मोजगुथ हैं फोन लाइन पर अंशुल जी थांकिये सो मच समय देने के लिए टीनाव स्वदेश को बताईए आपका क्या व्यू बन रहा है बाजार पर और stock ideas क्या होंगे आपके तरफ से नमश्कार पूजा जी नमश्कार आपके सभी दर्शकों को पूजा जी support और resistance hold होंग या नहीं ये market के internals बताते हैं और continuously जब हम PQCR 800 टेस्ट किये दे तब से मैं कहते हैं आ रहा हूँ कि market oversold है लगबख 40-50% stocks की weekly RSI oversold है और इतने oversold market में नए लोग कभी नहीं बनते हैं market वापिस से अपने swing highs को test करने जाता है और कल वही हुआ हमने all time high test किया है अब अगर daily chart पे देखें तो daily chart पे breath अब overbought होने लगी है और यहां से थोड़ा सा sideways move में correction नहीं expect कर रहा हूँ मैं केवल cooling off effect expect कर रहा हूँ 14% stocks की daily RSI overbought हो चुकी है लगबख 350 stocks ऐसे हैं जो 5-day basis पे rally कर चुक है और generally move 3-2 5-day की होती है तो यहां पे हलका सा एक-दो दिन का pullback या sideways move रह सकता है all-time high के round थोड़ा resistance face होगा 22-5-50 के round थोड़ा सा एक resistance रहेगा एक-दो दिन consolidate कर लेते हैं तो इसको निकालना असान होगा और मेरा view 22-year 700-750 का है metal sector आपके इशो पर मैंने कई बार recommend किया है कि metal sector बहुत तेज है और आप देखें हिंद को पर और चिड फार्मा और चिड फार्मा में अगर देखें तो वीक्ली चार्ट पे 143 वीक्स का rounding bottom pattern मना है breakout आने के बाद तीन वीक correction दिया है दो वीक की consolidation के बाद कल fresh breakout देने की कोशिश कर रहा है 1110 breakout level है 1110 के उपर buy करना है 1050 का stop loss आएगा 1250 का pessimistic target रहेगा और थोड़ा सथ 3 से 4 मेने अगर समय देते हैं तो इस stock में 1500 तक के level मिल जाएंगे दूसा stock चुकि चुनावी मौसा में और ऐसे समय में लिका stocks बड़े तेज होते हैं तो दूसा stock में जो buy दूँगा वो है STBL, SOM Distillery मंतली चार्ट में अक्टोबर में लो बनाया था 269 उसके बाद इसले दो मेने में मंतली बेसे स्पेस लेवल को तोड़ा लेकिन मंत एंड होते होते इनके उपर आके क्लोज किया और दौनों मंत में हैमर बनाया और करेंट मंत की शुरुआती ओपन लो के साथ हुई है और जनरली ओपन लो के साथ अगर मंत की शुरुआत होती है तो पूरा मेना ट्रेंडिंग रहता है तो इस stock को buy करना चाहिए 278, 280 रेंज में 265 का stop loss रहेगा और 300 उपे का pessimistic target रहेगा अगर चुनाओ खतम होते होते stock को hold करते हैं तो 350-375 तक के target भी मिल सकते हैं तो ये दो mid cap में मेरी तरफ से buy रहेगा ठीक है तो ये दोनों stocks पर नज़र रखे mid cap stocks अच्छे लग रहे हैं खरदारी करके चलिए कब बहतरी इन तेजी थी इन दोनों ही शेरों में आज भी वो तेजी बलकरा रहे सकती है लेवल ज्यान रखे और बाजार पर भी आपको रनीती दे दी गई है अच्छल जी थांक्यू सो मच आपका समय देने के लिए और रनीती सुझाने के लिए बाजार पर अपना व्यूट शेक करने के लिए चलिए अभी हमने बाजार पर बात की अब बात करते हैं स्टॉक स्पेसिफिक और खबरों और जो बिजनस अपडेट आ रहे हैं के करके उन पर भी फूकस करेंगे अब हम देखने की चौते तिमाही के नतीजे भी आना धीरे धीरे शुरू हो जाएंगे उसके पहले अब अपडेट आना शुरू हो चुके हैं और कल भी बाजार बंद होने के बाद काफी सारी कंपनियों के तिमाही नतीजे के अपडेट आ रहे हैं कैसे रहे हैं खासकती बैंकों के कैसे रहे हैं वो नंबर्स ये समझ लेते हैं और बागी खबरों वाले शेर्स भी बताने के लिए हमारे साथ शरज रो चुके हैं शर्ज गुद मॉर्निंग सबसे पहले तो अब्डेट से स्टार्ट करिए कौन कौन सी कमट्यों ने अपने अप्डेट जारी किये कर अपने बांकिंग नेम्स आ रहे हैं अपनी क्यूफ और अपडेट्स में साउथ इंडियन बैंक की क्यूफ और अनुमान से बहतर आया है य तो अब अगर बात करें दूसरा बैंक जो फोकस में रहेगा वह सीएसबी बैंक यहां पे भी जो देखें तो स्ट्रॉंग सेट ऑफ जो है इंटर्नल्स देखने मिलें ऑपरेशनल्स की अडवांस से सत्रा परसेंट भागा यह बहुत का अकड़ा देखें तो बीस माई की अपडेट हो गए लेकिन इंपोर्टन्टली माच की भी अपडेट्स आया माच के अपडेट्स में अफकॉस आटो सेग्मेंट में टीवी एस मोटर्स के जो सेल्स आये हैं वो जो है अनुमान से बहतर आया है सेल्स लगबग 12 परसेंट बहाई और अन्यों बेसिस प अल्मोस्ट आप कह सकते हैं इन लाइन विट एस्टिमेट्स आया है 6% की टरनोवर की गिरावट आई है और कंपनी का कहना है कि जो जियो पॉलिटिकल क्राइसिस है उसके कारण इंपक्ट जो है भारत दाइनमिक्स में देखने मिला है वही जेटियल इंडस्ट्री के बारे तो सबसे जादा लोन सैंक्शन विट साल 2024 में देखने मिला है जहां पे लोन बुक यह एक बड़ा अमाउंटेज यहां पे लगभग 27% से बढ़ गया है तो ओवरॉल कहेंगे आयरेडा और जेटियल इंडस्ट्री के बहुत स्ट्रॉंग FY24 अपडेट्स आ है वही भारत तोटल जो है आपका इंपाक्ट अनलिसिस है तो यह तो अपडेट है इसके अलावा आप आप आटो सेल्स के नंबर्स भी आए वह भी आपको शरद बता रहे थे शरद इसके लवा खबरों वाले शेयर्स कौन कौन से हैं यह बिल्कुल पूजा आज जो है यहां पे कंपनी कि जो मुद्रा फैशन और लाइफस्टाइल बिजनस है उस पे कंपनी ने जो है विचार कर रहे हैं कि वर्टिकल डी मर्जर कर सकते हैं अब इसका मतलब है कि अब दो सेपरेट इंटिटी हो जाएंगे एक मुद्रा बिजनस रहेगा और एक जो एक्जिस्टिंग बिजनस ह जो मुद्रा बिजनस अगर कहें तो लाइफस्टाइल बिजनस होता जहां पर जो फॉरेंड ब्रैंड जादा है उस पे जादा फोकस रहता है और इंपोर्टेंटली याद रखिए यह दोनों ही कंपनी सेपरेटली लिस्ट होंगे और जो शेरोल्डिंग स्रक्चर रहेगा वो सिमिलर रहेगा यारी कि वन इस्टु वन पर मिरर करेगा अगर आप अब फरल के शेरोल्डर है ता आपको महरूद जो है मदूरा का भी वन शेर मिलने वाला है लेकिन मदूरा फैशन इंपोर्टन्ट क्यों है यह है वैल्य अनलॉकिंग का थीम लगभग टू थर्ड र बाद तो एक अच्छी वैल्य उनलॉकिंग शेरोल्डर को देखने मिल सकती है अब बात करेंगे कुछ स्टॉक में जहां पर इंपोर्टन ब्लॉक डिल्स हुए हाला कि छोटे नाम है पर बड़े इंस्टूशन की फ्लो आ रही है तब इन स्टॉक में री रेटिंग देखन किये जहां पर प्रमोटर्स सेलर भी थे इसके लावा असोसियेट अल्कॉल ब्रियूरी इनका मार्केट कैप लगबग 900 करोड का है और इंपोर्टनली इनको जो है लाइसेंस मिला है कंट्री लिकल के लिए मध्य प्रदेश के लिए जिसका कंजम्शन ऑल्मोस्ट एक सो अस का पूरा शिफ्ट जो है आफकोस आपके क्यूफोर अपडेट्स में आ रहा और जो समर थीम के स्टॉक्स है उस पे भी जो है आज हम स्पेशली इसको एड्रेस भी करेंगे दूरिंग देडेए इटीना उस्वदेश में तो इसको भी जो है इन दोनों थीम को ज़रूर करिएगा ठीक है तो यह हैं खबरो वाले शेर्स धेर सारे बिजनस अपडेट और आटो सेल्स विगर्स भी आये हैं तो इसका इंपैक्ट आज हम स्टॉक्स पे लिखेंगे थांकियो शर्द आपका यह पूरा अपडेट देने के लिए यह तो बात भी खबरो वाले शेर्स अगले कुछ सालों में उसके साथ ही साथ लोन ग्रोथ भी काफी अच्छा हो सकता है लेंडिंग्स और सेविंग्स बिजनस का पोटेंशल काफी अच्छा है और SME सेग्मेंट की बात करें तो मोर दन 30% का AUM ग्रोथ कंपनी रिपोर्ट कर सकती है तो काफी पॉजिटिव ब्रोकरिज रिपोर्ट आई है अधित्या बिर्ला कैपिटल जहां मैक्वेरी ने इनीशियेट किया है कवरिज आउट परफॉर्म की राय दी है और 230 रुपीज प्रती शेर का लक्ष दिया है इसके अलावा अदानी पोट्स की बात करते हैं जहां स की ने 90-day upside catalyst watch open किया है अपना खरिदारी की राय मेंटेन करी है और 1758 रुपीज प्रती शेर का लक्ष दिया है उनका मानना है कि चौथी तिमाही में volume growth, revenue और EBITDA ग्रोथ कम्प्टी काफी अच्छा रिपोर्ट कर सकती है फोट प्रत क्वाटर रिजल्स में और valuations भी काफी इसके साथ ही साथ D-Mart की बात करते हैं, company ने recently corporate announcement में नए store openings की बात की थी, जिसके चलते CLSA की report आई है, खरिदारी की राय दी है और target price जो पहले 5,307 रुपीज प्रतिशेर था, वो बढ़ा कर 5,514 रुपीज प्रतिशेर कर दिया है, तो target price increase आया है, quarterly store additions 4th quarter में all time highs पर थे, याद रखे चौती तिमाही में company ने 5 नए stores खोले, जो एक बड़ा positive है, जिसके चलते growth prospects भी काफी अच्छे नजर आ रहे है, mix और margins दोनों ही improve हो सकते हैं आगे चलते हुए, जिसके चलते CLSA ने अपना target price बढ़ा कर अब 5,514 रुपीज प्रतिशेर कर दिया है, इसके अलावा last minute defense पर एक report आई है Jeffries की, जहां उनका मानना है कि industry opportunity size काफी ज्यादा है, जिसके चलते industry 13% का industry CAGR report कर सकती है, FY23 से 30 के period में, उनका मानना है कि export opportunity भी काफी अच्छी है, तो BEL पर उन्होंने target बढ़ा कर अब 260 रुपीज प्रतिशेर कर दिया है, HAL पर 3,900 रुपीज प्रतिशेर, data patterns पर भी खरीदारी की राय दी है, और 3,545 रुपीज प्रतिशेर का target रखा है, तो काफी positive report defense industry पर 13% का CAGR sub companies report कर सकती है, जिसके चलते तीनों ही counters आज focus में रहेंगे ठीक है, तो defense share हो पर नज़र रखे और इसके अलावा आदेते बिला capital खबर भी आई है, और इसके चलते आज ये stock भी focus में रहेगा, अदानी port पर भी आज नज़र रखे, अब आगे बढ़ते हैं, commodity market की हमारे साथ रर्नीती बताने के लिए, trade bulls security से भाविक पटेल जोड़ तो commodity market में तो काफी जादा action बना हुआ है, bond yields चड़े हुए है, dollar index 104 के पार निकल चुका है, sony में तेजी है, कच्छा तेल चल रहा है, तो इसको आप कैसे देख रहे हैं, कि हर एक space जब चलने लगता है, sony चांजी से पहले शुरुआत कीज, आप next levels आप क्या देख रहे है और fresh levels पर entry करने की सला देंगी? कल सोने में थोड़ी बहुत बिक्वाली देखनी को मिली थी, US manufacturing data ज्यादा आये expectation से, but overall अभी भी मुझे लग रहा है, bond yields की रणनी की रखनी चाहिए, दोनों gold और silver में, gold जून की बात करें, तो 68,200 के करें, अगर आठा है, तो 68,650 के target के लिए buy कर सकतें, और चांदी में भ तो सोने चांदी में भी खरिदारी करने की सला है, अभी भी चांदी में आप तेजी करके चल सकते हैं, 76,000 के targets के लिए, और भावी जी इसके अलबा कच्छे तेल में क्या करें, यहां पर भी तेजी बनी हुई है, अब नेक्स लेवल साब क्या देखने हैं? तो मुझे लग रहा है कि कच्छे तेल में भी अगर कोई डिप मिलता है, तो बाई की और पुछी निदे लेगी, 69,50 के करीक बाई कर सकते हैं, 70,30 के टारगेट के लिए, और इंक्रेडे स्ट्रो सकते हैं, 69,00 का. तो 7,000 तक के अब टारगेट नेक्स दिखाई दे रहे हैं कच्छे तेल में, अभी इसमें खरदारी करने के मौके, आखिर सवाल, भावी जी आपसे बेस मेटल्स पर होगा, कल वहां पर भी हमने काफी अच्छी तेजी देखी, आज भी क्या तेजी करके चलनी चाहिए बेस थोड़ी का देमांड जो है वो बढ़ सकती है, और कॉपर अगर हम देखे तो 7,60 जी रिजिस्टेंस हा उसके उपर ही सस्टेन कर रहा है, जो लग रहा है कि कॉपर में भी बाई करके चल सकते है, 7,68 के टारगेट के लिए, और अंट्रेड इस्टॉपर सकते है, 7,59 का ठीक है, तो यह है सारा कॉपर पर अच्छा लग रहा है खरीदारी करने के लिए, 7,68 के टारगेट के लिए, भावी जी थैंक यू सू मच आपका समय देने के लिए, और ररणीती सुझाने के लिए, आज को मॉडिटी मार्केट से जूड़ी, फिलाल इस शो में इतना ही, एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे हम यह आपर और ब्रेक के बाद आपके लिए कराएंगे खरा सौदा, वनेरी हमारे साथ, नमस्का. जीएं आप भरपूर, जानिये कौन सा इंशोरेंस क्यों जरूरी, समझें इंशोरेंस की कम्प्लीट थियोरी, हर तरह के इंशोरेंस की पूरी कहानी, समझें दिगज एक्सपोर्ट्स की जुबानी, इंशोरेंस महाकुम, क्योंकि बीमा जरूरी है, 6 अप्रेल सुबह 10 प्रूर्प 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 प्रूर कि अवजश प्रूम झाल झाल जून में व्यासदरों में कटोती नहीं होनी किया शंका से अमरीकी बाजारों में गिरावट ढ़ाव में 240 संकों की कमजोरी नेस्डिक भी दिन की उप्रीज तरसी है सो वंक फिसल कर मामूली वढ़त पर बन किफ निफ्टी से कमजोर शुरुवात के संकेत करीब 50 अंक गिर कर 22,500 के पास लेकिन चीन और हॉंकों के बाजार में करीब 1% की तेजी सीरिया में एरान के वाड़ेजे दोतावास पर मिसाइल हमले की खबर से कचे तेल में तेजी ब्रेंट क्रूड का भाव 88 डॉलर के पास सुना भी रिकॉर्ड सरके करीब कॉमिक्स पर भाव 2270 डॉलर के करीब आदित बिर्ला फैशन कारुबार का करेगी डी मर्जर मूद्रा फैशन को अलग से करेगी लिस्ट में क्वेरी ने आउट परफॉर्म रेटिंग के साथ 230 रुपए के दिये लक्षिर चोथी तिमाही में साउथ इंडियन बैंक के लोन ग्रूथ में 11% से ज्यादा का उच्छाल कासा भी 8% बढ़ा वहीं CSB बैंक के ग्रॉस एडवांसीज में 18% की अच्छे बढ़ा मार्श में TVS मोटर्स की साल दरसाल बिक्री 12% बढ़ी लेकिन पिछले महीने के मुकाबले दबाव वहीं अतुल उटोर की बिक्री करीब 1% घटी इस बात देश में पड़ेगी भीशन गर्मी मौसम विभाग ने कहा एप्रिल से जून के दोरान समान से जागा तापमान के आसार और मार्च में अब तक का दूसरा सबसे बड़ा GST कलेक्शन पिछले साल के मुकाबले कलेक्शन साड़े ग्यारा परसंट बढ़कर पोने दो लाख करून रुपे के पार तो कल मार्केट ने अल टाइम हाई टेस्ट कर दिया और सिर्फ दो ही दिनों है पूरी की पूरी तस्वीर बदल के रख दी फरस्ट योफ दा सेरीज और ऑन दा डे ओफ एक्स पारी दोनों दिन मार्केट ने के जबरतस मोमेंटम बनाया यह मोमेंटम दो चीजे बताता है पहला हम एक फ्यूरेस बूलरन के अंदर हैं और दूसरा यह बताता है कि बाइंग ओन डिप्स की स्टेटजी मार्केट के अंदर काम कर जाती है क्या यह कॉंटिनिटी एफेक्ट है यह आगे भी चलेगा या फिर एक लवल के बाद हमको रुकना होगा यह आज समझने का द पूरा कुणबा जोड़ लेंगे और उसके साथ आपके सामने सारे पॉइंट्स रखते चलेंगे यह आप चार एहम ट्रिगर अपनी स्क्रीन पर देख पारे होगे दाओ 240 पॉइंट तूट गया ध्यान देने वाली बात है कि मैक्रों को हरोज तो नहीं देखें लेकिन जर यह अच्छी बात नहीं है ठीक गिफ्ट निफ्टी करीब पचास संग आपको निचे दिख रहा होगा ब्रेंड कुरूड 88 के करीब आच चुका है डालर इंडेक्स 105 के आसपास आगया यही सारे प्रॉब्लम्स है जो मैं आपको नोटिस कर रहा है तो बहले आप रोज बद पॉइंट आपके लिए कि भीशन गर्मी की अनुमान इस बार लगा जा रहा है और फोकुस में एसी कूलर और कुछ पावर शेयर साथ साथ बैटरी वाले शेयर भी आप थोड़ा ध्यान दख सकते हैं हम तो सिरो भगवान से प्राटना कर सकते हैं कि सब कुछ ठीकी रहे ऐ लेकिन हाँ ये एक सोचनी के बात है कि तापमन लगातार बढ़ रहा है तो इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है तो चार एहम ट्रिगर हमने आपके सामने रख दी है आप सिष्टी मेरी सायोगी जो है वो कारिकरम को आगे बढ़ा रही है तो इन ट्रिगर पे रहेगी फिलहाल एशे बाजारों से क्या संकेट मिल रहे है तो देखें वहाँ पर जो भी कॉमेंटरी आती है या फिर जो भी संकेट आये हैं आते हैं धरों को लेकर वो बड़े कुरूशल हो जाते हैं कल वहाँ पर मेनुफैक्चरिंग प्याइमाई के आंकड़े आए और दोहजार बाइस की बाद पहली बार हमने मेनुफैक्चरिंग में एक्सपेंशन देखी हैं अमेरिका में प्यामाई जो आई है वो आई है पचास दश्मलो तीन का पचास के उपर की डिए यानिकी एक् कई करना एक सवाल खड़ा हो जाता है कहीं तो उसके चलते हमने दिखा कि डाव में कमजोरी हमने देखी सनप के 11 मेंристर कल हमने देखा société कमजोरी हुए हलांकि नेस्डिक उपरी सर से अगर आप देखेंगे तो करीब सौंग नेस्डिक भी फिसला हलांकि हलकी से हर निशान के साथ नेस्डिक के हमने क्लोजिंग होते हुए जरूर देखी है तो अमेरिकी वाजारों से भी हम कहें कि थोड़े मिक्स्ट क्यूज है हलांकि कमजोरी है डाउ में और एस एन पी में मैनेफेक्टरिंग यो पीमाई है अन्टालिस दश्मलों चार से बढ़के पचास दश्मलों तीन की रीडिंग आई है तो बहुत हिल्दी रीडिंग आई है और कहते हैं अच्छी चीज़ें कही बार होती है तो वो सेंटिमेंट को खराब करने काम कर रही हैं अमेरिका में कुछ कुछ सेनेरियों इसी तरह से बन रहे हैं तो ये एक चीज रही आज अमेरिका में रोजगार के आंक्ड़े आएंगे हलनके एक जरम पाविल का स्टेट्मिंट भी आया था कि उन्हें नें रहा कि कब होगी अब उसको लेकर सवाली निशान थोड़े से जरूर लग गये हैं और यह थोड़े-थोड़े निवेश्कों को परिशान करने वाली चीज़ है हला कि बहुत जाद निराशा नहीं कहेंगे लेकिन थोड़े से कंसंस जरूर है कि क्योंकि अब जो अनुमान है जून मे दरों में कटोती को लेकर वो रह गया है 58% का तो अभी भी देखेंगे तो जातर लोग यहीं उमीद करके चल रहे हैं कि दरों में कटोती होगी लेकिन थोड़े से एक्सपेक्टेशन जो है टोन डाउन हुए है यह जरूर हमने होते हुए देखी है लेकिन अगर हम दूसरे संकेतों की बात करें तो बोन डील जो है चार दश्मलो तीन परसंट पर है यूस फेड के चेर्मेन जेरोम पावल के स्टेटमेंट के बाद डॉलर इंडेक्स में थोड़ी सी मजबूती जरूर देखिए एक सो पांच क्या सपास है लेकिन सोना लगातार रिकॉर्ड बना र देखिए है क्योंकि इरान के वालिज दोतावास पर सीरिया में दमैस्किस में वहां पर मैसाइल से ड्रोन से अटेक हुए हैं और उसके चलते क्रूर में हमने थोड़े से सप्लाई में बाधा की आशंका के चलते हैं थोड़े सुचाल देखे हैं 88 डॉलर के आसपास जाकर बाए उसके कारबार कर रहे हैं तो मिडलिस्ट में जो तनावा से बड़ा है लगातार तनावा हम देखे रहे थे और यह थोड़ा सा औरैक तड़का लग जगया हमगे यह कहेंगे और उसके चलते क्रूर की भाँवा में थोड़ी सी तीजी हमें देखने को ज़ूर मिल रह है लेकिन overall crude को लेकर थोड़े से negativity अमेरिकी बाज़ारों में कमजोरी गिफ निफ्टी में अगर हम देखेंगे तो वहाँ पर भी थोड़े सी कमजोरी के वीकल लॉंच किया है और उसके चलते हैं शौमी का जो शेर है वो 15% उपर कारोबार कर रहा है बहुत ही खुबसुरत कार है उसकी तस्वीरे भी आपको हम दिखाएंगी लेकिन यह रहा ग्लोबल वाज़ारों का पूरा का पूरा मूड अब शिफ्ट करते हैं कि FIIs से संखेत कैसे मिल रहे हैं डियाई से किस तरह की बाइंग हो रही है और आपको निफ्टी में और बैंक निफ्टी में आज के सतर के लिए किस तरह की रड़नीती बना के चलनी है तो अगर हम FIIs के बात कर लें डिंपी आप ही बताए कि कल भी कुछ खास चेंजिस थे नहीं अगर हम होल्डिंग की बात कर लें आज बताए कि किस तरह के रुजहान हैं होल्डिंग से FIIs के नहीं चेंजिस थे कल ऐसा नहीं के चेंजिस नहीं थे सीज़ा 34 से 44% हम हो गये थे 10% का चेंज अपने बहुत बड़ा चेंज होता है लेकिन हा कल और आज में कुछ जादा चेंजिस नहीं हुआ वो सिरफ एक ही परसेंट हुआ 44 से 45% पर आया है बस इतना ही चेंज हुआ है डी ऐस की होल्डिंग में कोई चेंज नहीं हुआ 44% है रिटेल की होल्डिंग में कोई चेंज नहीं है 54 55% के लॉंग है यह सब के सब मैं फिर से बताता हूं यह एक ideal situation होती है ना जो market की वही है कि मेरे को इस से जादा नहीं रखना और इस से कम नहीं रखना दोनों बड़े मेजर चंक डियाइज और एफाइस की होल्डिंग करीब करीब 44 45% के around around है कहने का मेरे मतलब ही है कि उन दोनों ने अपने आपको सही से प्लेस किया हूँ है market के अंदर और विशिक कल का खड़ा बताया था कि ना जाने डियाइस को क्या हो गया उन्होंने सिर्फ दो या तिन दिन के अंदर आठ परसंट की होल्डिंग बढ़ा दी थी वह जो होल्डिंग बढ़ाई है वो टिपिकली HDFC के अंदर SBI के अंदर कुछ IT कंपनी के अंदर placed हुई है इसकी वज़े स साफ है क्योंकि institutional जब भी movement करेगा और बड़ा shares के अंदर ही करेगा तो वह आपको clearly visible हो रहा था इसलिए हमने भी दम भरके आपके सामने बात रखे थी कि 21-200 नहीं जाएगा और आपको हो सकता है 22-200 मिल जाए कल जब 22-500 लगा तो हमारे सारे target जो है वह अच्छी हो गये थे तो फिर आप समझ लीजे आप 23-200 के तरफ बढ़ रहे हो आप बिल्गूल तो 22-500 के दर्शन हमने कल किये कल हमने record उचाई भी देखियो और बहुत ही interesting senior year 2000 में बना हुआ है क्योंकि हम देखने की gold फिर record उचाई पर है निफ्टी फिर record उचाई पर है बिटकोईन के बात कर लें तो record उचाई के आसपास यह है सतर हजार डॉलर के आसपास का भाव है ज़रा इसको भी हम समझेंगे कि आकर इसके मायने क्या है इसको हम किस तरह से decode करें लेकिन अगर हम निफ्टी के करें बात कर लें तो कल लॉंग जिन्होंने किया हुआ है वो क्या करें हालांकि गिफ्ट निफ्टी थोड़ी सी कमजोरी के संकीत दे रहा है और जिनको फ्रेश लॉंग करना है क्या थोड़ा सा नीचे आए तो बहतरी ने इंट्री पॉइंट मिल जाएगा दोनों कोशन आपने कल भी पूछे थे मैंने दोनों का जवाब बहुत ही अलग अलग तरीके से दिया था आज मैं वैसी दोनों का जवाब अलग अलग दूँगा जिनके पास पुरानी पॉजिशन्स हैं उनको ना किवल इस तरह के मार्केट का थैंक्यू करना चाहिए बलक लेकिन आपको इस चीज का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि मार्केट करना तेजी या मंदी जो भी रहे प्रॉफिट बुकिंग एक नए चीज होती है प्रॉफिट बुकिंग तो आपको करनी ही होगी टाइम पे अगर आप शॉट कर रहे हैं तो इसलिए मैंने कल आपको प निफ्ट निफ्टी नीचे दिख रहा है तो हमको वही अपनी बात ज्यादा बहतर लगी है कि देखिए हमने जब आपके सामने बात बोले हमारी टार्गेट होगे पूरे और आप प्रॉफिट बुकिंग करना चाहें तो भले कर भी सकते हैं पहला पॉइंट दूसरा आप पहले एक काम करना कि बाइजार दो सो तीन सो की रेंज का एक स्टॉपलोस लगा के रखो यह ट्रेलिंग स्टॉपलोस आपके लिए बाइजार साड़े च्छे सो पर आके रुख जाओ इन एनी केस अगर इस टॉपलोस लग भी जाते हैं आपके तब भी आपैसा बना क यह मार्केट से निकल रहे हो यह तो है पहला पॉइंट दो ऐसे कौन से कारण जो आपको बता रहे हैं कि बाजार बहुत तेजी से उपर नहीं आएगा पहला कारण है ओपन इंटरस्ट ओपन इंटरस्ट निफ्टी का एक दो लाग से भी नीचे चला गया आप गाड़ी का इंजिन आपके 1400 सी सी का लेगे ना अगर तेल ही नहीं भरा होगा तो भी गाड़ी चलेगे कैसे आप 2000 सी सी का इंजिन भी ले आओ गाड़ी में तेल तो होना चाहिए ना चलने के लिए तो जो ओपन इंटरस्ट है फ्यूल की तरह काम करता है फ्यूल थोड़ा से कम है और सीरिस को पहले भी लाइट लेकिया थे कल साथ परसंट की शॉट कवरिंग कर दी और सिस्टम से साथ परसंट लोगों को और बाहर निकाल दिया सारे लोग तेजी में हो जाएंगे तो बजार चलेगा नी तो शिफ्टिंग कहां पी होगी तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करक दो, चार पांस दिंगे भी तो, इसलिए आप, बाइंग और डिप का वेट करें ने पुरानी बात पुनाने वालों के लिए जैए numbers करें inviting 13,3 कि वें अगर आट रहर पर चाहि nghĩ हैं, इसलिए आप दो सो में कोई 2.200 के नीचे का STOP LOS डाल दो ये दोसों के नीचे का स्टॉपलस कहने का मतलब 22,150 का स्टॉपलस डाल दो आपके और पुराने वालों के दोनों के टार्गेट सेम हो जाएंगे 22,500, 22,500 22,500 और अगर वो क्रॉस होता है तो 22,650 के तरफ निफ्टी आपके लिए बढ़ता हुआ दिखाई दीगा लेकिन चुकि सवाल हमारे तै होते हैं और सवाल आपके लिए हमने तै कि एक प्रतिष्ट भी कोई शक्षा हो और तो हम क्लियर दोर कर दें और इसका testing हमने कल और परसों में आपको करवा के भी दिखा दी कि short अगर आप करते तो आप कैसे फस जाते दुनिया all time high enjoy कर रहे होती और अपने profits को अप loss लेके बैठे होती अकाउंट्स में तो आपका mood कितना खराब होता care anyhow अब आप आपने shorts पूछा करना की जी नहीं करना है देखे एक shorts नहीं करना जाए मार्केट एक furious bull run के अंदर है और इसमें buying on dips करनी चाहिए बजाए sell on rise के आपको 200 points तो कमाने ना nifty के अंदर तो आप 200 points का dip का weight करो ना आप 400 455 पर खड़े हो आजाओ 500 पर पकड़ लेना माल 200 पर ले लेना माल और फिर से 455-500 पर आजाओगे वापिस तो आपको 200 points मिल गए आपको पैसे कमाने से मतलब है कि आप short से मिले या तीजी से मिले दूसरी point आगर आप short करते हो ना था बहुत डरे डरे होगे क्योंकि बड़ा खेमा बड़ा market बड़ा data बड़ा सारी चीजें आपके अगेंस्ट में खड़े हो जाओगे एक तो पहली गलती तो यही हो जाएगी हम trend के अगेंस्ट में खड़े हो जाएंगे लेकिन फिर भी आपको अगर मिल भी गए तो 200 points से ज्यादा नी मिलेंगी तो 200 points का dip का weight कर लो ज्यादा अच्छा है कम से कम trend के साथ तो रहोगे सब लोगों के साथ तो रहोगे आप अलग तलग क्यों होना यह है पहला point दूसरा point अगर माल लीजे कल किसी ने short कर लिया बड़ी दिलेरी है तो आप साड़े 600 का stop loss बना के बैठे रहो नीचे आएगा तो बाइज़ा 200 फिर पर प्लस कर लेना अपना ज्यादा बड़े डिप कटनी लगेंगे बाइज़ा 200 तक के chances लगते हैं मैं फिर से repeat कर दू चायो तेजी वाला है चायो मंदी वाला है 20% से जारा position index में मत रखो 40% stocks में रखो 40% cash में रखो 40% cash में आपको position रखनी है और short से आज फिर से आपको दूरी बना कर रखने की सलाह है बचिए short मत किजिए short अले बाजार ये दरसल है नहीं और विल्कुल आपको इस पर सटीक सलाह भी दीगी है अब nifty bank पर आ जाते हैं लगातार तीन दिनों के अ record high से 1000 अंकदूर है तो क्या nifty bank भी nifty को catch up करने के डिंपी कोशिश करेगा क्या जो तीजी वाल है बिल्कुल अपने सौदे को बनाके अपने इरादे मजबूत करके बाजार बिल्कुल बने रहे अभी और तीजी होगी nifty bank में होनी चाहिए उसकी वड़ी वज़े है HDFC bank में आपको एक चीज़ और बतायता हूँ कल भी मैंने आपको बताया था मैंने अपने लाइफ में बहुत कम बार ऐसा देखा है कि जहां पर open interest first day of the series 50-50% घट जाए कल adjustment होते होते 41% का OI edition घटा था यानि कि OI कम हो गया था आप series को ठीक लेके आए थे आपको मंदी वालों को punishment पें जेनी थे ना आपने कल दी है और बहुत अच्छी punishment दी है उनको system से बहुत अर्चिक पहार निकालाई कल मंदी वाले system से बहुत तїज़ी से बहार निकले हैं अब आपका मैदान तो खाली हो गया आपने मंदी वालों को बाहर तो कर दिया लेकिन क्या तेजी वालों पर इतनी दम है कि बाजार को ड्रैक करते हुए लेके जा सकते हैं वो किसके दम पर जाएंगे एक नएक तो दादा चाहिए ना जो उनको लीडर बनेगा और आगे उन सबको लेके जाएगा जो भीडी कटी होगी अब तेजी वालों की वो उसके लिए चाहिए HDFC बैंक इसलिए अगर HDFC बैंक इस हफते में चलता है तो टरस्ट मी यह जो आप बार बार बोलते हैं कि बैंक निफटी ने हाई नहीं लगाया हाई नहीं लगाया बैंक निफ्टा हाई अपना लगा के दिखाएगा और जो इसका चेजिंग कैपिसिटी है उसको पूर्ण भी करके दिखाएगा लेकिन इसमें दो बैंक का खास का रोल चाहिए फर्स्ट एच्डिएफसी का और एक सरकारी बैंकों में या तो SBI आ जाए या तो कोई और हजार पॉइंट ही है और HDFC बैंक अपने आप में चलने पर आ गया तो 300-400 पॉइंट तो सिर्फ HDFC दे देगा आपको और सारे बैंक मिला के आपको पॉइंट देंगे तो कुल मिला के मेरा इस पे थोड़ा सा स्टांस बुलिश है एक और चीज़ बैंक निफ्टी ने कल इस बैंक नहीं चले तो ऐसा नहीं कि बैंक निफ्टी टीका रहेगा बैंक निफ्टी को भी नीचे आना होगा और बैंक निफ्टी वो 43-47-300 तक भी आ सकता है कोई बड़ी बात नहीं प्रेशर बना तो 47-000 भी टेस्ट कर सकता है तो इसलिए अपनी पॉजिशन को कम से कम ह की त्यारी करेंगे और HDFC बैंक SBA अपनी स्क्रीन के अपर पर वे हिस्से में लगा लो आप ठीक है तो SDFC बैंक कल 10% के आज पास की तीज़ी SBA करेंगे पुर्णे परशंट के आज पास की तीज़ी और एक और वेटिस की लिहास से बड़ा कंट्रिबूटर ICC वहां पर भी हमने आदे परशंट के आज पास की तीज़ी हमने देखी है तो बैंक निफ्टी का इंडेक्स ही वो कह रहा है कि नहीं है मुझे शॉर्ट ना करो डिमपी आपकी यही सला होगी शॉर्ट करने से मनाई है मैं एक्चली वजब बता रहा हूँ उसके तो पुट कोल रिश्यो अभी एक के नीचे चल रही है HDFC अभी चलना शुरूब आपका डिवरजन कैसे हुआ था आप निफ्टी से क्यों पीछे चले गए थे कॉज ऑफ HDFC बैंक की कहता है मैं आपकी हेल्प करूँगा तो फिर आपको बैंक निफ्टी को शॉर्ट करने पर आतुर हो बैठे होई हो और दूसरा पॉइंट यह ना छोटा इंडेक्स है यह सिर्फ 12-13 शेरों का इंडैसीज है इसमें से 3-4 बड़े शेर भी आगे ना आगे आगे तो आप इतना बड़ा डैवर्जन्स देखेंगा आप देखते रह जाएंगा उसकता है निफ्टी लाल निशन में रहे और बैंक निफ्टी हरे निशन में भी आ जाए तो 14,580 क्यास पास का स्तर है तो छोटा सा मतलब मन ही है तो ठीक है आपके लिए यह स्टॉपलस हिसके साथ आप काम कर सकते हैं लेकिन माहौल नहीं है आकड़े नहीं है आपके पक्ष्ण में कि आप शॉट को लेकर बहुत जादा बुलिश हो जाए यहां से आखिर में एक और सवार डिमपी वो यह है कि जी एंटेटेंब्मेंट को हमने देखा कि बैन में था यह और कल आपने कहा भी था कि बड़े मूव की त्यारी है कल हमने 6% के आसपास की जबरदस तीजी देखी भी है आज एफने बैंस से शेयर बाहर निकल गया क्या व्यू बन रहा है इस पर यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि बैंस से बाहर क्यों निकल गया दूसरा पॉइंट आपने फरस डे फिर बैंड में क्यों रखा जब आपको बैंस से बाहर ही करना था तो क्या सिर्फ 6% के लिए बैंड में रखा फरस डे के लिए आपने आपने रोल ओवर नहीं करने दिया लोगों को उनका मन नहीं बनने दिया तो कुछ ना कुस तो होई रहा है कोई बड़ी बात नहीं कल परसो फिर से बैंड में आ जाए लेकिन अभी यह रेंज का ब्रेक आउट नहीं है इसका रेंज का ब्रेक आउटों का 157 पर यह 157 को जिस दिन पार करेगा उस दिन म कोई जल्दबाजी मत करो यह जो बैन के अंदर आना और एक सेकेंड बैन से बाहर चले जाना यह बता रहा है कि कुछ ना कुछ कुकिंग है कुछ ना कुछ हो रहा है अंदर आप इस नोड़ा साफधानी रखे फिलाल 157 का वेट करें जिनको नया अंदर आना जब तक 157 ब् भी हमने आपके सामने रखा पर चली अब आगे बढ़ते हैं और हमारे तीन खास मेमानों को जोड लेते हैं हमारे साथ हमारे साथ वेशाली पारिक किरन जानी और साथ ही आयूश महता जुर चुके हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है एटीनाव स्वदेश पे और क सबसे पहले आपके पास आना चाहेंगे क्या लग रहा है आज का व्यू निफ्टी और बैंक निफ्टी पे क्योंकि देखें गिफ निफ्टी जो है एक नेगिटिव शुरुवात की त्यारी कर रहा है और साथ ही अभी जिस तरीके का डेटा बिल्ट अप हो रहा है दिंपी किरन चाहद आपको अन्म्यूट करना होगा तो जैसे दिंपी जी ने बताया है डेफिनिटी हम यहां पे कोई शॉट्स के उपर्टिविटी नहीं लून रहे है डेफिनिटी जिस तरह से हम लास्ट लोटी में रैली देखी है इंडाइसे इंटाटे चंस के उपर आप देख रहे हैं लेकिन दुनों इंडेसि निफ्टी का PCI रेष्यो देखोगे इसी विए इक पास ट्रेड कर रहा है जहां पर गॉलिट रेष्यों है तो कोई भी निफ्टी बाहत है तो मेरे साब से वहां पर लॉंग करना चाहिए अब अब अगर लेवल वाइस की हम बात कर है महाँ पर आप देखोगे तो एक लाग उडट का कॉल गाइटिंग खड़ा हुआ है तो डेफिनिटली रेजिस्टन्स क्रिएट करेगा लेकिन अगर आप पूट राइटर्स भी देखोगे तो पूट राइटर्स में 22,400 काफी अच्छा है एक पोजिशन क्रिएट किया हुआ है तो वो एक सपोर्ट का काम भी करेगा तो कोई भी डिप आता है 22,400 से 350 की बीच में तुम आप में लॉंग इनिशेट करेंगे जब तक 22,500 के उपर मार्केट कंजुगेटिवरी क्लोज ने रहे तब तक हम फ्रेश पोजिशन करण प्लेवल पे तो रिकमेंट नहीं कर रहे है तो डिप का वीट करेंगे और आज जिस तरह का डिप हमें देखने को मिल रहा है अगर और ज्यादा नीच्छे आता है वाईसे जा 350 क 500 के बीट में टॉम लॉंग करेंगे 22,150 का स्टॉपलोज रखके है अगर निफ्टी की स्टेजी निफ्टी के अंदर कैरी कर सकते हो बैंक निफ्टी की बात करें तो कलम में देखा था कि प्राइवेट बैंक में अच्छा रासा है एक रिवर्सल देखने को मिला था आप द तो बैंक निफ्टी हम अग्रेसिव लॉंग एक्सपेक्ट कर रहा है आप 47,300 से 47,400 के असपास लॉंग कीजिए ओर आल उपर में 47,800 का रजिस्टंस से इंट्राडे बिजिस के हिसाब से जैसे 47,800 क्रॉस होगा हम 48,200 तक की रैली भी देख सकते हैं तो बैंक निफ्टी में को खरीदने की opportunities ढूननी है और इसे जुड़े जो भी targets और stop losses है वो भी आपकी screen पे है पर चलिए अपने experts से जानते हैं के stock specific कहां पे है उनकी calls और कहां पे आज की recommendations आ रहे हैं और वैशाली सबसे पहले आप से शुरू करना चाहेंगे बताईए क्या रहेंगे आपकी आज की calls, good morning. अब हम देखे हैं तो काफी समय से एक collective move आ चुका है और अब हम देख रहे हैं तो 100-day moving average पे consolidation और कल भी volume pickup अच्छे से हुआ है above average और after a good supported 200-day moving average, I think this calls for a good risk-reward ratio. So, 200 की stop loss के साथ first target रहेगा 230 उसके बाद अगर patient से hold कर सकते तो 250 तक भी ये stop जा सकता है. So, ये दो stocks मैंने आज के लिए चुने हैं. ठीक है, BEL और GSFC, GSFC के लिए 230 रुपे और 230 रुपे को अगर पार्क किया यसने तो 250 रुपे के भी targets आपके लिए संभाव हैं और BEL के लिए टार्गेट होगा 225 का शेर का भावे 211 रुपे का ये दो शेर वैशाली जी के तरफ से. आयोश, आप बताइए, गुड मॉर्निंग, कौन से stocks आपके list में हैं? करेंगा. सेकंड स्टॉक है मेरा इसे से प्रुदेंशल की बात करें तो इसके मतली चाट पे हम दो बैटन देख रहें पर से इंवर से इंवर से इंचोर्डर जिसका में बेकाउड और अरडी आ चुका है, प्लस अपेंड इन पार्मिशन का ब्रेकाउट तो ये दो दो बै ठीक है, आईसे से प्रु आपका काफी बैतनी शेर है आयूश और ये में को लग रहा है अच्छे बढ़ी है चल जाएगा, दूसरा आप सवर्धन मदरसन बता रहे है ना 128 रुपे का टार्गेट है, यही शेर है ना आपका 128 का टार्गेट है ना आयूश? 128 का टार्गेट. ठीक है, डाइज. तो 128 रुपे का टार्गेट इसका हो गया, 116 का स्टॉप लोस हो गया, आईसे से प्रूव कल डेज हाई पे अलमुस्ट बंद हुआ है, कल भी एफ इफेंड हो के इसे रोल ओवर काफी अच्छा है, 97% का आपको ध्यान होगा, मैंने कल भ करते किरन से भी जराओं के ट्रेड ले लेते हैं, किरन जी आपके ट्रेड? हम लॉंग करके जाएंगे, 645 तक के हमारे टार्गेट है और 605, यह तर स्टॉप लोस हम मिन्टेन करेंगे, नेक्स जो कॉल है वो डॉक्टर लालपैत है, यहां के हमने देखा है कि अल्रडी लीचे के लेवल से अच्छी खासी एक रिकवरी होने के बाद, लास तीन दिन स स्टॉपेंट के जो मिन्टेन करेंगे, तो रॉक्टर लालपैत हमारे आज के दो प्रिफर्ट ने ची के दोनों बड़े शेयर आगे, अमभुजा सिमेंट की कल की क्लोजिंग भी ठीक थी और अमभुजा सिमेंट वैसे देखा या तो सिमेंट का इस बार रोल ओवर काफी अच्छा है और इसके सभी सेग्मेंट इनके वल यही नहीं, बलकि आप और जो भी इसके पियर चेक करेंगे, वहाँ भी दम है अच्छा तो अमभुजा सिमेंट की काल काफी बहतर लग रही है और दूसरे डॉक्टर लाल पैतलाब, इनका सीजनल प्ले काफी अच्छा मिलता है लाल पैतलाब, मेट्रो पैतलाब, आपको पता है, पिछले तीन-चार दिन से काफी अच्छे से मुमेंटम में आए हुआ है और इनके पियर्स भी कम है और जो जिसका मार्केट लीडर है वह तो अपने आप में वैसे भी ड्रैक करता जाता है तो यह डॉक्टर लाल पैतलाब होगे, केरन के दोनों कॉल्स है एक बर जारा वैशाली की कॉल्स भी दिखाईए और आयूश की कॉल भी वापिस से दिखा लीजिया, अगर किसी से कोई मिस हो गई हो तो इसको हम वापिस से नोट कर ले, ताकि किसी से कोई छूटा हुआ अची है आपको, BHEL, BEL, यह नए तरह, अकल आप SGVN भी चेक करना, आपको बहुत बड़ी है ट्रेड, SGVN के अंदर भी कल दिखेगा, क्लोजिंग बिस्स पर, तो भारत एलेक्ट्रोनिक्स, और दूसरा ट्रेड हो गया, गुजरास स्टेट फर्टलाइजर, GSFC जिसको हम कह लिए कोई short नहीं है, लेकिन सब अलग अलग तरीके से यह shares आपके लिए होंगे, खेर, anyhow, हम थोड़ा और आगे बढ़ जाते हैं, और एक काम और करते हैं, कल बजार बंद होने के बाद, companies के quarterly updates आए हैं, तो यह बताने के लिए हमार साथ मेरी स्वयोगी विनी जूड रही ह यह बता रहेंगे आपको कि किस-किस companies के quarterly update आए हैं, और कैसे आए हैं, एबर पहले यह समझ लेते हैं, फिर stocks news बाद में देखते हैं, विनी, गुड मॉनिंग, बताएं जड़ा बिलकुल तो overall Q4 updates देखें, तो banks से अपडेट आई हुए है, South Indian Bank, CSP Bank और कल कारूर वाइसा बैंक के भी numbers आए थे, just before close Q4 update के, तो वहाँ पर काफी अच्छे strong performance आई है यह banks से, Now South Indian Bank की बात करें, तो वहाँ पर advances में YOY basis growth देखें, around 11-12% की advance में growth हुए, advances है 80,337 cross पे, deposits पे भी काफी अच्छी growth है, 11% की year on your basis पे, और KASA ratio है 32% जो है increase हुआ है, quarter on water basis देखें, तो 24 basis point से KASA ratio भी improve हुआ है, CSP bank वहाँ पे भी अच्छे numbers थे, deposits में 21% की growth है, KASA overall around 2-3% से उपर हुआ है, और gross advances में भी 18% की growth दिख रही है, उसके अलावा जो numbers आये हुआ है, banks के अलावा, IREDA वहाँ पे भी strong numbers थे, IREDA के overall उन्होंने record किया है highest ever loan sanction, यह FI24 में, और overall बात करें तो loan disbursement में भी improvement हुई ह कंपनी की loan disbursement है, around 25,000 करोड के आसपास है, FI23-24 के लिए, loan book में भी 27% की improvement दिखी है, भारत dynamics दूसरी और देखे, तो weak थोड़े numbers आये हुए, subduedness दिख रही है, उन्होंने बोला है कि उनकी जो overall यह टाइम जीलो political tensions थे, वहाँ पे यॉरोप और मिडल इस मार्केट में थ और शाली उनकी टोन ओवर देखे, 2350 क्रोज है, FI24 के लिए, versus 2489 क्रोज है, तो डिक्लाइन दिख रही है थोड़ी year on your basis पे, पर शाली watch out करेंगे इन सब कंपनीज पे, Q4 update के लिए, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया विनी, यह पूरे अपडेट्स हमारे सामने रखने क लिए तो बैंकिंगाज फोकस में रहेगा, South Indian Bank और साथी CSB Bank, NMDC के भी जो बिक्री आकडे आए हैं, उसको लेकर स्टॉक में आक्शन दिखेगा, TVS Motors यहां पे उमीद से बहतर नतीजे है, देखते हैं के स्टॉक पे क्या कुछ रियाक्शन रहता है, अतुल आटो के बिक् अलावा, ब्रोकरिजेस पे भी रहेगी हमारी नजर, आज कौन से स्टॉक पे ब्रोकरिजेस की नजर है, कहां पे आए है रिपोर्ट्स यह भी समझेंगे, पर उससे पहले आए समझते हैं के खबर वाले शे चाहरें के उन्से हैं, 4 दुमाई के अपडेट के अलाबा कहां पे आई हैं खबरे और शारत हमार साथ जुड़ गया है पूरी लिस्ट लेकर शारत बताइए बिलकुल श्रिश्टी सबसे पहले ABFRL फोकस में रहेगा और आज यह स्टॉक अब डे भी है यहां पे कंपनी जो है अपनी वर्टिकल डीमर्ज करने वाले अपने मुद्रा और लाइफस्टाइल बिजनस को लेकर अब इंपोर्टन इसलिए क्योंकि जो मदूरा फैशन का जो बिजनस है जिसमें आलन सौली लूई फिलिप जैसे बड़े ब्रैंड जाते हैं यहां पे रिटर्न रेशियो अच्छे देखने मिलता हैं कैश लो पॉजिटिव है और इंपोर्टेंटली टू थर्ड ऑफ रेविन्यू मलब साट पर्सन से जादा का रेविन्यू का कॉंट्रिबूशन जो है इसी सेग्मेंट से आता है तो इसके कारण जो दूसरा कंपनी आएगा उसमें वैली अन्लॉकिंग देखने मिलेगा हाल लेकिन याद है कि यह चोटे कंपनीज है लेकिन यहाँ पर अच्छी इंस्टिटूशल मनी फ्लो आई है उसके कारण री रेटिंग होता है जैनरली जब ऐसा देखा जाता है साट इंडस्ट्री मार्केट कैप हजार करोड का है लगबग लेकिन फ्रांस की एफाई जेनरल ने 0.6% स्टेक ली है वही विजया डॉक डाइग्नोस्टिक के बारे में बात करें तो कोटक विचल फंड ने जो है almost 0.8% स्टेक ली है जहां पर प्रमोटर्स जो हैं सेलर्स थे असोसीड अलकॉहल एक टाइप चाप कहा सकते 900 कोड की मार्केट कैप है लेकिन इंप इसका इंस्टॉल कापसिटी 18,000 बेट्रिक टन है एक साल का वो अब शुरू हो चुकी है तो यह पांच अहम स्टॉक्स है जो आपको खबरों के दम पे अपने रडार में रखना चाहिए अशरत यह पूरी लिस्स सामने रखने के लिए तो कई सारे स्टॉक्स हैं जिन पर दो बैंकिंग स्टॉक्स जिनके फिलहाल अपडेट्स आये हैं वेशाले वो हैं साउथ इंडिन बैंक और सीएसबी बैंक यह दोनों से ही आप से समयना चाहेंगे कि कैसे दिख रहे हैं यह चार्च पे क्योंकि साउथ इंडिन बैंक के जो डिपॉजिट्स हैं उनमें लग 21% की बढ़त हुई है वहीं दोनों की लोन ग्रोथ देखे तो 11-18% लोन ग्रोथ भी उनकी चौती तेमाही में बढ़ती भी नजर आई है तो आक्रे तो खराब नहीं है पर क्या आर्च स्टॉक में और भी चाल देखने को मिल सकती है उपरी साइट पे अगर यह 30-31 के उपर सस्टें रहता है तो I think it's ready for the next target of 33-35 और similarly आप CSB bank की बात करें तो I think इसमें भी अच्छा सा corrective move आ चुका है I mean we see a high of 422 और अब फिलाल हम देख रहे है that 330 जो 200-day moving average का support था वही से हम देख रहे है एक reversal और कल भी जैसे के movement देख रहे है I think it's ready for 380-400 दुबारा यह test कर सकता है इसके लिए stop loss रहाश्यक है 350 विल भी दे stop loss for a CSB bank okay so दोनों ही stocks पे positive नजर यह और साथ ही जो levels आपको ध्यान में रखने है वो भी आपको वैशाली ने बताए but इसके अलावा अज NMDC पे भी रहेगी नजर क्यों क्योंकि अन्षी company ने जो चौतित माही में updates जारी किये हैं उनमें उनके production और बिक्री दोनों में ही गिरावत इस महीने देखने को मिली है इनके production में लगभक 13% की गिरावत रही है वहीं बिक्री में 18% की गिरावत हमने देखी है और कहीं ना कहीं देखे तो पूरे मेटल की चाल में NMDC एक अंडर परफॉर्मर रहा है और इसके पीछे की वजह भी है मापको कुछ दिनों पहले ही बता रहे थी के कमपनी आयन ओर बनाती है तो जितने भी मेटल्स हैं बेस मेटल्स उनके प्रड़क्शन में इसका इस्तमाल होता है तो कई सारे बेस मेटल्स ज एक मोमेंटम नहीं हमने देखा है पर किरन एक बार आप से स्टॉक चेक लेंगे क्यूंकि यहां पर कलम ने देखा था शांदार तेजी थी सभी अन्न मेटल काउंटर्स के साथ बट आज क्या कोई रिवर्सल आते वे हम देख सकते हैं या फिर कल की कैनल के बाद भरोसा फि अब कल हमने लिखा है कि जिसरा का एक बाइंगल पैटन बेकाउट है तो जब तक यह स्टॉक दोसों के ऊपर है डेपिनिल्टी मुझे लग रहा है कि कोई भी डिपाता या करन्ट मर्केट परिसा में लॉंग करना चाहिए तो इस तरह के चार्ट पैटन है ऊपर में 225 क्र को लेकर आपके लिए लेवल्स बताए गए हैं पर चलिए अब आगे बढ़ेंगे और समझेंगे के कौन से हैं वो बड़े ट्रेंज जहां पर आपको रखनी है नजर रुख करेंगे हमारे अगले सेग्मेंट का निकुंझ की नजर तो वह हमारे साथ EGNOW और EGNOW स्वदेश के एडिटर-in-चीफ निकुंझ दाल्मिया जोड़ चुके हैं निकुंझ सब वेरी गुद मॉर्निंग तो सबसे पहले तो आपसे मार्केट्स पे ही समझना चाहेंगे क्योंकि देखिए निफ्टी ने कल अल-time high-level चुआ था पर साथ ही साथ rally देखें तो gold all-time high level पे है, bitcoin की rally रुखने का नाम नहीं ले रहे हैं इन सभी scenarios को कैसे जोड़े क्योंकि एक जगा riskier assets बहुत जादा perform कर रहे हैं, एक जगा risk of assets परफॉर्म कर रहे हैं, कैसे इनको sum-up किया जाए और ऐसे में एक retail investor को अपने आपको कैसे place रखना सबसे पहले अगर हम देखें market के अंदर, market के अंदर जो comeback आया है, at least इसने सब को surprise करा है, मुझे तो surprise ही कर रहा था, market ज़रूर हमें लग रहा था कि एक correction डिव सा, जो March में आया, उसके बाद लग रहा था कि market के अंदर range bond movement रहेगा, और small and mid cap stocks केंद इतना उच्छाल नहीं आएगा, मकर ऐसा नहीं हुआ, ऐसा क्यों नहीं हुआ, पहले वो समझते हैं, तो हम समझेंगे comeback के कारण, तो हमें शायद आगे का रुख भी समझ में आ जाएगा, March महीने में सब को लग रहा था कि market के अंदर strong regulatory action आएगा, जो बोला था कि small and mid cap stocks को लेकर के बच्छिंते थ गया था, मगर एटीनाओ, एटीनास वदेश ने एक स्टोरी ब्रेक करी कि मार्केट के अंदर regulatory action की जोरत नहीं है, सरकार उसके खिलाफ है, और उसके उसी दन market के अंदर हमने देखा small cap stocks के अंदर उचाल आना चालो हुआ, एक कारण था कि regulatory fair market से कम हो गया है कि regulatory action आएगा, दूसरा, global markets ने हमें अच्छा खासा support दिया है, बले ही वो bitcoin में हो, बले ही वो gold में हो, बले ही वो equities के अंदर हो, तो globally इस समय कोई बहुत बड़ा बहुत बड़ी समस्या नहीं आई है, कोई बहुत बड़ा negative undercurrent नहीं है, जिसके वज़े से जो financial market का framework है बहुत ठीक है, तीस की block deal हुई थी, TCS की block deal हुई थी, इसके अंदर block, Indigo में block deal हुई थी, तो 30 में 30,000 क्रोड उपया, 7-8 दिन के अंदर gap हो गया था, अब वो stable हो चुका है, because flows वापस आने लगे हैं, और चौथा अगर आप देखें कि तो जो quarterly numbers आपके आ रहे हैं, real estate के कुछ numbers आएं, auto dispatch numbers short selling के बार short covering हुई है, अब देखना पड़ेगा कि market में क्या long bias आता है, मेरा यह मानना है कि market के अंदर बहुत लंबी च्हलांग तो नहीं लगेगी, क्योंकि market के अंदर ऐसा कोई April के अंदर बड़ा trigger या news flow नहीं है, elections को लेकर कि market में आज कल का महल बना रहेगा, मगर market का ज trader है तो, अगर आप investor है तो साब इस stock इस market के अंदर अभी भी भी बहतरीन options हैं, उन पर नजर बना के रखे, निकुन सर गुड मॉर्निंग, triggers तो नहीं है वाकिए अगर election को छोड़ने तो, लेकिन कहीं कहीं गर्मियों ने निकुन सर दस्तक दे दी है, अब तो दिल्ली में, CR में भी गर्मिया महसूस की जा सकती हैं, और IMD का जो forecast आया है कि, अप्रेल से जून में, अल निनो के जो स्थतिहें बनी रहेगी, तापमान जो रहेगा, वो समाने से जाधा रहेगा, तो कहीं ने को, ये cooling segment वाले जो share होते हैं, इसके लाबाब पावर वाले जो share होते हैं, डेरी वाले share होते हैं, ये flavor में रहते हैं, आपका अनुमान सर क्या कहता है, कि इस segment पर अगले 2-3-4 महिने के लिए थोड़ा सा कुछ-कुछ selective मौके बन सकते हैं, यहाँ पर, विशेक, देखे, ये जो heat wave है, heat wave global warming की वज़े से हम बोलें, या फिर हम weather रुक के pattern changes बोलें, heat wave क जो intensity है, वह हर साल भड़ रही है, और we in a sense need more comfort now from heat wave, एक जमान आता था जब हिंदुस्तान के अंदर गर्मी आती थी तो बिजली नहीं होती थी, बिजली होती थी, आती थी तो आपके घर में cooler नहीं होता था, अब जमाना बदल चुका है, heat wave के दो प्रमुक, अगर weather change के दो प्रमुक फॉल आउट हो सकते है, are we in for a good monsoon this year? यह बोलना बहुत अभी मुश्किल है कि monsoon खराब होगा, because IMD ने ऐसा कुछ नहीं बोला है, IMD ने यह भी बोला कि जो monsoon का, जो long term rainfall का number रहेगा, उसके आसपास रहेगा, so from a market standpoint, जबर्दस गर्मी को लेकर कि क्या weather pattern इतने तो कोई चिंता का भेशे नहीं है, दूसरी अगर बात करें तो अगर गर्मी आती है, तो क्या change आ सकता है, हम एक human behavior की बात करते हैं, क्योंकि अब electricity की availability आता है, आप अब fridge हो, या फिर air conditioning हो, आप उसको यह माया पर खरीच सकते हैं, तो affordability आपकी ज़ादा है, तीसरी, गर्म बहले हो air conditioning के stocks हो, बहले ही वो ऐसे, you know, companies के products हो, जहां से आपको, जहां पर आप को गर्मी से रहात मिल सकती है, उस पूरी category में नजर जरूर रखे, हाला कि बहुत जादा listed place नहीं है, air conditioning के तीन या चार companies है, FMCG companies है, जिनके अंदर आप देखें कि जिसके अंदर, you know, heat beneficiary के products हैं, वो बहुत जादा companies नहीं है, तो अगर जो top of the mind मेरे नाम आ रहे हैं, वोल्टास, ब्लु स्टार, कुछ मिला करके वरून बेवरिजेज, जो Pepsi की bottling company है, अगर आप देखें तो हैवल्स जिसके अंदर, Lloyd का air conditioning business है, तो बहुत जादा इसके अंदर direct place नहीं है, बगर मेर यह मानना है कि rather than only looking at cooling stocks, you should also look at power stocks, because इंडिया के अंदर जो air conditioning का penetration है, वो कम है, वो बहर रहा है, last year and this year के अंदर भी बढ़ेगा, और आने वाली 3-4 साल में भी बढ़ेगा, तो indirectly अगर आपको इस पूरे theme पे देखना है, तो rather than buying the first beneficiaries, which is like a blue star or a volta, soren, I think somewhere you should look at power utilities, because they would also benefit, because अ बिजली की जुरुदे पढ़ेगी, इसलिए आपको पहली देखर पे तो बिजली वाले ही shares ध्यान में रखने चाहिए, cooling वाले बात में, पहले बिजली वाले, बिजली होगी तो cooling भी होगी, खेर इसको लेकर हमने एक खास show भी प्लान किया, आप साड़े बारा मज़े रखने की कोशिश करेंगे, निकोल सर, मैं थोड़ा premature हो कि आप से question पूछना चाहता हूँ, actually मैं इस बार की earnings अभी शुरू नहीं हुई है, लेकिन आप थोड़ा guide कर सकते हैं कि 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 की earnings जादा अच्छी आएगी और कि सो सो आएगी, या ठीक ठीक आएगी, देकि earning season को लेक आपका मैं data सुबह देख रहा था, आप जो बहतरीन data शेयर करते हैं, FNO positions light है, इस समय मार्केट earning season को लेकर के बहुत जादा उमीदें लगा कर के नहीं बैठा है, बगर पहला leg जो आएगा, सबसे पहले है, as always IT आएगा, next Friday को Infosys और TCS दोनों के नतीजे एकी दिन में आने Infosys के अंदर एक और ट्रिगर है, उनको एक tax refund की बात चल रही है, क्या उस पर clarity आएगी, क्या TCS तीन या चार quarter के खराब under performance के बाद, नतीजे TCS के अच्छे नहीं रहे हैं, क्या एक guidance हमें मिल सकते है कि भी double digit growth आ सकती है वापिस, Accenture के बात IT से उमीद कम है, मगर क्या TCS बीटिंग रिटर्न पर आ सकता है, तो जो जो फर्स लेग ऑफ नंबर्स रहेंगे, वो IT के रहेंगे, सेकिंड लेग ऑफ नंबर्स जहां पर मुझे लगता है कि इस समय आपको उमीद यून जहां पर expectations surprise की जादा हो सकती है, वह मुझे लगता है power and power PSU, वहाँ पर पिछले quarter के अंदर हमने देखा था कि demand अच्छी थी, वहाँ पर हमने देखा था raw material pricing की जो की problem सी वह भी खतम हो चुकी थी, private banks मुझे भी भी लगता है कि हाला कि HDFC bank के last सिमय के नतीजे अच्छे नहीं थे, इस सिमय में भी जादा उमीद नहीं है, मगर PSU banks में मुझे लगता है कि न delivery की बात करें, अगर आप new tech companies की बात करें तो मुझे लगता है कि हम हाँ पर नतीजे अच्छे आ सकते हैं. अच्छा लगा आपसे बातचित करके और अलग-अलग मुद्धों पर हमने आपसे फिर से बातचित की और सभी चीजे आपने बहुत अच्छे से हमारे सामने रखी हैं, बहुत शुक्रिया सर, थैंक्यू वेर्मच. आगे बढ़े, जर ब्रोकिंग हॉसिस के रिपोर्ट्स जी, गुड मॉर्निंग, शुरुआत सबसे पहले आदित्य विला कैपिटल से करेंगे, मेक्वाइरी की रिपोर्ट आई है हांपर, आउट परफॉर्म की रेटिंग देख रहे हैं, लक्ष है 230 रुपए प्रतीश शेयर का, इंका कहना है कि मजबूत अर्निंग और लोग ग प्रोथ मजबूत रहेगी, कामकाजी मुनाफ़ा भी काफी स्ट्रॉंग रहने का अनुमान है, दीमार्ट पर सीले से की रिपोर्ट आई है, दीमार्ट को लेकर हाल फिलाल में काफी सारी खबरे भी आ रही है, पॉस्टिव रिपोर्ट भी निकल कर आ रहे हैं, और आज सील से ने जो टार्गेट है वो 5307 से बढ़ा कर 5514 रुपर प्रती शेयर का दिया है, खरदारी किराय बरकरार रखे हुएं और इंका कहना है कि तिमाही आधार पर रिकॉर्ट स्टोर्स खोले, पांच नए स्टोर्स के साथ कुल 21 स्टोर्स खोले हैं तिमाही दर तिमाही अगर स्ट्री ग्रोथ 13% होने की संभावना है और एक्सपोर्ट में 21% की आउसर ग्रोथ दिखने का अनुमान है, उसे कारण बी येल पर जेफ्रीज ने अपना टार्गेट बढ़ा दिये हैं, दूसो पच्छेस से बढ़ा कर 260 का कर दिया है, हेल पर भी खरदारी की राएं मेंट इसमें सभी शेयर्स को जहां-जहां भी रिपोर्ट आई है, आपने नोटिस कर लिया होगा, 62 पॉइंट की गिरावट अभी भी आपको दिख रही है, गिफ्ट निफ्टी पर, कल करीब इतने पॉइंट की बढ़ात आपको दिख रही थी, तो आज जब आप ओपनिंग चे शेयर्स के साथ मैं शुरुआत करता हूं, विजय डियाग्नॉस्टिक, अबर विशाली आप इस शेयर को चेक करेंगे, ये शेयर आपको ठीक लग रहा है, कोटक मुचल फंड ने 0.8% की होल्डिंग बढ़ा है, इसमें, तो इसमें, बहुत लंबा सा कंसॉलिडेशन हुआ है, और कल अप्टर लॉंग टाइंग, एक क्लस्टर ओफ मुविंग एवरिश की ऊपर एक ये स्टॉक आ चुका है, तो आई थिंक, येस, मुझे पॉजिटिव लग रहा है, 676, 678, इस नियर टर्म होडल, एक बार वो क्रॉस करता है, तो फिर 700 के लिए टार्गेट मिल सकत ठीक है, तो आप ही कह रहे हैं कि इसमें और टार्गेट भी ऊपर के भी आ सकते हैं, अभिशेक जैन भी हमार सा जुड़ चुके है, फंडमेंटल अनलिस्ट है, अभिशेक कल आपने एक चीज़ और यूनिक नोटीस की होगी, कल काफी सारे एक्सपर्ट्स ने एक्चुली म लिकर का, ये लिकर वाले स्टॉक्स ठीक है क्या, आपको मालू में ने इलेक्शन चल रहे हैं, मैं कोई डारेट कोरेलेशन ने जोड़ रहा, बट ऐसा होता है, ऐसा होता ही आया है, दिख रहा है, तो एक बार जारा आपकी रिकरमेंडेशन, अगले दो महीनी के लिए ठीक तो और ये बिसिकली जो अनौल बनाते हैं वो नौट शुगर बट अग्रेन बेस अलकॉल बनाते हैं, जहां पर ग्रेन प्राइज अब सब्साइड हो गई है, राइस के अविलिबिलिटी मुच बेटर है राइट नो, तो वो इनके लिए बट बड़ा पॉगटिव है, पूश्यां का तो ओविसली तेर इस सम अब बनाते हैं, जो आप बोल रहे हैं, वो रहेगा, मैंको लगता है यूबिल वन स्टॉख वेर, जहां पर अभी हीट्वे बीज चल रहा है, और पीपल डिंक बीर आप्सके लिए तो ओविसली अजिए तो अविसली धेश ब वीश ठीक है आप यूबेल भी चाहरें एसुसेट भी चाहरें और आपने ये भी बताया कि सिर्फ लिकर में नहीं है बलके तो एथनॉल में भी है और दोनों शेयर्स बकारा देज हाई पे बंद हुए आज एसुसेट एलकोहॉल्स पे तो बकारा खबर भी है जो अपने आपके साम इन्शोरेंस यानी सुरक्षा की पूरी गैरंटी आर्थिक सुरक्षा यानी आपकी सम्रिध्धी लाइफ घार गाड़ी की टेंशन से रहे दूर कल की चिंता छोड़ जीए आप भरपूर जानिये कौन सा इन्शोरेंस क्यों जरूरी समझे इन्शोरेंस की कम्प्लीट थियोरी हर तरह के इन्शोरेंस की पूरी कहानी समझे दिगज एक्सपोर्ट की जुबानी इन्शोरेंस महा कुम्प क्योंकि बीमा जरूरी है छे अप्रेल सुबह तस पजे से लगाता सिर्फ एटीनाव स्वदेश पर प्रेके बाल आपका स्वागत है खरा सौदा में जहां हमारे तमाम एक्सपर्स हमारे साथ जड़वे हैं और उनके साथ हम चर्चा भी कर रहे हैं और एक बार अभिशेक आपके पास आना चाहेंगे आज जितने भी आदित बिलग ग्रूप ऑफ स्टॉक्स हैं वो फोकस में सबसे पहले तो एक बार आपसे ABFRL पर राय जाना चाहेंगे कैसे देख रहे हैं आप ये D-merger जो कंपनी ने अनाउंस किया है कि जो Madura Fashions है इसको एडिमर्ज करके एक अलग लिस्टेद एंटिटी बनाएंगे 1 इस-to-1 का रेशियो उनने डिसाइड किया है किस तरीके की अनलॉकिंग हो सकती है और इससे शेयर होल्डर्स को क्या कुछ फाइदा आने की उमीद है और जिनके पास अल्रेडी है ये काउंटर उनको क्या करना चाहिए डेफिनिटली अगर आप देखेंगे जो पावर वरांट्स आप कहते हैं अब एफरल सिंग्मेंट के जो लुई फिलिप पैन हुसेर एलन सोली पीटर इंग्लेंड वो सब यही इसी के पार्ट है मदूरा के जो एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो एभी एफरल इंवेस्टर के साथ होता था कि कंपनी बहुत सारा पैसा नए इंवेस्मेंट में लगती थी नए इंवेस्मेंट जैसे अभी जुविल्री बिसनस में जा रही है और दूसरे अधर बिसनसे में जो कंपनी कर रही है दूरग फैशन के तो इस मच स्पीरियर दें पियर्स राइट नाओ इंग यह बहुत बड़ा हो जाएगा राइट नाओ फॉर तो इंवेस्टर लाइक सम्वन हूंस्टो प्ले और अ बच बेटर कंपनी इंग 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 विल बिग वैल्यू अलोगी इंग सथे कि मदरा अभी इसमें जो है अगर आप लत लिंग तो तो जो अबि जो नए इंवस्टमेंट है कंपनी इसके जिसे कंपनीने रिबॉक में अभी हिस्सेदारी ली हो एबेफार के पास रहेंगे ऑर वो अभी प्रोफिटेसबल रही है और यह जो कंपनी है इनोंने कंपनी I think 25 साल पर लिली थी और इसको एक काफी अच्छा अच्की तारिख में इंडिया की कमपनीज है राइट नौ यह बड़ी वैल्यो एल्लॉकिंग I think में को लगता ही हो सकती है और इस कमपनी इसके बैली शीट स्टॉंग रहेगी अगर आगे जाके इसको फंड्रेज नी करना है तो अच्छे वैल्योशन पे और अच्छे वैल्योशन पे किया जा सकता है इसकी बात तो चल रही है पर वो शायद ABFRL में हो और साथ ही अभिशेग बहुत बहुत शुक्रिया आपने पूरी तरीके से सामने रखा के Madura Fashions क्या कुछ करती है किस तरीके की balance sheet है और उनका मानना है कि बड़ी value on locking है और Madura Fashions पे भरोसा जादा है फिलहाल पर दूसरा इसी ग्रूप का counter जो आज focus में रहेगा वो है AB Capital वैशाली एक बार इस पे आप चार्ट चेक करके बताईए क्योंकि यहां पर Macquarie की report आई है कई सारे positive triggers के साथ साथ 230 रुपई के targets दे रहे हैं कल भी हमने stock में एक जबर्दस चाल देखी थी बट इस recovery में आपका कितना भरोसा है और आज के लिए कौन से levels ध्यान में रखे Actually to confirm this मुझे लग रहा है मैं मंतली चार से descent होके अभी देख रही हूं I think long-term trend is very intact So I think यह level पे it looks quite promising 170 के support के साथ फिलाल तो हम देखेंगे trading target 190-195 एक बार वो levels cross करके sustain करता है तो फिर I think it's ready to retest around 200 levels उसके बार देखते हैं we can have a relook but I think I will go step by step because फिलाल it's just recovering एक bounce back आने की एक hint दे रहा है so I think 200 will be the main trigger point ठीक है 200 रुपे पर नजर है आदे थिविर्डा कैपितल 181 रुपे 85 पैसे का इसका भाह है फिलाल लेकिन एक और share उस पर आयूश आपसे एक technical view चाहेंगे वो है अडानी ports का लगातार हमने अच्छी तीजी देखी है और city के एक बहुत अच्छी report आई है खरदारी किराय के साथ जो लक्ष दिया है उन्होंने वो है 1758 रुपे प्रतीश शेयर का आप Q4 में मजबूत वॉल्यूम ग्रोथ की उमीद जता रहे हैं आए एविडा में मजबूत ग्रोथ की उमीद है और cash flow भी बहतर है रहने की उमीद है 1758 रुपे के एक बहतरीन टार्गेट यानि कि यहां से तक्रीबन 400 रुपे उपर के टार्गेट दे रहे हैं आयूश आ सारे टाइम प्रेम पर कपे अच्छा पॉपांग को रहा है तो मुझे लगता दानिक पोच को रिखने के यहां से भी लिया जा सकता है और बाइवान डिप्स की स्ट्राटिजी रखनी चीए इसमें जो आपको इनिशियल ताले जो हम देख रहे हैं 40 रुटी रुपीस के र लते हैं और इसमें आयर एडिये के बारे में अभिशेक आप से राय जाना चाहेंगे संशियप में क्योंकि इन्होंने 37,354 करोण रुपे के रिकॉर्ड लोन बाटे हैं और लोन बुक है वो है करिब-करिब 60,000 करोण रुपे के आस पास की और एफ़ाइज परसेंट की ग् अगर आपको अगर आज की तारिक कर इंशुरेंस में प्ले करना है सबसे बड़ी बात है कि यह जो कंपनी है राइट नौ जो इतना रिन्यूबल एनर्जी वगेरा का जो आज की तारिक में प्रोक्सी प्ले है और इसी गारंट से इसको इसको अच्छा वैलिएशन मिल रहा इस तो नहीं लगती है अगर आपको देखना है यहां पर PTC Industries में को लगता है कि PTC India Limited वे एक कंपी है और PFC RAC यह जो है रेलेटिवली आज की तारिक में बेटर वैलिशन स्वे है राइट नौ रादर दन आयरेड आज के तारिक में बेटर वैलिशन स्वे है राइट नौ र फाइटाइम पुक वैल्यू पर यह स्टॉपने मेरको इस लेवल पर मार्डिन अफ सेफ्टी नहीं दिखती है कि विशाली इबर जरा वोल्टाज का शेयर चेक करना इकल ही चल गया था ख़बर आज आरी है वापिस की थोड़ा गर्मी बढ़ेगी तो वोल्टाज और रेक्शन देगा यह प्री रिएक्शन पहले कल दे चुका है वोल्टाज जरा चेक करना वोल्टास मेरे साब से हम भ वस थाउजन का एक अच्छा सब्पोर्ट है. सो थाउजन की सब्पोर्ट को लेके चलिए तो आइ तिंक यह से 1250 का नेक्स डागेट है. साडे बारा सु तख सकता है शेर ठीक है डन. एक शेर आप और च्छे किरो काफी दिनों के बाद नेयु आप काफी दिनों के बाद रहा एक तक एक रहा पर साद हरुष का नेयुकर । एक तर खली। पुरार के यह रहा है। तो सेंचुरीड एक्स्टाइल आपे अलाओ करोंगे मरेको कि इस लेवल प्लस कर लूँ इस लेवल में प्लस कर लूँ I think dip में थोड़ा बहतर रहेगा अरूंग 1650 1630 लेवल्स के असपस because आप देखेंगे तो one-way rally हो चुकी है technically shows lot of strength 1380 के support के साथ one way चला है so new buying के लिए 1620 1630 वोड़ बेटर बेटर बेट because मैं मानती हूँ यह चिस तरह स्टॉक चल रहा है I think 1800 2000 के लेवल्स पिक सकते हैं चल एक HDFC bank पे आपका किरन कितना confidence है HDFC bank कितनी help करेका market की कल तो ठीक था देजाई पे बन था bank nifty इसकी बदोलग बैठा है अगर यह नहीं चला तो bank nifty भी नहीं चलेगा किरन एक बार जारा HDFC bank के strength power check करना और जब अपने opening commentary bank nifty के लिए थी तब हमारा opinion यही था के HDFC bank में जिस तरह से ascending triangle pattern breakout आया stock अपने 20 यह वीडियोग है average के ऊपर भी है तो चांसे साब रही हाई के मार्केट को सपोर्ट करेगा तो कोई भी टिप आता है current market price हम लॉंग करके जाएंगे 1450 के नीचे का फ्टाप लोज रखके और जिस तरह के चांप है टने पंदर सो तक के टार्गेट आप इस्पेक कर सब तो है HDFC bank खुश बोर आवे मारसा जुड़ गया है ट्रेड भी हम को मिले I definitely agree because monthly breakout भी आरा है SRF So मुझे लग रहा है यहां से हम 2800 के टागिस जल देख सकता है So yes, view मेरा पॉसिटिव है Okay, फिर एक शिर लगे हाथ आप आप और देखो हुआ है Hoodgo यह भी एक चैनल का breakout है Flag breakout टिपिकल इसको कहते हैं रेली चार्ट में चैक करोगा आप को दिख जाएगा आप देख के बताए हुटगों को प्लस करके रखें क्या जी ज़रूर 190 के स्टॉप लॉस के साथ यह खरीदा जा सकता है और टागिट आप एक्सपे करेंगे 220-225 आप दोनों पे आपने हाँ बोल दिया इसर फे अपता कॉंफिदेंस देख दे बन रहा था तो इसलिए मैं को ऐसा लगता है कि एसर फोड़ा ज्यादा बहता स्टॉक है अगर आप इन दोनों के करने की जलबाजी ना करें मेरे हसाब से यहां पर और भी अपसाइड जो है यह देखने मिल सकते हाला कि उपर से थोड़ सा प्रॉफिट बुकिंग देखने मिली थी अभी भी काफी पॉजिविटी इस टॉक में बनी हुई है मेरे हसाब से यहां पर पॉजिशनल बेसिस के काफी फेवरेबल होगा और बैंक निफ्टी की हम बात करते ही आ रहे हैं कि यहां पर रिस्क रिवार्ड रिश्यो अल्रेड़ी फेवरेबल है कल एक अच्छी खासी शॉट कवरीं देखी गई थी I think 48,000 एक पहला टार्गेट बन सकता है once that is taken out 48 600 के लिए बैंक निफ्टी म आते हुए देखा DLF में हमें लग रहा है यहां से यह 965-985 के टार्गेट से continue रहे सकता है 930 के आसपस अच्छा सपोर्ट जोन है इसे stop loss बना के चले जो हमारा second pick है आज का वह माक्संस फार्मा अब फार्मा स्पेस में बहुत ही selective होके stocks ढूणने पढ रहे हैं this is one of them एक अ targets बनते हैं 155 यह आपका stop loss रहेगा just as a standard disclaimer यह stocks हमने हमारी advisory service के तहत हमारे clients के साथ discuss किये है ठीक है done आपका DLF का कल stock काफी अच्छा लगा और कल अच्छा भी चला इंसाइक होती जिन से चल भी रहा है आप अभी कह रहें कि और चलेगा और दूसरा आप कह रहें मार्कसंस फार्मा तो यह share आपके लिस्ट में है interesting दोनों के दोनों share हमने नोटिस कर ले कल एक एक और लीक से हटकर आपको share मिला था जो आपको अशुल जैन ने दिया था और्किड फार्मा उसको भी ध्यान रखना माकसंस और्किड दोनों share हैं फार्मसूटिकल के noticeable share है एक काम करते है नोवच के पांच मिनट हो चुक है आस तो और शरद मारसा जुड़ गया फटावट से प्रेटली लिस्ट होने वाले और जो शेरोल्डिंग पैटन रहेगा वो वन इस तो वन बेसिस पे रहेगा और जो इंपॉर्टन बात है कि मदूरा फैशन जो है लगबख 60% से जादा रेविन्य कॉंट्रिबूट करती है कैश फ्लो पोजिटिव है और हाई रिटन वाली जो रेशियो वाली कंपनी है या सेग्मेंट मैं कह सकता हूं लेकिन वैल्य उन्लोकिंग थीम पे जरूर फोकस्ट रहेगा हाला कि आज स्टॉक में थोड़ी सेलिंग प्रेशर आ सकती है बीए फार में साथ इंडियन बैंक की स्ट्रॉंग क्यूफ फॉर अपडेट्स आई का जो है रेकॉर्ड किया है और लोन बुक में भी 27 परसेंट का ग्रोथ देखने मिला है वही जेटियर इंडस्ट्री से बारे में बात करें तो यहां पे जो है सबसे बहतरीन सेल्स जो है विच साल 2024 में देखने मिला है और ओवरॉल वॉल्यूम हिसाब से लगबग 40 परसें स्टेक के अकुजिशन की है वही विजे डाउड डाउड नौस्टिक्स जो हमारा साथवा स्टॉक है यहां पे कोटक महिंद्रा म्यूचल फंड ने जो है अल्मॉस्ट पॉइंट परसें सेक की है और जो सेलर्स है वो प्रमोटर्स रहे हैं हमारा आठवा स्टॉक बिग बो यहां पे बुलिश नजरिया भी है और हाली में उनकी जो रेटिंग जो है अपग्रेट भी हुई थी उसके कारण स्टॉक फोकुस में है हमारा आखरी स्टॉक खबर स्टॉक है और यहां पे आज पेपर स्टॉक्स में रहेंगे जैसे कि जेके पेपर, वेस्ट कोस्ट देखने मिल रहा है across paper के board categories को लेके अब हमने दो हफते पहले भी खबर सेग्मेंट में बताया था आपको कि यहां पर जो है price reduction और देखने मिल सकता है और यह लगातार दूसरा price reduction है पिछले दो हफते में और आगे जाते हुए तोड़ी weaker demand expected है आपके hardboard category paper में जैसे की corrugated paper हुआ या थोड़ा सा craft paper हुआ हाला कि जो lower grade वाले paper है उनमें अभी भी थोड़ी demand है क्योंकि election के pamphlet चब रहे है उससे तो यह 9 stocks है जो आपको focus में रखना होगा आज आपके बहुत बहुत शुक्रिया शारत यह पूरी लिस्ट हमारे सामने रखने के लिए तो paper stocks पे भी रहेगी नजर हमारे experts से भी समझेंगे क्या हुनी चाहिए उस पे रनीती पर इस बीच बीच बजाज ओटो के मार्ष बिक्री के आखरे भी आपकी screens पे चल रहे थे क्विकली एक बार आपको बता देंके इस बर मार्ष में कम्ती ने 3.65 लाक गाडिया बेची हैं जबकी उमीद थी 3.43 लाक की तो उमीद से बहतर जरूर आए हैं पर कल ने देखा था कि ऑटो काउंटर में थोड़ी गिरावत जरूर थी तो देखते हैं के यहां पे किस तरीके का रिबाउंड आता है इसके अलावा TVS Motors ने भी उमीद से बहतर नतीजे जारी किया है आला कि Hero Motor Corp ने थोड़ा सा निराश जरूर किया है पर Fy25 का आउटलुक काफी पॉस्टिव है पर आगे बढ़ेंगे फिर से हमारे एक्सपर्स के पास चलेंगे और इस बीच हमारे साथ चंदन तापडिया जुर चुके हैं मोतिला लोसवाल के चंदन हाय वेरी गुड मॉर्निंग तु यू आपके ठीक पीछे हम देख पा रहे हैं चंदन के बुल की तस्वीर है जबरदस बुल रान तो हम अलड़ी देखी रहे हैं मारकेट में कल ओल टाइम हाई लेवल हमने किया पर कि आज फिर से तियारी करें या आज अगर मुश्किल भी लगे तो क्या इस हफते फिर से तियारी करें और ताइम हाई लेवल की बिलकुल बहुत-बहुत धन्यवाद तिके बाजार में बुलिस मोमेंटम इंटेक्ट है हलांकि थोड़ा सा पोज और कंसोल्डेशन बेट्विन हुआ बड़ा बड़ बिलीव थे वरी स्मॉल टिकलैंट इस बाइंग ऑपरचिटी अज अगर आप देख रहे हो कि की मुहिंग अरिजिस को बाजार होल्ड कर रहा है कल के दिन निफ्टी ने 22.529 के नए हाई पुरा ने हाई 22.526 को निकाल के तो यह स्बेस मा परफॉमेंस, ब्रोडबेस, बाइंग, S.I.P. फ्लो यह सारे रीजन है जो इंडिकेट कर रहे है कि इस पनेंसल एर में भी बारजार में तेजी होने चाहिए तो हमारा इसा मन है कि अब जो माकेट में हायर बेस है वो 22,222 पे बन रहा है और यह रेली कहीं नहीं कहीं 22,750 से इंडिन मार्केट फॉर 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 जो टागेट सा रहे है वो 22,750 यह ध्यान में रखे चंदन इस पे बुल्जाए के साथ जो है देख रहे हैं और साथ ही 22,222 ट्रिपल तुफाइव यह आपको स्टॉप लॉस लगाना है अब एक बार डिंपी मार्केट पे देख ले तो प्री ओपन में मार्केट तो है सेटल जरूर हो गए है जहां पर गिफ्ट निफ्टी से साथ हंको की गिरावत हम देख पा रहे थे लगभग सपाथ शुरुवात की तियारी है निफ्टी 50 की और साथ ही बैंग निफ्टी हल दिखा रहे थे गिफ्ट निफ्टी पर तो खुला 128 पॉइंट उसके बाद 128 पॉइंट से और कहीं तेजी दिखा के मार्केट ने ऐल्ल टाइम हाई को टेस्ट कर दिया आज निफ्टी आपको दिखा रहे था साथ पॉइंट नीचे और आप खुल कैसे रहो सिर्फ तीन और वो कैरी भी कर रहे हैं स्टॉप लोसिस के साथ उनको जरूर बने रहना चाहिए अभी बाहर ना निकले 22500 आपका टार्गेट अचीव हो गया बुक कर लो अगर आपको लग रहा है साड़े 600 तक जाएंगे हम तो साड़े 600 तक भी रखो क्योंकि बुलिश ट्रेंड के अ आप HDFC के सोलो के बिना मत देखना अगले 2-3 दिन के लिए HDFC के साथ ही देखना HDFC के साथ SBI के साथ भी देखना मैं अब जस्त अपने नीचे लगा दो बैंक निफ्टी के SBI और HDFC भी इन दोनों को भी साथ में चेक करना अगर इन दोनों में कोई मेजर गिरावाट नहीं आते है न तो आप भले बैंक निफ्टी में ट्रेड भी ले सकते हो मैं अभी निफ्टी वालों को तो रोकूंगा कि कोई डिप आये तब आप प्लस करना पुराने वाले कॉंटिन्यू करो बट बैंक निफ्टी के अंदर एग्रेशन है और एक कैच अप रैली भी दिखाएगा अभी इसके अंदर HDFC का फ्लो आना बाकी है तो इसलिए इन दो का सब कुछ यह इन इंडिकेट कर रहा है कि बजार में कोई दिक्कत तो है रहे नहीं खैर इसबिच मेरे साथ एक और मैमान पे जुड़ गया है कपिल आप एक मिनट ही रह गया कपिल आपसे सिरफ मैं फटा वर से पता कर लेता आपके ट्रेडिंग कॉल्स का है फिर बजार कि यहां पर है तो मैंने फार्मा स्टॉक से स्टॉक पिक किया हुआ है एपी एल लिमिटिट है एक हजार मार्क पे चल रहा है नाइन सेवंटीफाइगा और रूबर में टागेट एक हजार सांधिया में देखने मिल सकते हैं अलैम्बिक हो गया और आप अबी कैपिटल बता रहे हैं अलैम्बिक भी आपकी तरफ से दिया गया है फार्मसुटिकल्स का तीन शेयर हो गए है इंफेक्ट आज थोड़े पहले कुछ ने भी आपको एक शेयर दिया माकसंस फार्मा इसके लबाब डॉक्टर लाल पैथल अब इसी सेग्मेंट से जुड़ी हुई कमपनी है फार्मसुटिकल्स हेल्थ केर से जुड़ी हुई लैब की कमपनी तो यह शेयर है कल हमको और्किट फार्मा में मिला था तो तीन चार सेलेक्टिव फार्मस टॉक्स भी हैं और अच्छा कॉंबिनेशन है एग्रेसिव वर बता देता हूं कि कौनकों से शेयर बढ़क के खुलेंगे अडानी पोर्स बढ़कर खुलेगा डेड़ परसंट बजाज ऑटो बढ़कर खुलेगा बीपी सेल खुलेगा आईशर खुलेगा और टाटा मोटर्स खुलेगा इन सारी सूची देखने के बाद एक चीज़ तो कि आज ऑटो इंडेक्स के अंदर फिर से तेजी देखने को मिल सकती है क्योंकि पहले पांच शेयर में से तीन तो आटो काउंटर्स हैं पचाच, आईशर और टाटा इन सब में बड़ात आधे परसंट से कहीं जादा की है तेरा सो शेयर जो अड़वांसिस के साथ खुल र रहा हैं उनको रुखने चाहिए उनको तो खैर इंजो आई चल रहा है उनका तो खैर आते हैं बैंग निफ्टी पर एक सो आट पॉइंट की ही सिर्फ गिरावाट आपको शुरुआत में देखने को मिल रही है और अभी को जड़ा डीप कट्स नहीं है यह 47301 बेस प्राइ इन पर लेकिया है एक बार जड़ा तेजी वाले तेजी से शेर को फायर कीजिएगा बजाज आटो आई शर बीपी सेल टाटा मोटर्स यह कुछ एक शेर हैं जो आज बढ़कर कामकाच करते हूं दिख रहे हैं इन सभी स्टॉक्स के अंदर आज आपको मेंटम दिख रहा है और लड़ी निफ्टी का हल का सा कमजोर रहेगा और बैंक निफ्टी को पुष मिलने को हो सकता है तो यह भी हमारे थोड़ा हांक में जा रहा है आज आते हैं जड़े एच्टी एफसी और रिलाइंस और दिखाई है स्क्रीन पर फिर एलेंटी भी दिखाना है एक्टी बड है एक्षेल भी दिखा सकते फार्मसुटी कल्स का बड़ा प्ले तो वह भी आपको उल्मोस कुछ ज़्यादा इसका नफा नुक्साने दिखेगा अभी भी आप देखो एक जटका लगाने के बाद आपको सिरफ 24 पॉइंट की गिरावट दिख रहे तो बजार अपने कट्स को डीप नहीं कर रहा है यह अच्छा साइन है मैं लेकिन फिर भी जो बाई फ्रेश करना चाहते हैं उनके लिए थोड़ा डिप की वेट करने चाहिए वह अपने लेवल्स पर खड़े हो जाएं सब कुछ अपने आपके मिल जाएगा आपको ज्यादा चेजिंग ना करें फ कर्मेंटम फास्ट है अदानी के और दो शियर है अदानी पावर अदानी पॉर्स यह सब बढ़िया चलें इंडिगो भी आज गैप के साथ खुल रहा है बजाज ओटो बी एल आज विशाली की कॉल थी बी एल की उनकी भी कॉल बढ़िया खुली है जोमेटो के अंदर प्र करना शुरू होगा वैसे ही रेक्ट करेगा आप डेड़ सो पॉइंट के मूव के लिए त्यार हो जाएए हो सकता है सौ पॉइंट तक का ही मूव रहे क्योंकि विक्स थोड़ा घटा हुआ है लेकिन मोमेंट सौ से डेड़ सो पॉइंट की आइधर साइड के लिए प्रिप पर दिखें येस मोर देन सिक्स फाइफ शेयर आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं जो स्क्रीन पूरी तरह से बटी हुई है थोड़ा वेट एंड वाच हो रहा है अदानी ग्रूप के दो तिन शेयर में आपको अलड़ी नोटिस कर रहा है अदानी पोर्ट सबसे अवल नंब पर दिखा रहे हैं तो ये हीट मैप के जरी है मोटा मोटी अपने मार्केट भी चेक कर लिया शिश्टी आपको उता रहे हैं छोटे मजोले शेयर समें क्या हो रहा है तो अगर इंडेक्स की बात करें तो कल की जबरदस्त तेजी के बाद आज मिर और स्मॉल कब दोनों ही इ यहां पे भी लगबग 3% की तेजी है, इसके अलावा CSB Bank पे हमने आपको बताया था के Q4 के अपडेट्स काफी अच्छे है, Positive Stock Reaction लगबग यहां पे 3% से जादा की तेजी है, और ABFRL के साथ सा TCNS Clothing, यहां पे भी 10% की तेजी हम आते वे देख रहे हैं, Schneider Electric यह भी एक काउंटर है, जहां पे 5% की तेजी जो है बरकरार है, Symphony जहां पे हम AC से related themes की जिकर कर रहे थे, चर्चा कर रहे थे, Symphony में लगबग 6% का उचाल देखने को मिल रहा है, और साथ ही NBCC है, जहां पे 5% का उचाल देख रहे हैं फिलहाल, कई सारे काउंटर हैं, जैसे के Financial Space में से इजिलवाइस, Financials में भी 1% की तेजी है, यहां पे भी आप रखिये नजर पर कुछ गिरने वाले स्टॉक्स पे भी नजर डालें, तो यहां पे इंडिया माट अज थोड़े से प्रेशर में जरूर है, यहां पे लगभख 4% की गिरावट है, वेल्स्पन इंडिया में 2% की कमजोरी है, जैम फाइनाशल अज फिर से पॉने 2% गिरतावा नजर आया है, और उनो मिन्दा को लेकर एग नेगिटिव खबर भी थी, हॉन्डा से रेलेटेड जो है, उन्होंने कुछ प्रोड़क्स को रीकॉल किया, जिसमें उनो मिन्दा के अकाउंट्स पे भी एक असर पड़ेगा, जिसके चलते यहां पे भी हम लगभख 2% की गिरावट देख रहे हैं, कुछ और काउंटर्स में आपको बताऊं, तो सामी होटेल्स यहां पे भी आज गिरावट देखने को मिल रही है, 3% की यहां पे कमजोरी है, पर मोटा मोटी देखे तो कई सारे काउंटर्स हैं, जिनमें अच्छा आक्शन देखने को मिल रहा है, पर आदेति बिल्ला ग्रूप ऑफ स्टॉक्स जो हैं, इसको काफी अच्छी तरीके से लीच कर रहे हैं, अभिशेक. पर आदेति बिल्ला ग्रूप के तमाम स्टॉक्स आज बजिंग हैं, हरे निशान वाले और साथे साथ सो शियर कमजूरी वाले हैं, तो जो एडवांस डिकलान का जो रेशियो हैं, वो तीजी के खिलाडियों के पक्ष में हैं, तो इससे आप अपना ज़रा कॉन्विडेंस बढ़ा के रखिए बाजार में. चलिए अब ये समझ लेते हैं कि आपके लिए शुरुवाती ट्रीड में कहाँ पर कमाई के मौके बन रहे हैं, और लेकर आएंगे ओपनी ट्रीड्स. तो अपनी ट्रीड की शुरुवात हम चंदन जी आपसे करेंगे बताईए आपके आपका कौन सा शेयर या फिर कौन से शेयर हैं जहां पर आपकी नजर गई है? बिल्कुल पहला तो वोल्टास है हमारे नजर पे और इसे स्टोक को अलड़ी हम दो दिन से तीन दिन से फोकस पे है, वोल्टास पे खरिदारी की सला रहेगी, अलाकि जो मैंने लेवल दिये थे वो 1190 है, बट जिस आप से ओपनिंग हुई है, लेवल उपर की तरफ रखने पड़ेंगे, वोल्टास के लिए रिवाइज सपोर्ट रहेगा 1150 के लिए, और अपसाइड में कहीने की 1220 तक के टागेट यहां पर बनने चाहिए, तो पहला ट्रेंड यहां पर पॉजिटिव है, लगातार 6-7 दिनों से हाइट उप साइब ओटम को फोर्मेशन बन रहे है, तो यहां पर लगबग 2390 के सपोर्ट से खरेदारी के सला रहेगी 2550 के टागेट के लिए, ठीक है, 2550 का टारगेट है, गोदरिज प्रॉप्रिज के लिए औ तो अब इन स्टॉक्स में तीजी आए जाएगी और आप आज साड़े बारा बजे, बारा बजे के 27 मिनट पर, in fact, हमारा खास चो देखना बिल्कुल मत भूलिएगा, आपके हम और इस शौपिंग लिस्ट को लंबी कर देंगे, जहां पर हम बताएंगे आपको गर्मी के पूल्ड स्टॉक्स, ठीके, आगे बढ़ते हैं, वैशाली जी, आपके लिस्ट में कौन से शियर है, आपने क्या स्पॉट किया ओपनी ट्रीड के लिए, ठीके, वैशाली से संपर्क नहीं हो पा रहा है, कपिल, आप से जाना चाहेंगे, बताइए, आपकी नेजर कहां पर रहा है, अच्छा सा लॉंड मुइंग अर्वरेस बनाया हुआ है, और ब्रेक आउट का फॉल उप साइने में देखनी मिल रहा है, तो 460 के लेवल पे ये स्टॉप करो बाय बनता है, और उपर में इसके अपसाइट पोटेंशिल कहाना कहां पे 490 तकी हो सकती है, और नीच में 4% उपर है, फिर भी conviction है, कि अभी ये शेर और चलेगा, 490 टार्गिट, 450 का स्टॉप लॉस, कुश, आपके डायर पर को सा शेर आए है, कहां पर आपकी नजर गई है बाजार में? अपशिक, यहां पे श्रीराम पिस्टन्स पे मेरी नजर है, एक पॉजिटिव पाइस के साथ कंसॉलिडेशन है, पिछले तीन से चार सेशन का, आज एक अपमूव यहां पे हमें देखने मिल रहा है, तो मेरे सब सेहां पे 1950 के आज पास एक अच्छा सपोर्ट है, तो उसक श्रीराम पिस्टन्स, 2000 रुपे की स्तर को पार करके यह कारबार कर रहा है, लेकिन अभी और चलेगा, आपके लिए यहां से 100 रुपे के आजए सपास की गुंजाईश है, सबा 2% उपर फिलाल यह श्रीर है, श्रीराम पिस्टन्स का, पचास रुपे करिब खरीब उपर, क यहां पब ओपनिंग के साथ अच्छा का सा ट्रीड कर रहा है, तो कहीना कहीं लग रहा है कि पावर सेक्टर में और ज्यादा कंटिन्यूर्स रह सकता है, यहां पर उपसाइट, तो टाटा पावर हमारा पहला पिक रहेगा, टाटा पावर में अल्यटी रेक्टेंगल ते यहां पर गुटव में अच्छा लगरा है, यहां पर देखो कि तो कहीना कहीं कल एक बारीक इनिटिक्टिक्स पैटर्ण बंडी थी, लेकिन कोईग फॉल्लॉप शालिंग नहीं नहीं है, और आज जो ओपन लोडी सेब है तो कहीना कहीं chances है कि यहाँ पे जो असिंदिन ट्राइंगल पैटर्न ब्रेक आउट हमें दो दिन पहले देखा था उसका फॉल उप बाइंग आ सकता है तो दूसरा जो ट्रेडर में अच्छा लग रहा है या तो स्टॉक अच्छा लग रहा है वो जेस्ट ब्लू एनर्जी है तो टाटा पावर और जेस्ट ब्लू एनर्जी इन स्टॉक्स को भी आप गर्मियों से लिंक कर लीजिए आज सुब हमारे इलिटरिन चीफ निकुज डार्मिया से वाचीत हो रही थी उन्होंने भी कहा था कि पावर स्टॉक्स पूरे के पूरे फ्लेवर में रहेंगी तो क किरन की रडार पर टाटा पावर और जेस्ट ब्लू इनर्जी अब इशेक आज हम देख रहे हैं कि देखिए खबर का इंपक्ट भी है कि मदुरा फैशन का इमर्जर करने जा रही है कहने कि वैल्ली ऑन लॉकिंग की कोशिश है बिजनस को स्ट्रीम लाइन करने जा रही और दो सो रुपे के आज पास काफी समय बिताया था और आज हम देखने की एक बड़ी तेजी ग्यारा बारा परसंट उपर ये शेयर कारोबार कर रहा है कल भी हमने तेजी देखिए थिकले आज की तेजी काफी जादा है एबी फैशन किसी के पास अगर है तो और बड़े टारगेट के लिए इसमें बनाके रखें पोजिशन आपकी सला क्या होगी डेफिनेटली वन किन होल दा स्टॉक और अगर नीचे आता है तो डेफिनेटली ये स्टॉक लेना भी चाहिए रीजन यह है कि अगर आप देखेंगे राइट नाओ बिकॉस अफ दा इन्वेस्मे अगर आप देखेंगे राइट नाओ ट्रेंट इसमें लोगों का व्यू यह है कि राइट अगर यह व्यू किया है राइट नाओ अपनी ने प्रॉटिबिलेटी को देख टेक यह और मैंको लगता है मदूरा अगर बिक गेम चेंजर पर देखेंग फर्वर्वर्वर्ट ठीक है डन अब जरह आ जाते हैं वाकिस में वापस माकिट पे अब आप देखेंगे ना HDFC बैंक और रिलाइंस इंडस्ट्री दोनों हरे निशान में आगए हैं आपको मैंने शुरुआत में इसलिए नोटिस कर रहा था ता कि आप नोट करो एक बार इन बड़े शेयर्स को दोनों के दोनों शेयर्स हरे निशान में आगए हैं बाजार ने अपनी गिरावट को ठोड़ा और कम कर दिया है ये धिए दोनों HDFC बैंक भी आगया हरे निशान में रिलाइंस भी आपको दो मेरको मेजर शेयर्स चाहिए हैं तोनों आ चुके हैं और निफ्टी के अंदर स पहले हरे निशान में आ जाए और निफ्टी से भी तो यह आज आज आपको रिकवर करते हुए दिख रहा है और मेरा पहला टार्गेट 47.800 तक का होगा इसके अंदर आगे बढ़े यह तो इंडाइसिस की बात थी एक शेयर में आपको नोटिस करवार था वो है टाटा कैमिकल इसको भी आप गर जड़ा देख लें एक शेयर में आपको और नोटिस करायता हूँ जी एंटर्टेन्मेंट 140 रुपे का यह हलकी सी बड़त के साथ ट्रेड कर रहा है अदाने ग्रूप के शेयर में से कोई भी ऐसा शेयर नहीं है जो लाल निशान में है को आप कोई भी शे दिख रहे हैं नहीं मार्केट के अंदर है इंडिया विक्स भी बारे पे चल रहा है एक बार जरा एडवांस डिक्लाइन वाले शेयर भी दिखा दो जिसमें एफंडो के शेयर होते हैं उसमें भी आपको दिख जाएगा 100 शेयर अभी बढ़कर कामकाच कर रहे होंगे और 70 इसमें नुकसान होगा रिस्क रोड उतना बहतर तो नहीं बट फिर भी बुल्स के भी फेवर में ही है यह आप अडवांस डिक्लाइन देख पारें 102 शेयर आपको दिख रहे हैं यह सो और कुछ हट तक कवरिंग के हैं दो शेयर आपको मिल गए तो 102 शेयर आपको अडवां 500 के पर बैंक निफ्टी को बहुत देर तक टिकना होगा कवरिंग करानी होगी और इसमें हच्टी एफसी का रोल भी चाहिए हमको आज आते हैं स्टॉक स्पे स्पेसिफिक स्टॉक स्पे कुश एक दो शेयर आप चेक करना मैं डेरिवेटिव के ट्रेड ही ले रहा हूं बी एल जड़ा चेक करना विशाली का सुभे की कॉल थी और कितना चल सकता यह बी एल पर देखे यह जो जहां फॉल शुरू हुई थी और मोस्त आप देखे तो उन लेवल के करीब वेनों बिलकुल आ चुका है अब यहां पे 220 का जो एक स्टर है यहां पे हमें कॉल में यहां यहां पर 220 रहेगा बाट वांस अट इस टेकन आउट इस शॉट कवरिंग आ सकती है इस टॉक में और 235 तक के लेवल भी इस टॉक दिखा सकता है तो ओवरल सेट अप यहां पर पॉजिटिव है 220 के आसपास एक हॉल्ट हो सकता है बाट इंस टेकन और 235 इस नेक्स ल बोलोवर के साथ भी अच्छा होके आया है कल भी अच्छा चल रहा था और दूसरा शिर है विदानता इसमें बिल्ट अप उतना स्टॉंग नहीं हुआ है बट प्राइज एक्शन आगया है सर विदानता और हेवल्स दोनों चेक कर लो सर पहले मैं हेवल्स की बात करूँ त हमने यहां पर आज टोपिक में वोल्ट टास को रिकमेंट भी किया है एक मेजर ब्रिक आउट यहां पर आ रहा है आप समझ रख सकते हो कि कहीने की फोकस है वो हीट पे गर्मी पे है और मोसम के हिसाब से यहां पर इन सब सेक्टर में मुवमेंट आना चाहिए तो है वेल्स बिल्कुल खरीदारे की सला है चैसाथ परसिंट का ओपन इंटरस होलेड़ी यहां पे डो चुका है तो पंद्रा सो के पंद्रा सो पंद्रा के सपोर्ट से खरीदारे की सला रखेंगे ओपर मेकेनी की 1620 तक की लेवल बनने चाहिए अब हम वेदानता की बात करें तो OI एक 285 के सपोर्ट से खरीदे 305 के टागेट के लिए ठीक है मैं कुछ-कुछ ऐसे स्टॉक्स भी पता कर लेता हूँ जहां पर कैश के स्टॉक्स है और वहां पर इस समय का मोमेंटम क्या के नामसे एक जुड़ी होई कंपनी होगी स्क्रीन पर अगर आई-ार-ब इन्फरा साधह-थीन परसंट अभी उपर आ गया है एक बार को कपिल आप इसको चेक करेंगे IRB को को ट्रेड बनता है तो जड़ा बताइए फिर और शेर पता करता हूँ IRB का स्ट्रिक्चर काफी अच्छा बना हुआ है 72 से लेके 50 तक का एक करेक्शन आया था और वो करेक्शन आपका खानगा पर लॉंटर मुविंग अवरेज के यहां पर थम गया है बेस बनाने के बात में एक फ्लैट ब्रेकाउट के एक कंटिविशन साइन दिखने मिल रही है जो शॉटर मुविंग अवरेज है उसका भी कर्वेचर अपर शूपिं हो गया है तक्रीबं 68-69 के यहां पर तो वहां तक यह अपसाइट पॉटेंशन इन अ शॉटर्म में आ सकती है एक शेर आपको हमने कल और नोटिस करवाय था उस शेर का नाम था एक्षन कंस्ट्रक्शन के आम से आपको ध्यान होगा कल अगर कोई पैनल में होगा तो उसको तो अच्छे से यादी होगा कि यह के बारे में जिकर भी कर रहे थे एक बार आपके रिकमेंडेशन चाहिए कुछ ज़रा आप इसको चेक कीज़ेगा एस एक्षिन कंस्ट्रक्शन पांच पसंट आज फिर से उपर है इंसिडेंटली यह स्टॉक आपने मुझसे ही पूछा ता कल और हमने यह कहा ता कि बिल्कुल इसमें बने रहें पूजिशनली यहां पर अठासो तक के जो लेवल्स हैं यह अगर आप देखें तो जो कल का मूव था और जो आज का फॉलो थू है यह उस टार्गेट के करीब स्टॉक को अलड़ी लेके जा रहा है तो दोनों के लिए यहां पर यहां पर ॐइं करने की यह बने रहेने की सला रहेगी एक जिनके पास ओलरेडी हो अब अब अपना जो ट्रे लिंग करना चाहते हूं वो भी सोलासो के स्टॉप ल cath थक थक के टारगेट के यहां पर इनिशेट कर सकते हैं स्टोक में पॉजिटिव बाइस के साथ जो कंसॉलिडेशन चल रहा था उसका कल बहुत ही स्ट्रॉंग वॉल्यूम बाक्ट बेकाउट आया है और वरी कंस्ट्रॉक्टिवली स्ट्रॉंग आज भी फॉलो थू होते हुए देख रहे हैं तो एस में फ्रेश पॉजिशन भी ले सकते हैं और इनके एक्जिस्टिंग पॉजिशन हो बिल्कुल बने रहे हैं में फिल्हाल बने रहनी की सलाह मिल रही है इस बीच कुछ और काउंटर पे नजर आले और अविशिक एकबर क्योंकि पूरी समर रिलेटेड थीम आज मार्केट का फ्लेवर है कुछ तरीके पे आपका क्या नजरिया है क्योंकि कुछ तिनों पहले जहां तक मुझे याद है जेपी मौगन की एक रिपोर्ट आई थी जहां पे उनका एक कहना था कि जिस तरीके की भीशन गर्मी देखने को मिल सकती है वे इस इस थीम को नजर में रखते हुए जितनी भ पर जिस तरीके का थोड़ा सा वालटाइल काउंटर है क्या इन स्तरों पे आपको लगता है किसी को अगर एक्सपोजर लेना हो तो यह सही मौका है एंट्री का यह क्यातर थीम वह यह भी रैट नहीं की इनका जो सूलर इव डिरिवेल का है राइन राइन आउ, ग्तलिंग ते इस नहीं आप इसमें जो तीम है वो भी राइट नाओ कि इनका जो solar EV variable का है right now they are planning to get into those segments also और EV side में how big they can do it, वो एक important करेगा company के लिए because this is, जब से कमदी ने last, पिछले साल, पिछले दूस अब अपना investment बताया था कि they are more serious in those things, उसके बाद हमने stocks, जो stock 130-140 रुपय के आस-पास था has moved up to these levels right now, तो आप sentimentally हो सकता है कि there will be some positives but I think incremental optics may not be that great because just because of the battery segment because ये जो segment है वहाँ पे unorganized players काफी जाना करीने जाते है जो आप battery segment और वहाँ पे brand loyalty is not something which is there right now I think I would, अगर में को excite लेना ही है, मैं 200 नीचे के level पर as a automotive play or as a EV play I'll be more interested in buying excite ठीक है, बहुत बाद शुक्रिया अपना take देने के लिए excite पर इसी के साथ आपका बहुत बाद शुक्रिया भी करना चाहेंगे आज हमार साथ शो में जुड़ने के लिए और तमाम stocks and sectors पर अपना नजरिया देने के लिए पर आगे बड़े एक बार कुष आप से क्योंकि कल अगर मैं देखों तो काफी टाइट रेंज में ये काउंटर जो है ट्रेट कर रहा था अपने आपको लगभग बहुत चोटे दाइरे में इसने कारोबार किया साथ ही जब तीन सो के ऊपर निकला कही ना कहीं सस्टें कर रहा है तेक्निकल फ्रंट पे कैसे देख इतनी स्ट्रॉंग नहीं रही है कि ऐसे लगे कि इनो डिस आउट अफ दे वुड्स लेकर अच्छे बात यह है कि आज अपने 20-day moving average को क्रॉस किया है और उसी के ऊपर सस्टेंग करने की कोशिश भी कर रहा है तो मेरे साब से यहां पर अगर पर कन्फरमेशन के साथ पुरा structure है यह complete हो जाएगा फिर यहां से जो targets निकल के आएंगे 323 and then 330 के निकल के आएंगे तो आप उन targets के लिए फिर एक long position ले सकते हैं जो इसका support zone है यह 305 के आजपर काफी firmly placed है तो aggressive traders हो तो यहां पर बिलकुल entry कर सकते हैं बट पोड़ा confirmation चाहें तो एक दिन का wait करें 312 के ऊपर closing हो तो यहां पर confirmation होगा कि आप यहां से long position बना सकते हैं 12 अस्तर आप जरूर ध्यान में रखे अगर इसके ऊपर closing आती है तब आपको यहां पर trade लेना है और excite को लेकर यह नजरिया एक दिन का वक्त आप इस counter को और दीजे पर इस बीच फिर से हम देखें तो जित कि देखें रियाल्टी इंडेक्स डेज हाई पर आता वा दिख रहा है साथ ही कल हमने देखा था तावर दोड़ आक्शन था इस अभी रियाल्टी काउंटर्स में गोद्रेश प्रॉपर्टी आपको कैसा लग रहा है जी अलड़ी जो आज के दो पिक थे उसमें मैंने वोल प्रॉपर्टी इस पे चंदन की कॉल आई वी थी और पच्छिस सो पचास की तागेट्स जो है कुलते वे नजर आ रहे हैं साथ ही आप स्टॉप लॉज भी बनाए रखें एक और काउंटर जो की आज थोड़ा सा रीबाउं दिखा रहा है वो है आयो सी एक पर किरन आप इ कैसा देख रहा है यह काउंटर चार्च पे क्योंकि पिछले दो दिनों से गिरावट का शिकार जरूर हो रहा था कुछ न्यूस फ्लो भी था बट जिस तरीके से रैली हम पूरे PSU पैक में देख रहे हैं क्या आयो सी में कोई ट्रेड बनता है बिल्कुल बट यहां पर मैं टार्गेट्स थोड़े से क्लोज के रखूंगा 175 और 178 के जो दो लेवल्स हैं इन टार्गेट्स के लिए यहां पर अगर आप चाहें तो इन एक लॉंग पोजिशन कंसेडर कर सकते हैं 169 के आसपास इसके जो कुछ आवरेजी से हैं यह कंवर 175, 178 के लेवल्स के लिए 169 के स्टॉप लॉस के साथ कोई चाहें तो नियर टर्म बेट आई ओसी में कंसेडर कर सकते हैं बजार में जो एक लवल की तेजी आई है ना वो तो आही चुके लेकिन उसके बात चलने के लिए लीडर्स की जरुरत होती है तो दो बड़े लीडर्स में आपको सुबही नोटिस करवाये थे और वो थे रिलाइंस और HDFC बैंक आपा है HDFC बैंक को देखे सवा परसंट परसंट और ऐसा नहीं है कि आपको यह ऐसे चूट गया गैप के साथ खुला पता नहीं था यह चलने वाला है यह सब कुछ आपको पता था बजार खुलने से ठीक पहले हमने आपको पता है कि HDFC बैंक जनित रैली बैंक निफ्टी के अंदर आ सकती है और कोई बड़ी बात आपकेट के डाटा को थेंक्यू कीजिए क्योंकि वह काफी अच्छे से बन रहा है प्रोपेल हो रहा है और दिख भी रहा है कई बार क्या होता है कि फॉल्स ब्रेक आउट फॉल्स चीज़े सामने आती है लेकिन अभी ऐसा नहीं है अब आप देखते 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 दिखा हुए एक बार मैं आपको इंपॉटन चीज और बताता हूँ वह अभी भी हरे निशान में नहीं हाया सारे इंडाइसिस उपर हैं लेकिन बैंक निफ्टी का फ्यूचर अभी भी हरे निशान में नहीं है अभी भी आपको लाल निशान में देखेगा निफ्टी का फ मैंने काफी बढ़िया से है वोल्टाज उसका बेस्ट एक्जामपल है बील है उसकंदरा का थोड़ा बहुत आप पर रियल स्टेट जोड़ें ऐसे शिष्टी भी आपको बता भी रही थी उसमें गोद्रिश प्रोपर्टीज को भी जोड़ेगा और कली आपको पता नहीं चंदन सर से एक दोशियर जरह पता करते हैं चंदन सर एचडी एफसी बैंक पर कॉन्फिडेंस अपना हाई रखें क्योंकि यही बेडा पार करवाएगा बैंक निफ्टी का बिल्कुल आप रहा है एचडी एफसी बैंक पर कॉन्फिडेंस है और जिस आप से मुल्टिपल बोटम्स बनके ब्रेकाउट दियें इसी पर बरुसा है और पंदरा सो एक इमिडेट लेवल है और आप देखो कि पंदरा सो की कोल में अन्वार्णिंग होना स्टार्ट हुई है तो कहिने कि अब जो अपसाइड लेवल है वो पंदरा सो चालिस की तरह बन रहे है पोजिश सासों पर आ चुके हैं यह आप देख पा रहे हैं और इस सुबह हमने आपको बहुत कॉन्फिडेंटली सारी चीजे सब कुछ क्लियर करके बताया था ऐसा नहीं कि बजार हम से चल रहा है बजार डाटा से चल रहा है बस उसको फाइन ट्यून करना है इंडिया विक्स एक ब पर चुका है एक और शेयर भी लिस्ट में आया है विदानता डिसकेशन हो गया है सी यू बी सिटी यूनियन बैंक एक बार कपिल इस पर आपके रिकमेंडेशन सी यू बी इस शेयर को जड़ा चेक करना जी फ्यूबी बिसिकली काफी टैंसे कर अदर पॉपम स्रॉप रहा हुआ है मुंतली जापर में देख रहा हुआ हो तो सर्दी सारी कि सारी मुविंगेश काफी फ्लाइच है लिगि जो 124 के इसके जो पहले की लेवल हुआ कर तो यहां से एक और अमें अप्टिक दिखने म लेकिन बेरी शॉट टर्म के आपर इंट्राइट के परस्पेक्टिव से में दिखता हूं तो 146 के अपसाइट मोटर तक यह मुव आ सकता है स्यूबी इतना ज्यादा तेज या कि स्ट्रक्टर पॉजिव नहीं है तो इसको मैं इंट्राइट के लिए 146 147 के टागेट के ल यह टूविलर का सेग्मेंट है लेकिन इससे पहले बेज बनाने का काम किया था मारूती ने आपको ध्यान है मारूती के नाकेवल चला था बहुत ही बढ़िया तरीके से चलके इसने अपने आपको 12500 रख लेए इसका मन्तली चार दिखाओ मारूती का तब आपको पता लग लेते हैं और क्या किया रहे था इस पर अब इन्या फैनेशल यह राया है क्या आपके प्लान है इवी सब को लेकर मतलब क्या आप करने वाले है इस साल में देखें यह जो जो माली साल अभी गुजरा तेश चौबिस का वो काफी इंडस्ट्री के लिए काफी बहतरीन था क् इसकी कुल मिलाक एक 42 लाख 30,000 गाडिया फरोगत हुई और अगर आप उसको गुजश्टा साल माली साल से यह निवाई से इसके माली साल से अगर उसकी मुआजना करें तो करीब 9 पीसद की इसमें इजाफा हुआ था और आगे जो आपने फर्माया कि अगले साल जो हमारा जो इमकान ऐसा है हमारी पेशगोई यह है कि सिंगल डिजिट की जो उसमें ग्रोथ होगी और हमें उमीद है कि यह जो जो मुस्बत रिजहान जो हमने देखने को मिले हैं गुजश्टा दो तीन साल में वो आगे भी बर करार रहेगा हम स्यूवी के छेतर में भी काफी कोश कर रहे हैं और हमारी कोशिच यह है कि अगले साल भी मारती सुजुकी की जो शरह नमू है जो ग्रोथ रेट है वो इंडस्ट्री के मुखाबले जादा रहे है एक क्वेशन ऑन हाइब्रिट से वही किल पे सरकार टेक्स कम करना चाहती है आप क्या हाइब्रिट के प्रड़क कि अगर उसमें ड्यूटी कम होती है तो जाहिर सी बात है कि उसमें जो फरोगत है वो भी बढ़ेगी लेकिन अभी हमारे पास उसकी इतला नहीं है कोई हत्मी तोर पे तो इसलिए उस पे कोछ पेशगोई करना थोड़ा मुश्किल है लेकिन हाँ अगर उसकी जो डिमांड ह अगर वो बढ़ती है उसमें जाफा होता है तो यकीनान हम अपने प्रोडक्शन को में भी जाफा करेंगे है अभी एग्जेकुटिव कमिट्टी के मिंबर है शशांक शिवास्तो और उनको आप सुन रहे थे उनका यह कहना है कि कमिट्टी प्राइसे जो हैं स्टेडी हैं लेकिन जो प्राइस हाइक होगा वो आखरी विकल्फ होगा कमपनी की तरफ से हलाकि मैं देखा था कि जनवरी में करीपर दो पस्टेट के आसपास का प्राइस हाइक मारूती नहीं लिया था लेकिन एक और चीज़ उन्होंने कही कि जिमनी के सेल्स हलाकि उतनी अच्छी न हम देख रहे हैं लेकिन बाजार की बात करी फिर से थोड़ी से हम देख रहे हैं कि एक रिकवरी अटेम्ट हुई थी बढ़िया वाली लेकिन निफ्टी आ गया है लाल लिशान में बाईजार चार सो पचास के आसपास है और निफ्टी बैंक में भी जो तीजी करीब- रिचे आईसीएसीए बैंक वहां से थोड़ा थोड़ा दिक्षते हम देख रहे हैं बाजार की लिए ठेकिन एक ज़रा व्यू चाहिए आपसे चंदन जी आईसीएसीए बैंक क्या यह वाला शेयर आपको लग रहा है क्या करना चाहिए इसीएसीए बैंक में? शेयर इमेडिएट सपोर्ट का काम करेगा इस़ लेवल पे आते है तो आप इसे so 20гор optimist तक के डागेट के लिए खरदारी की सला रखेंगे ठीक है, ग्यारा सो बीस के आसपास खरदारी की सला है ICC बैंक में, यूफलेक्स पर आप से राय जानना चाहेंगे एक अपिल, रश्या में उन्होंने एक्सपैंशन किया है, आपको बता दें कि रश्या हो गया या फिर हंगरी, कुछ हो और मार्किट में, पांच साल पहले उ और आज हम 6% के आसपास की बढ़ियां तेजी देख रहे हैं, यूफलेक्स के शेयर में 450 रुपे का भाव है, यूफलेक्स में क्या करना है, क्या आपको लगता है कि ये तेजी और बढ़ेगी यहां से? तो वहां पर थोड़े से अमें बिक्वाले भी देखने बिल रहे हैं, ये लॉंटर मूविंग एरज के रेशिंग भी देखने बिल रहे हैं, तो मैं यहां पर इसके मोमिंटम चैस नहीं करूंगा, क्योंकि रेंज माउंड है, और रेंज माउंड में जब ही कोई ये व्यू, लेकिन आज हमारे जो बाकी एक्सपोर्ट से उनके रडायर पर जो शेयर थे, वैशाली जी ने बीयल दिया था बाजार खुलने से पहले, वहां पर चार परसंट की तीजी है, वोल्टास का शेयर सुझाया था, चंदज जी ने वहां पर हम देखने की करिब-कर पॉने 5% के आस पास की तीजी है, तो मुमिंटम है और अगर आप एटिना सुधिश आपने बाज़ार खुलने से पहले ही देखा होगा, अगर आप रोज देखते हैं, तो ये इस तरह की कॉल्स आपको रोज मिलती हैं, ये आप जान लीजिए, लेकिन आपके लिए मौके क कहाँ पर बन रहे हैं, कहाँ पर कमाई होगी, अब ये जानेंगे और लेकर आएंगे, आप्शिन्स के चैंपियन फाइपैसा.com के रुचित जैन हमारे साथ हैं, आप्शिन्स का एक बहतरीन ट्रेड बताने के लिए, रुचित जी गूड मौनिंग बताईए, क्या ट्रेड करना है, कैसे बनेंगे पैसे बाजार में अभी जी, वेरी गूड मौनिंग अभिशेक जी, वेल आज के ऑप्शन सेग्मेन में मेरा ध्यान जादा OMC's पर है, आप देखेंगे तो HPCL, BPCL, IOC, तीनों ही स्टॉक्स में मोमेंटम काफी स्टॉक नजर आ रहा है, BPCL पे बुल कॉल स्प्रेड की स्टैटेजी आज करने की सला क्योंकि अगर आप डेरिटीज के डेटा देखेंगे तो लगबग 4% का ओपन इंटर बिल्ट अप हुआ है, तो लॉंग फॉर्मेशन में वहां पर हो रहे है, इवन उप्शन में 620, 630 के कॉल आप्शन में बाइंग हो रही है, तो यहां पर में 620 का कॉल आप्शन खरीद को सामने 18,000 का प्रॉपिट 1-2 का रिस्क रवर्ड रिश्यो यहां पर बैटना है, ठीक है, बोल कॉल स्प्रेड यानि कि नजदीक वाली आपको कॉल खरीदनी है, एड़ दमनी 620 के आसपास की, एक ग्यार रुपए के बहाँ पर, और उपर वाली कॉल बेच रही है, आपक केर कारुबार कर रहा है, निफ्टी का ये टॉप गेनर भी है, और बावजूद इस फैक्ट के कि आप देखिए कि कुरूड के प्राइसे में थोड़ा से अबाल देखा है, 87 डॉलर के आसपास कुरूड कारुड कारुबार कर रहा है, जिस तरह से सीरिया में इरान के वाले इसके एफनों में ट्रेट करते हैं, इसके चलती ये नुकसान होता हुआ दिखता है, लेकिन चरिया आगे बढ़ेंगे, रुची जी बहुत शुक्रिया आज आपका समय देने के लिए और ये बेहतरीन स्ट्रेजी हमारे दर्शकों को सुझाने के लिए, लेकिन कुछ और स इसके पैटर्ण चेकर के बताईए कैसे दिख रहा है आपको, बिल्कुल डेटा पैटर्ण को क्लोजनी में ट्रिक करता हूँ और बाजार में स्टोग स्पसिफिक काफी अच्छा मुमेंट बन रहा है, दो तिन को अलम ने आप सजेस्ट की तरिसकी मुल्दास, इसकी मुल् बन रहा है, तो सपोर्ट उपर की तरब सिफ्ट होने चाहिए, इमिडियेट सपोर्ट रहेगा, आपका लगबाग 2700 के असपास, उपर में जो अपसाइड है वो 2850-2300 तक बनने चाहिए, थोड़ा वोले टैल है, बट और रोल सेटप अच्छा है, अपसाइड के मुमें आ पर बन सकते हैं, ठीक है, डेटा पैटर्न में यहां से और तीजी बन सकती है, एक शियर जिस पर आप से कपिलर आए जाना चाहेंगी, वो है IRB इंफ्रा का, 45% के आसपास की तीजी है, 64-55 रुपे का भाव है, यहां से आपको कैसा दिख रहा है शियर यह, क्या फ्रिश में देखने मिल रहा है, और जो भी इसके प्रिविए साइस थे, तो वहां पर मैं एक प्रेड लाइंग पॉलिंटर लेंग रॉब ही करता हूं, तो आज एक का ऑन दे एज उप रिकॉर्ट पी चल रहा है, स्ट्रक्चर का पी अच्छा है, जभी पी करेशन है था, एक करता पॉप हाने की जरूरत है, ए टी नाव स्वदेश एंशुनस महाकुम के जरिये प्रियास कर रहा है, इंशुनसमहत्व शभी को चानना, समझना जरूरी है, ईक्टी नाव स्वदेश को एंशुनस महाकुम के लिए अगाए, यह बहुत कुशी मुल रही है मुझे यह देश में इंशुरेंस का अवेर्नेस बढ़ाना बहुत ज़रूरी है एक पुरा दिन का एक समेलन और महाकुम के नाम पर जहां पर जहां पर आपको शुबकामने देते हुए टाइम भी आप नोट के लिजेगा शनीवार को 6 अपराइल सुबेद 10 बजे से लगातार आप इसक कवरिस देखेंगे महाकुम की 5-6 गंटे लगाता है हम आपको बीमा से जुड़े जितने भी एंगल्स हो सकते हैं उन सब पर आपके सामने इंफरमेशन रखने की कोशिश करेंगे खैर आज एक और बारी बात ठीक होई कि आज निफ्टी हो सकता आपको लाल निशान में दे काफी हेल्प कर रहा है जिसका हमको यकीन भी था कि ये करेगा एक दो शेयर जरह मेरे पास और भी है मैं जरह चेक कर वालेता हूं सर से कि यहां पे कुछ ममेंटम बनता है कि नहीं एक भार जरह दिखाएउऌ पर आइंड़्स्ट्री इंड़्ट इस पर था है उसी के बारे में stopless target दे दू फिर आप देखें दोनों इस टोक अच्छे बड़ only problem यह है कि लगातार 80 दिनों से चले है तो अब उपर में थोड़ा सा momentum यहां पर आटक सकता है तो इसके लिए में PI industry पर focus करूंगा with the view की volatility कम है यहां पर so PI industry पर ध्यान रखे 3870 का support है उपर में 4200 के swing को play करने के लिए फिर एक question और भी है मेरा यह ज़रा Tata chemicals चेक करना सर सिरीस के शुरुआत में से चलाया मैं इसको तीसरी चौती बार ले रहा हूं पिछले दो-चार दिन में वजह मेरे को इसका एक base काफी पसंद आया और मेरे को लग रहा है कि शेयर शूट करेगा और बढ़िया से momentum दिखाएगा 1100 का हो चुका है सर 108090 के आसपा सरी काफी देखी है यूपील है नीचे के लिवल पर base बना रहा है तो aggressive stance नहीं है बढ़ यह रेडार पर है हमारे क्योंकि चार दिनों से conservative range बन रहा है यहां पर तो यहां तो conditional trade कर ले यहां पर 1110 के उपर निकले तो पका buy करे 1080 के stop loss और उस condition में 4-5% की rally होगी तो मेरी तरफ से conditional trade है 1110 के उपर buy के लिए done फिर लगे हाँ सर सर एसर एफ के बारे में बताई तो जब आप इस sector के बारे में बताई रहे हो एसर एफ का जिकर आपने छेड़ी दिया तो तो यहां पेखरेदारी के सला बन सकती है 2490 का support है उपर में 2780 के टागेट के लिए ठीक है done कुछ जड़ा एक आप जड़ा शेयर चेक करना CUB City Union Bank मैंने अभी कपिल से पहले पता कहता है वह आपको बता रहे तो 2% से जड़ा का momentum आ चुका है उस शेयर के अंदर भी अब मैं जड़ा है week counters भी पता करता हूँ एक बार जाना ओक ठीक तो एक कपिल ही रखें सामने कपिल कोई लेका आना और एक बार जाना advance decline भी दिखाना आफेंड हो वाली वह थोड़ी से disturb हुई है हाँ यह पहला ऐसा मौका मिल रहा सुबह से में को अब तक का जब advance decline का थोड़ सा ratio disturb हो गया यह आप देख रहे हैं 102 शेयर पहले advances में थे और छेतर नीचे थे अब 102 declines में हो गया और छेतर उपर रहे गए तो यह थोड़ सा disturbing factor है बस यही एक point है जो मिले को अभी तक notice कर रहा है as such मिले को कोई problem तो दिखने ही रही है अभी तक तो market में नी लिख रही है हाँ बैंक निफ्टी गंडर थोड़ा बहुत अभी हर निशान में है लेकिन यह भी अपना धिरी धिरे करके momentum को lose islay कर रहा है क्योंकि ratio market की थोड़ी लूपिन का इब चेक करेंगे लूपिन को कपिल अभी अभी अच्छी मोटम दी हुए है लिकिन जो मंतली रेशिंस थे 1740 के वहां से हमें पिछले दो से तीन मेने से स्टॉक प्राइस वहां पर अटक रहा है वहां पर फॉलॉप साइन हमें नहीं देखने मिल रही है और इ विलहालगा उसका रूख है वो कुछ अगर निचे की और है तो 1603 के यहां पर चल रहा है ओरल स्रक्चर तो साइज बिश्यू पॉजिटिव में है लेकिन शॉट टम से पर्स लिहां से में दिखता हूं तो थोड़ा सा और इसमें हो सकता है फंद्रा सो साथ तक के अरौंग ठीक है तो लूपन यहां पर थोड़ी सी गिरावट का शिकार जरूर हो रहा है अन्य फामा काउंटस पे भी हमारी नजर रही कि पर इस बीच जितने ओंसी है उनमें एक अच्छा रानाप या फेर रीबाउंट कहें क्योंकि हमने कुछ समय पहले ही आयो सी पे कुश से कॉल रहे आयो सी पे और साथ ही आयो सी के अलावा बीपी सी एल एच्पी सी एल क्या यहां पे भी आपकी नजर और क्या कोई ट्रेड यहां पर बनेगा कोई लॉंग साइड आप देखेंगे इधर बिलकुल आप पर बोटम देखने को मिल रहा है और मैं कंपरेटिवली आयो सी तो बीपी सी एल दो पे फोकस करूंगा तो आयो सी की बात करें सबसे पहले तो पहले यहां पर लोटम के सिक्वेंस थे डेली वीकली स्केल पे वह यहां पे खतम होके और इस टोग अपने आपको होल्ड कर रहा है तो 169 के सपोर्ट से खरेदारी बनने चीए 180 तक के टागे यहां पे कौन से लेविल्स ध्यान में रखने है और क्या आपको लगता है कि फिर से ओल टाइम हाई यह काउंटर बना सकता है या अब थोड़ा सा टोप आउट होने के संकेत दे रहा है इस रनफ में पिछान में सो तका मोमेंट भी बन सकता है तो थोड़ा सा Consolidation दिखा सकता है Bajaj Auto उस पर आप धान रखे पर इसी के साथ आप दोनों का बहुत-बहुत शुक्रिया करना चाहेंगे चंदन कोई disclosure जो कि आपको देना है जी बहुत सारे stocks के बारे में हमने चर्चा की और most of the stocks हम अपने क्लाइंस को आप एडवाइस कर रहे है जो भी study है वो डेटाबेस study है कोई personal holding, personal interest नहीं है थेंक्यू जाते आते हैं आप से आपका कोई disclosure जो कि आपको बताना है जी जो भी stock अपने डिस्क्रस की हुए है यहाँ पर पर स्टोडिक नहीं है लेकिन पर चलिए अब आगे बढ़ेंगे और commodity market से जुड़ा क्या कुछ अपडेट सामने आ रहा है क्योंकि वहाँ पर है भरपूर action रोज की परा इसका अपडेट लेने के लिए हमारे यह सही होगी विश्म मोहन के पास चलेंगे विश्म मोहन, over to you community 10 वजे 10 मिनट में आपका स्वागत है सुरुआत करते हैं हमेशा की तरह एग्री मार्केट की 10 वड़ी खबरों के साथ किस तरह का action कल दिखा, आज किस तरह की सुरुआत हुई है आईए जान लेते हैं, मसालों के साथ सुरुआत करते हैं जीरा कल गिरावर दिखी थी, 23,500 के आसपास था अराइवल्स को जो नंबर है, जो बड़ी मंडी है उन्जा में राज कोट की मंडियों में होँआपे 10-12,000 के आसपास का रोजाना अराइवल्स इन मंडियों में दिख रहा है धनिया में अच्छी तेजी दिखी, करीब 2% की तेजी दिखी लेकिन हल्दी पर दबाब दिखा था आज भी सुरुआती कारोबार में हल्दी 16,500 के आसपास ही है लेकिन उपरी अस्तरों पर मुनाफब असूली हल्दी के लिए कह सकते है गौारगम, गौारसीड आज लगतार तीसरे कारोबारी दिन अच्छी तेजी यहां पर दिख रही है 10,300 के आसपास अब गौारगम जा चुका है 500 के उपर अब गौारसीड का वायदा जा चुका है अराइवल्स है, वो काफे थिन हो चुके हैं मंडियों में अब काफी कम है, उसका फायदा यहां पर मिल रहा है कैस्टर के अगर बात करें तो उप्रियस तरोपर हल की मुनापा वसूली दिख रही है 6,000 के आसपास यहां पर ट्रेड हो रहा है संफ्लावर वायल कल 2% से जादा की तेजी दिखी 2625 के आसपास कॉटन के का वायदा ट्रेड कर रहा है कापास की बात करें तो 1550 के उपर कल 2% से जादा की तेजी दिखी लेकिन आइस कॉटन में अभी भी दबाव है यहां पर भी अराइबल सब काफी कम हो रहे है डिमांड भी धीरे धीरे पिक अप हो रही है जिससे यहां पर फायदा मिल रहा है मेंता 50 रुपए के नेंज में गूम रहा है हलकी तेजी आज दिख रही है 930 रुपए के ऊपर चलिए हमारे मेहमान रवी देवरा भी जुड़ गए है रवी जी शुक्रिया आपका सबसे पहले मसालों में बताईए हलदी जीरा और धनिया क्या राय देंगे क्या करना चाहिए दिन के दोरान और जिन का पोजिशनल भी हुए है इन तीनों काउंटर में क्या करें ज़़ो से तीनों कोमोटी इसमें थोड़ा ट्रैक्शन बना है हाला कि अभी भी थोड़ा डिमांड को लेके मार्केट को कंसन है तर्मरिक एक मुत्य लग रहा है क्लिए राउट पर्पो में तर्मरिक में पॉस्टिव सैट फोकस करना चाहिए लेवल स्पेसिक बात करें तो 16,500 के करीब एक बाट तर्मरिक के करन कॉंट्राक को बाई करें 16,320 के श्टोपलोष के साथ 16,900 तक के लेवल आप तो अलदी वाईदा में आते हैं दिख सकते हैं थोड़ा कंसरोडिशन के बाद अच्छी रिकावरी के लिए प्रिपर है धनिया भी काफी अच्छी लेवल पर पहुंचा है पोस्ट करेक्शन है कैटरेक्री लेवल है जब तक 7,650 का लेवल डाउन सेट ब्रेट ने होता तब तक ये पोस्टिविटी टेकी रहेगी तो थोड़े डिक कबाई करें तो अपलो 7,650 का लगा है और 7,870 तक के लेवल आपको धनिया में आते दिख सकते हैं 7,870 तक के लेवल धनिया में आते दिख सकते हैं चलिए गौार सीट गौारगम बताइए धीरे धीरे रिकावरी की कोचिस हो रही है क्या ये तेजी एक्स्टेंड होगी आपको लग रहा है ये टिकाउ तेजी है गौार सीट गौारगम की बिल्कुल नहीं लग रहा है पर्टिकलर एक कंसुलेशन है आएन पर कंसुलेशन में ही रहेगा कोई बड़े अपसाइड ये डाउनसाइड की उमिद नहीं है आला कि चीज़ाब से प्रूट थोड़ा बढ़ा है क्रूड के उचे प्राइस और चाइना की डिमान सपोर्ट कर सकते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा तेजी की उमिद नहीं है दाइरे में ही बाजार रह सकता है कपास और कपास खली कल अच्छी तेजी दिखी में उस तरह का हल चल नहीं दिख रहा है घरेलू बाजार में भी अर्राइवल कापी कम हो गए है क्या लग रहा है इन दोनों काउंटर में कपास में मेरे साब से कपास खली में थोड़ा हाइड लेवल पे प्राइस चल रहा है फंडमेंटल वाइस देखे तो वहाँ पे सिसनलिटी ओप हो चुके है तो हाइड लेवल पे सस्टनेबलेटी थोड़ा क्वेशन होगा कुकुड के जो प्राइसे से करेंट अपरिल फ्यूचर के वो भी 2625 तिसके करिप चल रहे तो आइधिंक वहाँ पे एक बार बेच के चलना चाहे थोड़ा आउटलूक दो ट्रेडिंट सेशन का लगा है 2688 का एक स्टोप लोस लगा है और डाउनसेड 2540 तक के लेवल दिखने चाहे अलाकि अगर आप कॉटन प्लस कोपूड करे तो कफास के कोई भी पैरिट नहीं बेट रहे तो कफास में करेक्शन स्टीक था स्पोर्ट प्राइजिस अभी जो फ्यूचर प्राइजिस चल रहे उससे काफी उपर है तो मुझे लग रहे कि कफास में मेरे इसाब से आभी भी बाइंग का मोका बन रहा है 1550 के करेट ट्रेट हो रहा है यानि एक लिम्टेड अफसाइड के लिए यहाँ पर बेट लगा सकते हैं कफास में चलिए अब बात कर लेते हैं नौन अगी मार्केट की रभी जी गोल्ड लगतार नया रिकॉर्ड बनाता जा रहा है लेकिन कल का जो रिकॉर्ड था 79,487 के आपको लग रहा है यह नियर टर्म टॉप बन गया है गोल के लिए मेरे सबसे कल का जो करेक्शन था उसमें पड़किलर यूएस के मनिफेक्टरिंग डेटा ने काफी एंडरोल के ले किया था क्यूंकि कल काफी ग्लोबल मार्केट क्लोस थे जिसे आपसे जो करमंस की बॉंडियल्स में जो उच्छा लाया है वो काफी स्थीप था और जिसे आपसे 50% से ज्यादा लोग मान रहे थे के जून से रेटकर होगा वो रेशो 50% से कम हो जुगया और जून से नेक्स मिटिंग पे यह रेशो सिफ्ट हुआ तो जिसे आपसे के साथ आप पोजिशन बना सकते हैं मुझे लग रहा है कि यह जो कल का हाई है आज या कल में फिर से ब्रेक हो सकता है रभी जी क्रूड में बताइए क्या करें चोटा चोटा जबाब दीजेगा एक और सबाल अब से पूछना है क्रूड क्या लग रहा है तेजी धीरे धीरे भर रही है क्या और बढ़ेगी क्या मुझे लग रहा है क्या दिन के लिए अगर किसी को किसी के लिए अगर मौके आपको दिख रहे है तो बता दीजे कि अब बेस में मुझे लग रहा है कि वहां पर आपको कॉपर में जान रख रहे हैं कॉपर बाइंग का ट्रेड ले अइंग्ड लेवल स्पेसिफिक के टार्गेट के लिए कॉपर में बाइंग करें स्टॉप लॉस नीचे आप रख सकते सेवन पिप्टिनाइं का ओके आप में वक्त निकाला एग्री नौन एग्री दोनों मार्केट पर अपनी राय रख दी कमोडिटी दस वजे दस मिनट को यहीं समेठते हैं आगे आपके लिए क्यूटी मार्केट का एक्शन मेठ ब्रिक के बाद आपका स्वागत है और अब वक्त हो चला है हमारे अगले सेग्मेंट मार्केट के महारती का और आज हमारे साथ जुड रहे हैं गोली लॉक्स प्रीमियम रिसर्च के फाउंडर गौतम शा गौतम शा कोई इंट्रॉडक्शन की जुरद नहीं है वो टेखनिकल अना लोहा मनवा चुके हैं नाही से भारत में देश और दुनिया में काई सारे सेमिनार्स में भी वो पार्टिसिपेट करते हैं साही काई सा गौतम आपको बहुत-बहुत स्वागत है इजीनाव स्वादेश पे और सबसे पहले तो आप अपनी रनीती और अपना व्यू जो गोल्ड पे आपने पिशली बार हमारे दर्शकों को दिया था लगभख एक डिड महीने पहले आपसे बाचीत हुई थी तब भी आपने गो जैसे आपने ठीक कहा कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि हम एकुटी मार्केट्स के बारे में बात शुरुआत में नहीं कर रहे हैं और जायज भी है क्योंकि अगर आप गोल्ड की मुवमेंट देखे हैं पिछले एक गेर महनों में I think 10% की तेजी आई है और जैसे मैं कह रहा क्योंकि जब 2050-2070 का लेवल निकला तो हमें लग रहा था कि इसमें बहुत बड़ी मोमेंट आएगी और अभी तक वो वालिडेट हो चुका है अभी भी इस लेवल्स में 2250 पे भी मुझे लग रहा है कि तेजी बनी रहेगी और हमारा वर्किंग टार्गेट है 2500 डॉलर के आ 25-25, 26 डॉलर का जो लेवल है एक बार वो निकलता है तो सिल्वर बेबी मुझे लग रहा है कि 15-20% की तेजी आ जाएगी और सिल्वर भी दो ढाई जाल से एक इसमें जोन में है तो 10-15% आपका पोटफोलियो गोल और सिल्वर में होना चाहिए क्योंकि जहां पर ट्रेंड ह है हमें वहाँ पर कमिटट है नहीं चाहिए हमें बहुत तेजी से बदलाव हुआ और डाटा एकदम से पलट गया और काफिहत तक हम फिर सेफ जोन में आ गए हैं बाजार में अभी भी स्ट्रेंथ है ये क्योंकि एलेक्शनियर्स भी आपको मालूम है स्विंग भी होंगे वालेड़िटी तहला की बारा पर ही अभी ए देखना जरूरी है तो पिछले एक दिर मेनों में ऐसा एक सिचुएशन था जहां पर इंटर्नल करेक्शन इतनी बड़ी थी और एक भूत यूनीक सी सिचुएशन थी क्योंकि मार्केट गिर के भी गिरा नहीं क्योंकि अगर आप एनसी 500 को देखें जो एक अच्छा बेंच जिस तरह के स्टॉक्स चलने शुरू हो गए थे जैनवरी में उसके कारण लग रहा था कि मार्केट को एक नीजक रियाक्शन चाहिए वो हुआ और अब क्या हो रहे है कि सारे अच्छे शेर्स चल रहे है और इस पूरे मूवमेंट में अगर हम निफ्टी को देखे उसने वो 21,800-850 का लेवल को अच्छे तरह से सपोर्ट किया तो बजार तो काफी स्टॉंग है अच्छे कंसॉलिडेशन से निकल रहा है तीन मेने में इंडेक्स लेवल पर अगर आप देखे तो कोई रिटर्न बनी नहीं है और अब जिस तरह की लीडेशिप वापस आई है जिस स्ट्रॉंग बुल मार्केट होता है आप पार्टिस्पेट कीजिए थोड़ा सा लंबा सोचिए ये टेस्ट मैट का विकेट है ये 2020 का विकेट नहीं है कि आपको रोज कुछ न कुछ करना है तो बने रहिए रिटर्न बनेगी और लेवल के बारे में बात करें तो एक बार ये 22,500 का लेवल निकलता है ना जहां से मार्केट तीन बार गिरा है एक बार ये निकलेगा तो एक बार के लिए तो 22,800 मुझे लग रहा है कि चला जाएगा और इवेंच्वली 23,400,500 तो अभी भी अपसाइट काफी है अच्छे सेक्टर्स, अच्छे स्टॉक्स में रहिए रिटर्न अच्छा बनेगा और इप्रेल का महिना अच्छा जाना चाहिए। आपको बैंकिंग में इस वक्त क्या सबसे सही लग रहा है प्राइवेट बैंकों का खेमा या फिर सरकारी बैंक और विदियन इस स्पेस में स्टॉक्स अगर बता देंगे तो और सोने पे सुहागा हो जाएगा इक लिए पिछली एक देड महनों में जब बजार का थोड़ा सा डिफिकल्ट फेस था तो हम बैंक्स की तरफ देख रहे थे बट बैंक्स ने पार्टिसिपेट नहीं किया और इस पूरे पीरिड में रिलाइंस ने पूरे मार्केट को बचाया क्योंकि रिलाइंस गिरा ही नहीं और अब वापस थीन हजार के आसपास है और मुझे लगता है कि रिलाइंस यहां से भी काफी अच्छा करेगा अगर किसी का 6 से 12 महने का वियू है पट जिस तरह की प्राइज आक्षिन पिछले साथ दिनों में रही है बैंक निफ्टी में मुझे लग रहा है कि यह मूख जेन्विन है और इस बार उपर की तरफ ब्रेक आउट होनी चाहिए तो 48,500 एक बार अगर निकलता है तो डेर हजार पॉइंट की और मुमेंट आनी चाहिए और मुझे लग रहा है कि अगले 3-4 महनों में बैंक निफ्टी 50,000 के लेवल तक चला जाएगा अगर यह rally play करना है तो किन शेरों में आपको रहना है I think आपको SBI में रहना है हमारा फेवरेट रहा है मैं जबी भी आपके चैनल पर आया हूँ मैंने SBI के बारे में बात की मुझे लगता है कि साड़े 800 और 1000 उपरे तक SBI चला जाएगा SDFC बैंक भी अगर आप देखें तो चार्ट खराब नहीं है क्योंकि stability अच्छी होती है इतने बड़े अड़र परफॉर्मेंस के बाद 1400-1420 का अच्छा base हो गया है और मुझे लग रहा है कि धीरे-धीरे SDFC बैंक में भी 7-10% की move आएगी पर अगर आपको आउट परफॉर्मेंस प्ले करना है तो वो SBI और ICS ये बैंक में आएगा उसमें ज्यादा committed रही है ओके जी हां Gautam SBI आपका top favorite है और अच्छा लगा जानके के market volatility में कही ना कहीं एक entry point भी बन रहा है पर एक और सवाल जो Gautam पिछली बार भी हम आप हमने put up किया था वो था PSU पूरा PSU basket क्योंकि यहां पे भी selectively अभी भी कई सारे counters हैं जो कि अपने आपको मजबूती से hold कर रहे हैं तो इस समय क्योंकि कई सारे तरक आते हैं के valuations किस तरीके से हैं साथ ही अगर compare करें के election season है उसको लेकर कई सारी commentaries आती हैं पर ऐसे में अगर किसी को exposure और बढ़ाना हो या फिर एक fresh entry लेनी हो तो PSU pack में कोई selective counters जिस पे आ लीजिए उसमें पैसा बनता था अब I think मेरे साब से वह phase गया क्योंकि जितनी बड़ी rally आनी थी वह आ चुकी सारे जो positive से वह already factor हो चुके और valuation stretch नहीं है क्योंकि यह सारे share single digit PE से चले थे और अभी भी low double digit PE पे है तो as such कोई froth या कोई इतनी बड़ी higher valuation यह सम में नहीं है औ अगर आप chart के साब से जाए तो मुझे लगता नहीं है कि PSU share में index level पे अगर आप देखे तो इतनी कोई बड़ी momentum जारी रहेगी तो थोड़ा सा risk reward अभी PSU shareों में ठीक नहीं है so overall basis पे थोड़ी सी दूर रहनी चाहिए but within the space momentum काफी अच्छा है तो दो share जो हमें अच्छे लगते हैं देखे हमारा metals पे काफी bullish view है हम कहते आया है कि this year could be a special year for metal stocks और metals में अगर आप sale और Nalco को देखे जो PSU space में भी है मुझे लग रहा है कि यहाँ पर कुछ super normal returns इस साल बन सकती है और दोनों अभी भी काफी undervalued है तो क्योंकि आपने PSU के बारे में बात किया तो ये दो share तो हमें अच्छे लगते हैं और साथ-साथ में जो top PSU banks है SBI, Canada Bank और B.O.B. वहां भी अच्छी return बनने चाहिए गौर्तम ये तो हम आपसे specifically पूछ रहे थे कि अच्छा हमको bank nifty के बारे मताईए, nifty के बारे मताईए या फिर अलग-अलग stocks gold के बारे मताईए आपका अपना खुद भी कुछ analysis होगा, मैं वह सुनने में थोड़ा ज़ादा इंटरस्टेड हूँ कि आप कहां पर notice कर रहे हैं, आप क्या चीज ले रहे हैं या क्या चीज को छोड़ रहे हैं पिल जैसे मैंने कहा कि मुझे लगता है कि अगले तीन से छह मेनों में metals और pharma दो outperforming sectors रहेंगे metals में आपने देखा कि पिछले दो-तीन दिन में क्या हुआ, जिस तरह से Tata Steel चला है, जिस तरह से JSPL चला है मुझे लग रहा है कि कुछ अलग ही हो रहा है, जो fundamental factors है, वो धीरे-धीरे अब discount हो रही है क्योंकि China का जो recovery है, अगर वो होता है, तो I think that'll be a big positive for this industry और Indian जो companies हैं metal space में, वो बहुत बड़े beneficiaries बन जाएंगे तो chart में तो indication आ गई है, fundamental triggers मेरे साथ से धिरे-धिरे अगले 2-3 महना में आ जाएंगे तो जैसे मैंने कहा, JSPL, JSW Steel, Tata Steel, Hindalco और Nalco Assail ये मेरे साथ से सबसे best opportunities हैं अभी large cap में इसके साथ-साथ में अगर आफ pharma देखें, पिछले 2 महनों में इतनी अच्छी correction आई उसके बावजूद pharma से index इतना strong है, sun pharma देखें हमारा favorite है, अभी भी चल रहा है और यहां से भी 20% की तेजी आनी चाहिए, supply अच्छा लगता है, doctor ladies अच्छा लगता है तो safety के हिसाब से pharma और metals हमारे topics हैं और इसके साथ-साथ में banks मेरे साथ से surprise कर सकते हैं Reliance को भूला नहीं है, क्यों मुझे लगता है कि यहां से Reliance में भी 15% की तेजी आ सकती है पंदरा परसंट कीती थी, तीन हजार रुपे का भाव है, पंदरा परसंट यानि कि साढ़े तीन हजार रुपे के लेविल के लिए आप Reliance में त्यार ही है और metal और pharma भी गोत्म के radar पर हैं गोत्म जी, आप से बहुत सारे लोग ये भी पूछ रहे होंगी, कि हाल फिलहाल जो हमने Mid Cap में, Small Cap में करेक्शन देखा फ्रॉत की खबरे आ रही थी, उसके बाद कुछ-कुछ Regulatory नकील कसी गई आप ये बताई कि कोई आप से पूछ रहा है कि क्या Metal, ये Small Cap, Mid Cap में खरिदारी का क्या मौका फिर से आ गया है सरकारी शेयरों में क्या करना चाहिए, तो आप क्या जवाब दे रहे हैं अभी अगरा Mid Cap Index को देखे और Small Cap Index को देखे तो आपको लगेगा कि आरे ये तो कुछ हुआ ही नहीं है क्योंकि कोई बड़ी correction आई नहीं, हाँ Small Cap Index में 15% का fall आया, उसके बाद एक अच्छी recovery आया और Mid Cap Index तो अभी lifetime highs के आसपास है, पर जो clean up होना था ना वो हो गया, क्योंकि जो quality Mid Cap और Small Cap है, वो पिछले 10 दिनों में जिस तरह से rebound किये हैं, ये पता चल रहा है कि liquidity अभी भी strong है और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि अभी भी 8 से 9000 क्रोड हर मेना Small Cap और Mid Cap स्पेस में जा रहा है, और उसके कारण liquidity इतनी strong है कि quality Mid Cap और Small Cap में opportunity जारी रहेगी तो अगले 6 मेने के लिए अगर आप 2024 के बारे में बात करें तो मुझे लगता है कि अभी भी better opportunity Mid Cap और Small Cap में है, बट एक ही suggestion है कि please quality stocks में रहेए जो index का हिस्सा है, I think उसमें अगर आप रहेंगे तो आपको अच्छी return बनेगी और grade C और grade D जहाँपर momentum अच्छी रहती है बट seasonally returns अच्छे बनते हैं, उन से गो रही है बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे अब आपका Gautam आज हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम stocks और sectors पे अपनी राइ देने के लिए और साथ ही वो तुमाम top bets बताने के लिए जहां पे है आपकी नजर, बहुत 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 शुक्रिया तो यह थे Goldilocks के founder Gautam Shah जहां पे उनका कहना था कि अच्छी देजी के बाद अगर माकेश अपने all time high levels के उपर फिर से निकलता है तो त्यार हो जाएए 23,000 के भी उपर के targets के लिए और bank nifty आने वाले कुछ महीनों में 50,000 के बीस तर दिखा सकता है फिलहाल उनके top bet sale, Nalco और SBI निकल करा रहे हैं साथी Reliance में भी 15% की तेजी देख रहे हैं तो कई सारे अच्छे takeaways हैं पर इसी के साथ शो को यहीं पर समाप्त करने का भी वक्त हो चला है जाते जाते markets में जो बढ़त थी उन्होंने पूरी तरीके से गवा दी हैं पर कही ना कहीं broader markets से support फिरहाल कायम है इस बीच अलविदा लेंगे और शुक्रिया करना चाहेंगे हमारे तीनों सभी मेहमानों का और मुझे दिंपी और अभिशेख को दीजए यहीं पर इजाज़त पर आप कहीं में जाएगा क्योंकि ब्रेकेर्स पर यॉस्टॉक्स में आप अपने सवाल पूछ सकते हैं और ह हमारे एक्सपर्ट्स उसके जवाब देने की कोशिश करिए नमस्कार हरुक हब हरुक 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 झाल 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 बाजार में आज सुस्त कारोबार निफ्टी करीब 30 अंक यहाँ पर गिरकर 22,450 के नीचे वहीं निफ्टी बैंक भी 47,575 के पास अपार्ट साइसाइसाइ बैंक और आरायल से बाजार पर दबाव लेकिन HDFC बैंक से सपोर्ट ओयल रिफाइनिंग और मार्केटिंग कंपनियों में खरीदारी IOC, HPCL और BPCL करीब 2-3% उपर, MRPL और चेनई पेट्रोलियम में भी 2-4% की मस्भूती कारुबार के डी मर्जर के एलान से आदित बिल्ला फैशन में 15% का उचाल, TCNS क्लोधिंग भी 12% भागा, मदुरा फैशन को अलग से करेगी लिस्ट जैफरीज की बुलिश रिपोर्ट से डेटा पैटन और BEL में 4-5% का उचाल, दोनों शेयरों पर खरीदारी की राय बरकरार, BEL का लक्ष दूसोपचीस रुपे से बढ़ाकर 260 रुपे किया क्रोड में तेजी से चीनी शेयरों में खरीदारी जारी, राजश्री शुगर का शेयर 8% भागा, सिंभावली और उत्तम शुगर भी 2,5-4% उपर चाय शेयर भी हुए कड़ा का मैकलॉइ ड्रसल परसन का उपरी सरकिट लगा, जैश्री और धनूश सेरी में भी 3,5% तक की बढ़ा रूस से शमता विस्तार से यूफलेक्स में 7% का उच्छाल कम्पनी ने रूस में CBP फिल्म प्रोडक्शन लाइन शुरू की जिंगल पॉली और पॉली प्लेक्स भी 3-6% चड़े और जादा गर्मी के अनौश से एसी और कूलर शेर हुए कूल, सिंफनी, वोल्टास, ब्लू स्टार, हैवल्स में 2-9% तक की तेजी गर्मी से जुड़े शेरों पर आज साड़े बारे बज़े देखिए हमारा खास शो गर्मी के कूल स्टॉक्स ये बहुत कुशी मुलरी है मुझे ये सुनके कि ET9 जैसे एक जाना पहचाना मीडिया कॉंग्लरमेट इंशुरेंस महाकुम कंड़क कर रही है इस देश में इंशुरेंस का अवेरनेस बढ़ाना बहुत ज़रूरी है ET9 एक पुरा दिन का एक सम्मेलन और्गनेस कर रहा है महाकुम के नाम पे जहांपे अल दी स्टेकोल्डर्स और इंशुरेंस इंडस्ट्री आएंगे उदर और बहुत सारी चर्चा होगी इंशुरेंस के बारे में हमारी शुपकामना है आपका महाकुम के लिए देश में इंशुरेंस से जुड़ी जारुपता बढ़ाने की जरुरत है ET9 एंशुरेंस महाकुम के जरिए ये प्रयास कर रहा है इंशुरेंस महत्वत सभी को चानना समझना जरूरी है ET9 एंशुरेंस महाकुम के लिए बढ़ाए नवस्कार सुवागत है आपका ET Now स्वदेश पर और आप देख रहे हैं Your Stocks मुंबई स्टूजियो से कविता प्रशानदी हमारे साथ मौजूद है और इस शो में हम शामिल करेंगे आपके सवालों को अगर आपके कुछ सवाल हैं तो सबसे पहले तरीका आपको समझा देते हैं तरीका बेहदी आसान है आप लगातार जो फोन लाइन नमबर आपके स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है उसके ज़री आप हमसे जुड़िए अपने सवाल वाटसाप कर सकते हैं मैसेज कीजे या फिर कॉल कीजे और इसके अलावा हम सोशल मीडिया पर भी मौझूद हैं आप हमें अपने सवाल वहाँ पर भी भेज सकते हैं फेस्बुक, इंस्टाग्राम और एक्स याने के ट्विटर पर भी अपने सवाल हम तक आप पहुचा सकते हैं यूट्यूब पर आप हमें लाइव भी देख रहे होंगे तो महाँ पर भी आप अपने सवाल पूछे और हम कोशिश करेंगे जादर से जादर सवाल यूट्यूब से भी ले लेगी एक्सपर्ट हमारे साथ थोड़ी दिर में ही शामिल होंगे जो कि आपके सवालों में आपकी मदद करेंगे चलिए अब बाजार पर पहले एक बार नज़र डालेते हैं उसके बाद एक्सपर्ट से उनके व्यू लेंगे फिर आपके सवाल जवाब का सिसला भी शुरू करेंगे और मार्केट पर नज़र डालें तो आज काफी सुस्थ कारोबार देखने को मिल रहा है कल की तेजी के बाद निफ्टी में कमजोरी है हरके लाल निशान में कारोबार कर रहा है निफ्टी लगभग लगभग की संगों की कमजोरी इस वक्त देखने को मिल रही है लेकिन बैंक निफ्टी में आज स्ट्रेंग्ट है और काफी अच्छी रिकावरी इनिशलेस तरों से बैंक निफ्टी म बैंक फोड़ा बहुत सपोर्ट करने की कोशिश कर रहा है निफ्टी में चड़ने वाले शेर में आज टॉप पर है बीपीसी एल धाइपरसेंट ऊपर क्यूंकि कच्छे तेल में हमें करतेजी देख रहे हैं अदानी पोर्ट्स बजाज ओटो इंडसेंट बैंक और HDFC बैंक में आज तेजी है वहीं कमजोरी है आज हीरो मोटो कॉप तीम परसेंट नीचे कारोबार कर रहा है वजाज फाइनस, SBI Life, ICICI बैंक और कोल इंडिया में भी करीब 10% की कमजोरी आज देखने को मिल रही है लेकिन कुल मिलाकर अगर ब्रॉडर मार्केट देखेंगे त तो मोमिंटम पॉजिटिव है, Mid Cap, Small Cap, Share, Sector Specific Action काफी जादा नजर आ रहा है, Advanced Declined Ratio अगर देखेंगे तो करीब सत्रा सो शेर्स ऐसे हैं जो की हरे निशान में कारोबार कर रहे हैं और उसके सामने 617 शेरों में कमजोरी देखने को मिल रही है, तो जाता स्टॉक्स हरे निशान में आज ट्रेट कर रहे हैं, Sector Specific Action अगर देखेंगे तो आज सबसादा मजबूती आज दिखाई देरी है, Consumer Durable में रियल्टी शेर चल रहे हैं और आटो स्टॉक्स में भी आज मजबूती है, वहीं IT, Metal और चुनिंदा सरकारी बैंक आज बाजार बनाने का काम कर रहे हैं, तो यह है इस वक्त का मार्केट सेट अप, इस वक्त एक ख़बर भी आ रही है, आपके स्क्रीम पर भारत के PMI का अंखड़ा आ गया है और वह 56.9 से बढ़कर 59.1 यह आंखड़े निकल कर आ रहे हैं, तो आखड़े मजबूत हैं, अच्छे हैं, अनुमान से बहतर नंबर्स नजर आ रहे हैं, मैनुफाक्चरिंग PMI के और इस यही बाजारों की नजर भी थी, एक एकर के दूसरे इमर्जिंग एकॉनमी के भी नंबर्स निकल कर आ रहे हैं, मैनुफाक्चरिंग के और अगर देखेंगे तो और भारत में भी आखड़े मजबूत हैं, चली अब आगे बढ़ते हैं, और एक्सपर्ट को हमारे साथ शामिल करेंगे, आपके सवालों का जवाब देने के कुनार बाजार कैसा लग रहा है बीच आपको, कल तो शांदार तीजी देखने को मिले रिकॉर्ड लेवर्स हमने निफ्टी में देखें, आज थोड़ी, आज थोड़ा सुस्त कारूबार हुता हुआ दिखाई दे रहा है, तो इस तरो पर क्या फ्रेश एंट्री करने की सल निफ्टी में हाय देखा था, वो था करीब 22,525 और यह हाय बना था 7th मार्च को, इंफेक्ट तीन दिनों से हम वही लेवल पे हैं और वहीं पे हमें एक रेजिस्टन्स देखने मिल रहा है, इंफेक्ट आज के दिन की भी हाय की बात करें हैं, तो स्पॉर्ट निफ्टी न से एक नहीं रुजान डेफिनिटली देखने मिल सकती है, otherwise, यहां से इंडेक्स में थोड़ा बहुत साइडवेस कंसलिडेशन या फिर प्राइस करेक्शन भी रिखने मिल सकता है, सपोर्ट की लेवल की बात करें, तो करीब 22,35 तर से 350 का एक सपोर्ट आ रहा है, so for time being, जिस specific ज्यादा ध्यान देना बैतर होगा. आपको तो घाटा हो रहा है, sir, आपने लेकिन ये बताए मुझे कि कितने समय के लिया है, बिलकुल, बिलकुल, चलिए, और तो आपको जल्दी ही निकलना है, इसमें कि और भी आपको रुपने का इरादा है, वैसे भी आवरेज करके तो आप एठे हैं, नहीं मैं अगर अगर बग एक वाटर तक का व्यू हम ले लेते हैं, संतोष, बताएगा, क्या करना चाहिए, काफी रेंज बाउंड है, लेकिन इनके तो बाइंग प्राइस से बहुत ही नीचे चल रहा है, फिलहाल, अगर देखें, बुज़े लगता है कि अपॉज्टन टैम देखकर निकलना जाएए, क्यांकि बिजनस इस नॉर्ट गुड सेप, अगर देखें, अगर देखें, अगर देखें, अगर नेट प्राफिट पर आते आते देखें, बुरा लॉस है, और ये लॉस जो है, वो दो प्राफिट लॉस पे, अपरेशनल प्राफिट है, लेकिन नेट प्राफिट पे कंपनी को काफी बड़ा नुकसान हो रहा है, और मुझे रग रहा है कि ये चीज़ें थोड़ा सा डैम्पनी है, इसलिए मैं कि आपको पॉर्शन टाइम देखें, मारकेट भी पॉइंट है, अगर इसमें आपको पॉर्शनिटी मिलती है, उपर के इस तरफ पर निकलने की तो निकलें, मिनिमल लॉस हो तो निकल जाएं, बहतर बिजनस की तरफ आपको ध्यान देना चाहिए, मुझे रगता है कि जितने भी ये डिस्टिविशन काइंड अप बिजनस हैं, वहां पर तो ये नजरिया आपके स्टॉक पर अब चले बढ़ते हैं आगे, अगले कॉलर को जोड़ते हैं, रमेश कुमान है, भोपाल, मद्र प्रदेश से, रमेश जी नमसकार, पूछिए गया जाना चाहते हैं। इसने अपना पूरे स्टेक को एगजिट किया है, और ये सब 17,00 के आसपास से एगजिट किया था इसको, और लेने के बाद सार इसका कुछ है, इसके जो कौर्टर रिजल्ट कुछ है नरमा आयते हैं, लेकर उसके मेंजर्मेंट ने यह बलाता कि इमारा लगभग दो तीन क पूर्टर के बाद हम लोग इसको इंपरूब करेंगे, इसके बाद भी सर ये लगब सुला सब्कास रुपे चला रहा तीन माह पहले, अब इस त्यार सुपह आ गया सर, और सार ये लांग टर्म के लिए मैंने लिया था सर, इसके मैं आप इस पर्क से जाना चाहता हूं कि इसमें कुछ है, इस उस तो नहीं आए सर, मैंने जूटने या कंपनी के विए बिजनिस में है, और मैं इसको लांग टर्म के लिए रख सकता हूं सर, ये सौरता है मैंने को आप से गाइड लेंग चाहिए सर. ठीक है, ठीक है, बस अब इसमें अच्छी चीज ये है कि आपन नजरिया बन रहा है, और एक लॉंग टर्म पर्स्पेक्टिफ से उन्होंने लिया, सत्रा सो तक भी ये स्टॉक का एक वक्त पे गया, लेकिन फिलहाल इनकी बाइंग प्राइस के नजदीक आ चुका है. 12 सो गया और वहीं से एक बाउंस दिखा के 13 सो तर रुकर हो गया है, सो अगर फ्रेश एंट्री भी किसी को करनी है, जो हमारे शो देख रहे हैं, और किसी को फ्रेश एंट्री भी करनी है, तो बारा सो के स्टॉप लॉस से इस काउंटर में बहुत ही अची पोजिशन बन सकत है, बट बिजनस अपडेट, I think संतोष जी बैटर दी पाई है. लंबी अधिका जैसा कि इनका नजरिया भी है, रखें इसको, इनकी अगर प्रॉफिटाबिलिटी की बात की जाए, तो मुझे लग रहा है कि इसमें रिटर्म आउन एकुटी अगर आप देख लें, लास्ट के दस सालों में 20% की रही है, लास्ट येर 25% की रही है, बतलब अगर आप देखें तो प्रॉफिटाबिलिटी कंपनी की बढ़ी है, लेकिन चुकि मार्केट कंडिशन्स और फॉरन प्रॉमोटर्स निकले हैं, लोगों के मन में इस अंकाएं हैं कि क्या बिजनस जो है as a continuous basis चलता रहेगा, तो मुझे लगता है कि मैं काफी आस्वस्त हू देखें अच्छा होना हो सकता है इसमें और इनके दो सवाल है, पहला तो 3M India, चार शेयर जिन्होंने 25,000 रुपे पर लिये हुए और India Bulls Housing Finance के शेयर भी हैं इनके पास, वो हमारे साथ लाइफ जुड़ भी चुके हैं, उनसे संपर्क कर लेते हैं, अबनार जी नमस्कार, पूछिए आपका सवाल मेरा जिसे 3M India का चार शेयर है, जिसका प्राइज 24,800 का है, और इंडिया Bulls Housing Finance जो 250 का लिया हुआ है, वो 100 शेयर है, इसको क्या होल्ड करना चाहिए, कि अभी कितना समय दे सकते हैं, पाविनाव जी? समय तो साल, दो साल 3M India में तो आपको काफी अच्छा मुनाफ़ा हो रहा है, तो उसके लिए तो पहले का अग्राचिलेशन्स 25,000 में लिया था, और इस पर देखें, स्टॉक 30,000 के असपास कारूबार कर रहा है, और इंडिया Bulls Housing Finance में भी अगर इसका चार्ट स्टॉक्चर देखेंगे, तो 200 पर लिया था और मौझूदा भाव जो है, वो 178 पर कारूबार कर रहा है, तो यहां पर आप नुकसान में है, अबस अला सला ले रहते हैं, कुराल जी क्या करना चाहिए, दोनों स्टॉक में, 3M India वैसे तो ज्यादा लिक्विडिटी नहीं होती है, इसे स्टॉक में, लेकि क्या सजेशन होगा, आपका मुनाफ़ा लिकर निकल जाएं, और इंडिया वोजिंग फैनास पर भी सला दीजी, यहां को नुकसान हो रहा है, पुझा, 3M India एक ऐसा काउंटर है, जो आल्वेज ट्रेंड में रहा है, और बहुत ही अच्छा वेल्थ क्रिएशन अपोशनिती मिलता है, अगर इसे लॉंटर के लिए रखते हैं, अगर चार्ज स्ट्रक्चर की बात करें, तो 25,000 में इनका एंट्री लेवल था, काउंटर इंफेक्ट 40-41,000 तक जाके आया था, और रिसेंट करेक्शन में यह काउंटर फेस से 30,000 पे आया है, अबर लंबी अवदी का न निचे जाता है, तो रिविजिट करके डेफिनिली एग्जेट करना होगा, और अगर यह काउंटर यही से इसे चंटिन्यू होता है, तो इस ट्रेंड इस ट्रेंड बात करें, तो इस काउंटर में इनका जो बाइंग प्राइस है, वो बहुत ही उपर है, बड आइ थिंक इ इस काउंटर में अगर रिसेंट फॉर्मेशन की बात करें, तो 2023, एपरिल 2023 से लेके अब तक, एक ट्रेंड बहुत ही अच्छा ओपन हुआ है, प्रेजंटली यह सपोर्ट से ही बांस वा रहा, विच इस 165, इस काउंटर में सर्टनी भने रह सकते हैं, ट्रेलिंग इस के नीचे जाता है, तो फिर से एक बार रिविजिट कर लिजे, बड़ अदर्वाइस, दोनों काउंटर में, एस ओफना बने रहने की सलाव होगी, अपको बने रहना है, और इंडियाबल हॉसिंग परनांस में, हाला की 165 का स्टॉप लगानी की आपको सलावी दी जारी है, एहमत नगर से मयूर हमारे दर्शक फोन लाइन पर है, नमस्कार मयूर जी, आप मैडम, बोलिया, आप बताहिए सर, आपने कि स्टॉप में खरदारी कर रखी है, मैडम, मिश्थान फूर से मेरे पास 6200 कॉंटिटी है, ओके, मिश्थान फूर आपने किस भाव पे लिया है, मैडम, ठीक है, और कोई स्टॉक है, हाँ मैडम, आलोग इंदर्श्टी जे, दो अजर सो शेर से मेरे का, 1200, किस भाव पे, एक तीस रुपए पचा स्वाई से में, मैडम, और दोनों सर, आपने कितना लंबा रुक ना इसमें, मैडम, लॉंग टम के लिए रुक सकता हू लॉंग टम के लिए रुक सकते हैं, ठीक है, टेकनिकल, फंडमेंटल, दोनों ही व्यू हम यहां पर ले ले लेते हैं, तो संतोष, बताइए, मिश्ठान फूद 1770 पर लिया है, आलोग इंदस्ट्री थर्टी वन 50 पर, देकि मुझे लगता है कि मिश्ठान फूद इन दोनो करने की सला होगी, कि अटलिश जो है, साड़े सतरे रुपए के नीचे पर स्टाफ लॉस जरूर लगा लें, बाइ क्लोजिंग बेसिस, और इससे होल करें, जहां तक आलोग इंदस्ट्री की बात है, यह कंपनी जो है, कहने की रिलाइंस ग्रूप की कंपनी है, लेकिन डिस डेट सपोर्ट किया था, लेकिन बाजूद इसके जो है, इसके नंबर्स में अभी तक कोई परिवर्तर देखने को नहीं मिल ला है, तो मुझे रगता है कि यहां पर उनको अपॉर्चनिटी तेलास करकर निकलनी चाहिए, क्योंकि जो बिजनस प्रॉफिटबल नहीं है, ड ले आते हैं अपना खास सेग्मेंट आप्शन के चैंपियन, और आज हमारे साथ हैं GM Financials के अक्षे भागवत, अक्षे जी नमस्कार, प्रशान बात कर रहा हूँ, बताएए, आप्शन की रणनीती आज के लिए क्या होगी? बुड मॉनिंग प्रशान जी, UPL है अप्शन के रणनीती, जो स्टॉप चुना है, तो 450 का एक सपोर्ट बेस बना है, पॉसिबिल डबल बॉटन का पैटर्न बनते होए तिक रहा है, जो एक बुलिश पैटर्न है, और चार्ड प्रोजेक्शन दे रहा है 500 के टागट के लि बनाई है 12, ये ट्रेड में आप स्टॉप लॉस बनाई है, करीब बन 1.5 की, 1000 का लॉट सरीज है 1500 का, तो एपसलूट प्रोफिट पोटेंशल करीबन स्ट्राटेजी में बनेगी 11500 की, और ये स्ट्राटेजी में आपका रिस्क बनेगा 5200 का. बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे आपका आक्षए इस एहम जानकारी के लिए, तो UPL आप्शन की रणनीती एहम लेवल सा आपको सुझा दिया गया है, लेकर ना आप्शन की दुनिया में रिस्क बहुत है, आपके सामने लेकर आते हैं सेभी का रिस्क डिस्क्लोजर, जि ये जोखिम का जो दायरा है, वो कितना बड़ा है, तो इसलिए बहुत सोच समझ कर और अपने एडवाईजर से सला लेकर ही इसमें आप निवेश करने की आपको सला दी चाती है, चलिए, एक सवाल ले लेते हैं, यूट्यूब से नकल गुपता हैं, और इनका सवाल शोभा डिवलिबिर्स पे हैं, 100 शेर्स इनके पास हैं, 1280 के भाव पे इन्होंने लिया हुआ ہے, दूसरा स्टाउक इनके पास Zometo है, 90 शेर हैं, 133 के भाव पे इन्होंने लिया हुआ है, लांग टर्म वियू जानना चाहते हैं, संतोच जी, मैं आपके पास ही आना चाहूँगा, शोभा डेवलिपर्स 1280 की खरीद और जुमेटो 133 की खरीद दोनों पर लॉंग टर्म वियो लॉंग टर्म है लेकिन मुझे लगता है कि शोभा डेवलिपर्स को देखें आने वाले दुनों में ऐसे रियालिटी पर हम लोग काफी बुलिश हैं यहां पर जहां जादा है वहां पर आपको तोस पर रहना है और मुझे लगता है कि 1450 के नीचे अगर जाता है लेकिन नंबर्स के वालेशन में रेफलेक्ट हो रहा है मुझे रखता है कि कई आने वाले क्वाटर्स के नंबर्स पाजिटिव होगे उसके जो है उसको पुरा वालेशन कमणी को दिया जा रहा है एक लाग साथ हजार करोड का मार्केट का आप है कंपनी का और लास्ट अगर देखें लास्ट के क्वाटर में 138 करोड की कमाई थी कंपनी की तो मुझे लगता है कि जो extrapolation of profit बहुत जादा हो चुका अलड़ी तो यहां पर भी आपको यही सला होगी कि आप जो है right the tight कर लें लेकिन एक stop loss जरूर define करें चार्ट पर वो stop loss काफी नीचे हैं तो मुझे लगता है कि 10 तो 15% आपको stop loss बना के रखें क्योंकि valuation महेंगे हैं बजार कभी भी जब खराब होगा तो valuation खोचता है market उस समय आपको 10-15% जो है आप right the tight करें जहां भी जाता है अगर नीचे की तरफ 10-15% गिरावट आती है उस समय आपको निकलने के सोचने चाहिए ठीक है तो यह है सला जमाटो पर आपके लिए entry or exit levels भी पता दिये हैं पुने से कुषिल हमारे साथ जुड़े हैं फोन लाइम पर कुषिल जी नमस्कार सवाल पूछे अपना हलो मेरे पास औरियंट ग्रीन 600 से रहे मैंने 34 रुपे से लिया था और अब भी 120 रुपे कुछ चल रहा है तो क्या इसमें आगे रख सकते हैं और निकल जाना चाहिए यह कब लिगा था आपने कुषिल जी अभी एक महीने पहले जब रोज इसको पार्ट अपर सर्किट लग रही थी तब लिया राइट ओरियंट ग्रीन वैसे हाल फिलाल में पावर स्टॉक्स तो फूकस में रहे ही हैं उसका फाइदा ओरियंट ग्रीन जैसी कंपनियों को भी मिला और एक साल का अगर चार्ट आपको दिखा पाए 140 परसेंट की तेजी स्टॉक में देखने को मिली लेकिन आपने थोड़ा उपरी ले लिया है 34 रुपय के आसपास ये तो 52 वीक हाई है उस स्थर पर आपने यहां पर एंट्री ले ली थी कुनाल जी क्या साला होगी आपकी ओरियंट ग्रीन पर स्थी कुछ इस काउंटर में जिस तरह चल रहा है तो एक सपोर्ट लेवल बता रहा हूँ और वो है 18 रुपय पचास पैसे अगर काउंटर 18 पचास के नीचे जाता है तो I think you should take an exit और इस इन सब काउंटर में एक ट्रेंड भी डिफाइन करना बहुत ही difficult हो जाता है because of lack of volume in controlled counters So yes, for time being I think बने रहे सकते है 18 पचास के stop loss से I think अगर ये काउंटर में एक बार 25-26 का लेवल मिल जाता है तो take an exit और better companies हैं जहां पर आपको ये रगर green play करना होगा then we have many other better companies available we can switch over to them क्या insurance companies पर भरोसा किया जा सकता है क्या मैंने जो इंशॉर्ण्स policy ठाली है वो जरी है क्यों कैश्टने सोली के बावजूर्दी मुझे अस्पिटल के धक्ये खाने को ऐसे बहुत सारे इंशॉर्ण्स से जड़े सवालों के चल्चा होगी इंशॉर्ण्स महाकुम्ब में सिर्फ एती नाव सवदेश 2047 तक इंशॉर्ण्स फॉर आल और विक्सित भारत के सपने को पूरा करने के लिए इंशॉर्ण्स के प्रचार और प्रसार की बहुत आवश्यक्ता है इंशुरेंस महाकुम्ब के आयोजन के लिए ET9 स्वदेश को बहुत बहुत शुब कामना है बलकुल हमारी ये खास पेशकर्श 6 अप्रेल को आप देखेगा केवल ET9 स्वदेश पर जहां पर इंशुरेंस जुड़े आपके कोई भी सवाल है आप हम तक पहुंचा सकते हैं बेरहार हम आगे बढ़ते हैं और वित्वर्श 2025 में ओला इलेक्ट्रिक समेट कई बड़े IP आने वाले हैं और पूरा रिसर्च इस बारे में लेकर हमारे साथ जुड़के हमारे सहयोगी शरत दूबे बताए शरत IP मार्केट किस तरह से गर्म रहने वाला है जी बिलकुल IP जो वित्व साल 2025 में आने वाले वहाँ पे फोकस रहेगा और IP का जो साइज है वो लगबख 70,000 करोर रेस कर सकते हैं जो में बोर्ट टाइपलाइन में है अब आप सोच रहें कि कौन से सेग्मेंट में IP जादा आ सकते हैं अफकोर जो न्यू एज टेक कंपनी जे वो तो है उसके लावा एवी का भी थीम है आपका रिन्यूबल एनेजी का थीम है और इंपोर्टन्टली डिफेंसिब्स भी वापस आ रहे है सबसे पहला IPO जो फोकुस मेरेगा वो है Ola Electric का IPO इसका IPO साइज देखे तो 5,500 करोड का है और इसमें फ्रेश इशू और OFS के कॉंपनेंट्स दोनों ही रहने वाले हैं गो डिजिट जेनरल इंशूरंस के बारे में बात करें तो यहां पे साइज लगबग 35 करोड का है और जो फ्रेश इशू है 1250 करोड में देखने मिलेगा NSDL, CDSL अलड़ी लिस्टेड है NSDL का भी लिस्टिक होने वाला है 3000 करोड का साइज आ सकता है जिसका जो वैल्यू है कंपनी का कालकुलेशन के हिसाब से 10,000 करोड बैठ रहा है One Mobi Quick IPO यहां पे डीलेज भी देखने मिले और IPO साइज भी कम हुआ लगबग 700 करोड का आ सकता है पहले 1900 करोड का जो था यह डील था लेकिन याद रखिए यह फुल फ्रेश इशू ही होगा Unicorn Solution 5000 करोड से जादा का बड़ा IPO आ सकता है जहां पे फ्रेश इशू का कॉंपनेट सबसे जादा रहेगा और वारी Energies यह जो रिन्यूबल थीम सोलर का जो थीम है इसके में फोकस रहेगा इसका साइज लगबग 3800 करोड का आ सकता है जहां पे फ्रेश इशू 1350 करोड आएगा पार्मा स्पेस से MQ और फार्मा का भी IPO साइज 4000 से 5000 करोड तक देखने मिल सकता है और जो मच अवेटेड IPO इस साल का स्विगी का जो सबसे बड़ा आप कहा सकते हैं यह एच टेक कंपनी का वर्स्ट कराई का उसका भी IPO आ सकता है साइज लगबग 4000 करोड का है और साइज में रहेगा 1816 का और ओवराल देखा जाए तो यूटिलाइजेशन प्रसीज जो है अपनी सपोर्ट और वेराउसिंग में लगाएंगे तो इन स्टॉक्स पे जो है ज़रूर अपने रडार में रखिएगा अगर आपको भी कोई निवेश रन नीती बनानी है तो आपको मिलेगी एक्स्टूसिफ जानकारी इटीन उस्वादेश पर हम रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के उस पार तमाम दर्शुकों को बता दे कि शैबाजार सब कादिकार हमारा विशेश कारिकरम जहां पर आप शैबाजार में निवेश्ट जोड़े अपने सवाल पूछ सकते हैं झाल टकार जाल झाल आप बकार 159 अज़ो से ब्ला झाल झाल सकते हैं अशबर प्रेक को इटल झाल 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 आल झाल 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 आल झाल झाल आल झाल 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 के पास चली prossल झाल झाल हो झाल झाल पाई झांद झाल झेल सुबह को झा statute झाल झाल मार्केट्स में स्ट्रेंथ है तो आज भले ही थोड़ा बहुत कॉंसलिडेशन या तो माइनर करेक्शन हो रहा है बट मुझे लग रहा है कि बाइंग ऑपोचुरिटी है खास करके जैसे इंप बता रहे थे कि बैंग निफ्टी का सेटप आपको ज्यादा जम रहा है तो अगर इंडेक्स में ट्रिड करना है तो आउट राधर गो पॉर दे बैंग निफ्टी जो 47600 के करीबन चलता है तो 47200 के स्टॉप लोग कर सकते हैं और अपसाइड में यह इमिजेटी मुझे लग रहा है कि 48200 के टागेट दिख सकते हैं दो से तीन सेशन में तो व्यू पॉ ठीक है 47-248-2008 टार्गेटर स्टॉप लोस हो गया मोटा मोटी आपको याद भी हो गया होगा और हमको लगता है कि ठोड़ा हाई है कि बैंक निफ्टी 48200 को लगा दे लेवल्स अमने लिग दिया डिप में लेना चाहा तो आपका रिस्क वाड और अच्छा हो जाएगा 48000 के नीचे जाके तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं है एक बार प्रशान जी से भी आइडिया ले ले लेते हैं फिर्म स्टॉक्स को आगे बढ़ेंगे प्रशान जी एक बार आपका टेक भी चाहिए तो यहां पर जैसे पिछले अफते से कहरा हूं में कि मुझे बैंक निफ्टी में काफी ज्यादा ट्रैक्शन नजर आ रहा है और अब तो हम एक जो एहम लेवल काफी बक्स से ट्रैक कर रहे थे जोगा 47.200 उसके बहुत ऊपर अब मुझे लग रहा है जो नेक्स लेवल आफ रेजिस्टंस है वह गा 48.200 उसे लेकिं 240.200, 48.240 प्रेट में जातक डाउनसाइड सपोर्ट की बात है तो मेरे इसाब से एहम सपोर्ट होगा अभी 47.300, 350 जब तक यह जोन इंटक्ट है मुझे लग रहा है बैंक निफ्टी म कर रहा है काफी वक्त बात यह नजर आ रहा है और यह चीज मेरे सबसे अगले कुछ दिनों के लिए रडार पे होनी चीए जहां तक निफ्टी की बात है यहाँ पे क्लियरली नजर आ रहा है कि जब हम आल टाइम हाई को चूरे तो हमाँ डेफिनेट्टी आज एक्स्पेक्टेड थोड़ी प्रॉफिट पूकिंग आ रही है अब जो डाउनसाइड पे मेजर लेवल होगा वोगा बैस तीन सो पर यानि 47-800 के उपर निकल जाए तो मुझे लग रहा है डेफिनेटल यहां पर एक मोमेंटम बाए बनेगा जो हम टार्गेट फिर चार्सों पॉइंट से लेके पास्व पॉइंट 48-200 48-300 तक देख सकते तो 47-800 को ट्रैक कीजिए 20 पॉइंट उपर 47-820 के उपर हाई निफ्टी के मकाबले निफ्टी हो सकता है बाइंग ऑन डिप्स की जाए बट बैंक निफ्टी यहां से भी चलने की प्रविल्टी रखता है इसके चरण होंगे एक 47-800 के बाद और स्पीड से चलेगा जब तक 47-800 को पार नहीं करता है रुक रुक के हो सकता है चले और अग हमने आपके एक सिल्वर लाइनिंग और बता दी के 47-800 के पर आजाए तो यह और फास्ट हो जाएगा इंडाइसिस का काम हो गया पूरा बैंक निफ्टी पे कॉन्फिडेंस हाई है समझ में आगे सारे लेवल्स आपके सामने रखती है अब हम जरा स्टॉक की तरफ बढ़त लेका ना इसकी फ्यूचर वाली प्लेट और दूसरा क्रॉम्टन भी है क्रॉम्टन पहले तो स्पीड नहीं पकड़ा पहले आदे पोनिंग हंटे में लेकिन उसके बाद इसने भी स्पीड पकड़ ली और यह भी ओल्मुस्ट अब डेइस हाई के आसपास काम काश कर रहा ह विने एक बर जड़ा आप चेक करना दोनों शेर सिटी यूनियन बैंक और क्रॉम्टन तो सिटी यूनियन बैंक का प्राइमरी ट्रेंड पॉजिटिव है रिलेटिव सेटप उसका ज्यादा स्ट्रॉंग है क्रॉम्टन ने हाला कि बहुत काफी लंबे अंडर पर्फॉर्म सेटप की बात करेंगे तो मुझे लग रहा है कि सिटी यूनियन बैंक का सेटप काफी स्ट्रॉंग है क्योंकि स्ट्रॉंग अपने 50 और 200 दिन डोनों की मुविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है तो प्राइमरी ट्रेंड को ज्यादा इंपॉर्टन देते हो मुझे लग रहा है कि यू भी इसमें से लॉंग साइट पर अपन चून सकते हैं अलाकि तीन परसंट बढ़ चुक है लेकिन यहां से भी मुझे लग रहा है कि यह अपसाइट दिखा सकता है इसका जो सपोर्ट है वो करीबन करीबन 140 की आसपास है तो 140-140 का आप स्टॉप लोज ल सब्सक्राइब को ज्यादा पसंद है लेवल्स आपकी स्क्रीन पर आगे हैं नोटीस कर लीजीगा 150 रुपर तक का टार्गेट है 141 का स्टॉप लोस है हाई कन्विक्शन वाले स्टॉक्स में मार्केट में रखें मैं फिर से रिपीट करता है 20% पैसा इंडाइस के अंदर 40 पैसा स्टॉक्स के अंदर और 40 पैसा कैश में भी रखो कई बार जूरत पढ़ जाती है स्विंग आ जाते हैं डिप आ जाता है तो उसके अंदर आप उनमें अच्छे वैल्डी स्टॉक्स पकड़ने लग जाओ पोर्टफॉलियो के ऐसा डिवाइड करो कि कुछ ना कुछ करोगे हो सकता दिन खराब जाए खाली स्विंग ट्रेडिंग करोगे हो सकता मार्केट का मेंटिम आपके हाख में न जाए खाली वैल्थ करोगे तो रोज के जो पैसे आने उससे हदो बैठोगे तो इसलिए पोर्टफॉलियो का ऐसा डिजाइन करोंगे कुछ ना कुछ आपके सामने इसी आदे घंटे के अंदर रख पाएं अगर आप इसी कारेकम के सिर्फ फॉलोवर है ना तो मैं आपको लिख के दे सकता हूं पिछले दो-धाई साल से आपने कभी भी मंतली बेसिस पर या वीकली बेसिस पर लॉस नहीं उठाया होगा आगे बढ़ें शॉट क इसको मिला हुआ है और एवरी टाइम यहां पर आने के पाद यहां स्ट्रॉंग विक्वाली नजर आई है तो मेरे सबसे यहां पर कंडिशनल बाई 295 के उपर करना चाहिए अभी जस्ट हम 293-292 चल रहे है 295 के उपर बाई करके स्टॉप लॉस रखिंगे 287 और वहां से यहां मुझे लग रहा है कि सेक्टोरल स्ट्रेंग और उसे के साथ प्राइस कर्विक्शन दोनों जादा नजर आ रहे हैं तो यहां मुझे लग रहा है और यहां से आप 435-440 इसका टार्गेट रख सकते तो इन दोनों में अगर एक चुनना हो तो मुझे लग रहा है लग रहा है लेकिन जो हाई कन्विक्शन है जिसमें मन ज्यादा बैठ रहा है वो लॉरस लैब है अभी तक के चर्चा बारे बच्च के 13 मिनट हो चुके हैं करीब करें 13 मिनट 14 मिनट हो चुके हैं इस 13 से 14 मिनट के अंदर सिरफ तीनी चीज़ हमको समझ में आई पहला एक तो बैंक निफ्टी के अंदर काफी स्टेंथ है और अर्टालिज़ दोस्तों को हिट करने की प्रशान जिम को कह रहे हैं कि एक बार यह भी देख सकते हो आप उन्होंने एम एम फानेस भी दिया बर उसमें कंडिशन है तो कंडिशन अगर आपको चाहिए तो ठीक है नई कंडिशन चाहिए तो सीधा प्लेन वेनिला जो शेर है वो लारस लैब है तो सिटी यूनिन बै आपके सामने रखें जोड़ें के ट्रेडिंग कोल से तो झाल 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 अब तक हमने तेजी वाले जो शेर फाइनल किया है उसमें तो लारस लैब फाइनल किया और एक दूसरा सी यू भी फाइनल किया बैंक निफ्टी भी अल्मोस्ट आपके लिस्ट में है तो आपने तीन प्राइमरी ट्रेंड पॉजिटिव था लेकिन आज खबरों की वज़ा से जो नंबर से उसके बाद कर रहा है हमने पिछले दो मेने से देखा है कि 50 डेज ये में इसके लिए स्ट्रॉंग सपोर्ट के तौर पर काम कर रही है जो अभी प्लेस कर रही है तो ज्यादा दूर नहीं है अभी 4550 का लेवल चल रहा है और यह खबरों के चलते गिरा है अला कि मार्केट का ओर और और सेक्टर का जो ओरॉल ट्रेंड है वो पॉजिटिव याद बजा जोटों ने भी अच्छा परकॉम किया है तो मुझे लग रहा है कि अभी सामने 3% गिरने के बाद इसमें शॉर्ट नहीं करना चाहिए खबरों के दंपे नीचे आया है और स्ट्रॉंग सपोर्ट के पास में अगर यह 4485, 4486 के नीचे टिक जाता है तो इसमें शॉर्ट बनता है अदर्वाइस इसको इग्नॉर करना चाहिए और दूसरा जो स्टॉक बता है वो गुजरात गैस है गुजरात गैस में आज का लो ब्रेक करता है तो ही मुझे लग रहा है कि इसमें वीकनेस आ सकती है क तो एक ओवराल मार्केट की तेजी को ध्यान में रखते हो मुझे लग रहे है कि शॉर्ट करेंगे तो ज्यादा बैटर रहेगा अगर यह आज का लो तूरता है 534 का तो एक 540 के स्टॉप लोस से आप इसमें ट्रेड ले सकते हैं शॉर्ट साइट पे अधर्वाइस इग्न आ रखिए कि कम से कम सौदे मैं को उस दिन ज्यादा खुशी होती है जिसे तीन ही ट्रेड मिलते थे हैं मैं को उस दिन खुशी नहीं हूं तो जिस दी छी जिशे ट्रेड मिलते हैं हमको पता है चैलनजीज होते हो फिर मार्केट के अंदर परूव करना पड़ेगा, 6 की च् प्रशान जी से वह क्लियर कर वा लेता हूं फिर उनके वाद ट्रेड लेंगे प्रशान जी जड़ा दो उन्वाइंडिंग वाले शेयर्स चेक कर लीजिए पहला एलेंटी टेक और दूसरा है एज विए लाइफ तो डिम्पीजी जहां तक L&T Tech Service, LTTS की बाद है यहां पर मुझे लग रहा है कि ओपनिंग वीक है, करन्ट प्राइस अक्षन भी वीक है और कल के ब्रेक आउट को फॉलो तुन नहीं मिल रहा है बट मैं यहां पर शॉटिंग नहीं होगा कि काफी रिस्की हो जाएगी वो एक अचानक ग्याप अगर हो जाए तो स्टॉप लॉस लगाना भी डिफिकल्ट होगा क्योंकि ओरल स्ट्रेंग्ट अंडरलाइं काफी है बट मेरे इस सबसे जिनके पास पोजीशन हो उनको ट्रेल करना होगा ट्रेलिंग स्टाबला अपका और अचिए 5490 जब तक यह इंटक्ट है आप बरे रहे सबक्यों और और मुझे लग रहा है कि यह अगर प्रेक हो जाए तो प्रॉफिट बानके आप भार हो जाए और डि सब्सक्राइब करोगा और मुझे लगना है सिर्फ एंटी इस में ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखके बने रही है अब हम जड़ा ट्रेड पर आ जाते हैं मोटा मोटी हमने जो शेर्स पता करने थे वो कर लिए अब जड़ा ट्रेडिंग कॉल्स पर आते हैं वेने पहले प्राइमरी ट्रेंड इन दोनों स्टॉक का और सेक्टर का पॉजिटिव था अलाकि पिछले दिनों जिस तरह से क्रूड में बढ़ोतरी हुई थी उस तरह से इसमें नेगिटिविटी का सेंटिमेंट बना था और अच्छा खासा करेक्शन आया था लेकिन जिस तरह का रिकमेंड कर रहा हूं 170 पर मैं एप्रिल फ्यूचर की रिकमेंडेशन दे रहा हूं और टार्गेट हो सकता है 179 का दूसरा जो मेरा पिक था वो आयर से टीसी था लेकिन हलाकि पिछले 15 मिनिट में शो के दौरान ही इस टॉक में हमने काफी एक अच्छी बड़त देख चु यह पंदरार रोपय का स्टॉक लगा के एक हजार बीस पचीज का टार्गेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं जो मेरा पहले का टार्गेट था थोड़ा मिस हो चका है जिए तो बना ही रहेगा आपके ट्रेड लेकिन आप इस आयर सेटीजी कंदर एक चीज ध्यान रखिएगा य आप डिप मिले तो ही प्लस करना है रिस्क रोड भी ठीक नहीं है दस रुपय आएंगे और इसमें से पचास साथ रुपय जा सकते हैं तो आपको डिप मिलेगा तभी आप इसमें से ट्रेड लिजेगा यार सेटीजी कंदिशन अप्लाइड डाल दी है क्योंकि शो के दुर टार्गेट 179 और 170 है प्रशान जी आपका ट्रेड के बाद अच्छी वह दिखा रहा है यहां पे स्टॉप लॉस स्पॉट क्लोजिंग 75 50 75 50 का लगाएंगे और टार्गेट मुझे लग रहा है 84 85 तक यह जा सकता है और नेक्स पीग होगा ब्रेकाउट जो हुआ गोद्रिश प्रॉपर्टीज उसको अच्छा फॉलो त्रू मिला है तो यहां पे 2450 पॉटकस्ट अपला सकके 2650 2675 2650 तक के टार्गेट हम देख सकते हैं कि अनों के ट्रेड आपने नोटिस कर ले होंगे विनेर जानी ने एक आयोसी आपको देदिया और मार्केटिंग कंपनीज वाला ट्रेड एक दूसरा गोद्रिश प्रपर्टीज आपके पास ट्रेड है यह परशान सावंत की कॉल है इसमें आप ध्यान रख सकते हैं इसके तो हमारी तरफ से हो गए ठीक है दो परशान ने आपको दे दिये चार शेर एक मैं विनेर जानी का आयोसी को भी मान रहा हूं आयार सी टीसी कंदर थोड़ा उपर नीचे करना पड़ाएगा वो देखेंगे उसको ठीक है तो कुल मिला के पांच शेर इस कारक्रम में दो गै करें जादा ना कीजिए 20% इंडेक्स केंदर रखिए 40% स्टाक्स 40% कैश कुल मिलाके यही रंडीती के साथ अभी आप आगे भी बढ़ सकते हैं विरे बहुत शुक्रिया थैंक यू बेर मच कारकर मजूरने के लिए और शुक्रिया आपका प्रिशान सावंत आज अपने ट झाल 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 के एक नई रैली चालू करिये, और उसमें PSU बास्केट काफी अच्छा करता है, और उसमें से मने एक बुलिश कैंडिडेट चुना है, BEL, इसको बाई किया जा सकता है, 222 में, 209 का रहेगा स्टॉप लॉस, और 235 से लेके 250 का रहेगा टागेट, ठीक है, तो BEL जो है, वो प व्यू दे दीजे, कमोबेश आगे पीछे ही, ये दोनों स्टॉक का नजर आ रहे हैं, आज हम H.A.L. हंदुस्तान एनॉर्टिक्स लिमिटेड में अगर हम देखे हैं, तो लगभग चार पसंट की तेजी नजर आ रही है, पिछले पांस दिनों में सवा नौ पसंट ये चड़ाओं में एक तरह से पकड़ के रखा हुआ है, इसने अपने कंसिस्टेंसी को, तो बताएं, H.A.L. यहां से कैसा लग रहा है आपको, देखें, ट्रेंड तो बुलिश है, पर मेरे हिसाब से थोड़ा बेट करना चाहिए, स्टॉक थोड़ा सा ओवर तो इसमें एक अच्छी स्ट्राटेजी यह रहेगी कि सपोर्ट पे मिलेगा तो रिस्क रिबॉर्ड अच्छा रहेगा, इसलिए मेरी सला रहे रहेगी, आप थोड़ा डिप्स पे मिले तो एक अच्छा बाई रहेगा हैं थेक है, तो कोई गिरावट आती है, तो यहां पर मौका बन सकता है, नजरिया बुलिश है, पॉजिटिव है, लेकिन गिरावट का मौका आपको खोचना होगा, चलिए बढ़ते हैं आगे, नया वितवर्ष कार बाजार के लिए काफी उमीदें लेकर आया है, यह उमीद की जा रही है कि नया वितवर्ष भारतिय कार बाजा के इतिहास में पिछले साल के सबसे जादा लाँच के रिकॉर्ड को भी पार कर जाएगा, नय वितवर्ष में कौन-कौन सी कारें लाँच होने जा रही है, डीटियल्स के साथ हाजिर है, मेरे सहयोगी सुमित चत्रवेदी, सुमित बताएं, आखर कौन सी कारें कार बाजार में गुलजार होती नजर आएंगी. साथ ही साथ महिंदरा की थार, फाइव डोर थार, जो की अलग तरह की थार होगी, अभी टू डोर की है, वो फाइव डोर की होगी, हुंडा की अलकजार, जो सेवन सीटर है, उसको नया शेप दिने जा रही है, और मारूती की नई स्विफ्ट और डिजार आएंगी, ये कु साथ मेंदरा की इलेक्टिक वहिकल भी आने वाली है, और माइंदरा की एक्स्यूवी एडॉट एट भी आएगी, इस सब गाड़ियां इस साल आने वाली, पिछले साल भी काफी गाड़ी आएंगी, जाहिर से बाते कंपनियां हर काम कर रही है, ताकि कंजूमर्स को लुभा स्पेस है, जिसमें आटो इंसलरीज और आटो सेक्टर दोनों को अगर देखें, तो बड़ा शाइनिंग सेक्टर रहा है, और ना सिर्फ फेस्टिव सीजन में, बलकि हम देख रहे हैं कि थ्रूआउट अब तक जिस तरह का प्रदर्शन रहा है, उसमें हमने पिछले हफते देखा कि किस तरह से मारुती ने नया हाई बनाया था, रिकॉर्ड हाई पर पहुंचा, और एक हलका फुलका जो कहते हैं न कि हिच्चकोले लेने के बाद जो रफ्तार भरता है ये सेक्टर वो देखने लायक होता है, अन्शुल जी, आटो सेक्टर, आटो इंसलरीज जरा स चालू करना चाहूँगा, कल अदानी पोट्स का हमने आप्शन का कॉल दिया था, आप्शन के चैंपियन में, पॉपी एट रुपीस में, एटी एट का टागेट था, वहां पे टागेट अची हुआ है, थर्टी टू थाउजन का पुटेंशल प्रॉफिट है, तो वो बु करते आ रहा हूं, और साधे 12000 का पहला टागेट था, और साधे 12000 की ऊपर बड़ा बेजी प्रेक आउट इस स्टख़प में बना है, यह का Music के पास उसका टागेट लगबत 17000 के आसपास है, जो हमने बताया है, और उच स्था ए सपैर्रि में मारूत तक का टागेट मिलेगा लेकिन ट्रेडिंग पिक अगर एक मेरे को उठानी है तो मैं अशोक ली-लाइंड कहूंगा अशोक ली-लाइंड एप्रेल की एक्सपाइरी के लिए बहुत तेज लग रहा है monthly candle इसमें open low के साथ start किया है छे महने की consolidation के lows को इसमें मार्च में तोड़ा था और मार्च के हाई पर आके close किया है तो completely week-longs को shake out किया है और stock fresh up move दे रहा है 176 करेंट प्राइज है यहां पर buy कर सकते हैं 172 वा stop loss बनेगा 186 swing high है यह पहला target रहेगा 186 के उपर बड़ा breakout placed है 210-220 तक के लिए तो इन तीन targets के साथ buy कर सकते हैं लेकिन 186 का breakout में लेगा तब बड़ा momentum बनेगा ठीक है तो यह है सला इस stock पर अच्छा लग रहा बाकी जहां पर target शिट हो गए अब वहां क्या रड़नीती अपना है यह भी हमने आपको बताया अब रुक करते हैं हमारे अगले segment का option के champions और options के champion बताने के लिए हमाई साथ अरिहंत क्यापकी के रतनेश गोईल जी मौजूद है रतनेश जी थैंकि सो मच इचिनाव स्वदेश को समय देने के लिए बताए क्या रंडिती होगी आपकी तरफ से मुझे इसा लगता है कि metal में जो आज थोड़ासा consolidation देखने हो मिल रहा है या बाकी जो momentum में बरकरा रह सकता है इस वाले पूरे मंत के लिए metal सेक्टर में काफ़ अच्छा momentum बलेगा तो उसमें हिन का पर मुझे काफ़ अच्छा पोजिशन बिल्ट अप होते हैं यहां पर 315 कॉल लेने की सहला रही 14 रूपे के आसपास में 9 रूपे का stop loss हो 23 रूपे का target तो जो maximum loss होगा 26,500 होगा जो profit हो सकता हो सेथालीज़ा 700 यहां पर थोड़ा lot size बड़ा है तो थोड़ा सापना risk को तो थीक है तो रिस्क थोड़ा बड़ा है उसका ध्यान रखिए हिंद कॉपर 315 की कॉल खरीदे 14 रूपे के आसपास है 23 के लक्षी के लिए मिटल स्टॉक्स में मोमेंटम बना हुआ है आज दिखाई भी दे रहा है और इस strategy में जो अधिकतब मुनाफ़ा है वह 47,700 तक का हो सकता है इसी के साथ ही साथ तक सेभी का risk disclosure भी चला देते हैं आपके लिए कि अगर आप option में trade कर रहे हैं तो संहल के trade कीजे जो कि अभी रतन अधिक जी ने अपना व्यू भी शेयर किया लेकिन काफी सारे मेटल स्टॉक्स आज के दिन भी चल रहे हैं इसमें सेल देखिये यहां पर भी काफी अच्छी बाइंग 6% उपर है इसके अलाबा नालको में अच्छी तेजी देखने को मिल रही है आज भी कुछ चुनेंदा मेटल स्टॉक्स आज के दिन भी अक्टिव दिखाई दे रहे हैं अधिती जी क्या सला देंगे आप मेटल स्टॉक्स में स्पेशली सेल देखिये 6% उपर आप आचुका है कोई ट्रेड लेना चाहिए स्टॉक में मैं डिस्क्लेमर के साथ चालू करना चाहूंगा कि यह स्टॉक्स मेटल स्टॉक्स हम लोग कितने टाइम से क्लाइंट को रेकमेंड कर रहे तो मेरा वाप एक बायस है आप अपने फाइनाशल इड्वाइजर को कंसर्ट करें कोई डिसिशन लेने से पहले मेरा नजरिया काफी बुलिश है मेटल काउंटर्स पर और मेटल इंडेक्स पर मेटल इंडेक्स अभी चल रहा है 8659 मुझे लगता है यहां पर हर डिप एक खरीदारी का मौका रहेगा क्योंकि यहां पर जो टार्गेट बनके आ रहे है वो है 9000 से लेके 9500 तो इदर बट वो डिप खरीदने का मौका रहेगा और सेल की बात करें तो मुझे लगता है सेल को भी बाय किया जा सकता है शौट टम का व्यू नहीं बनाए थोड़ा सा लंबा नजरिया बनाए तो सेल को खरीदा जा सकता है 149.20 में स्टॉप लोस रहेगा इसमें 135 का और टागिट तो सेल में ये सला आपके लिए और आपको निफ्टी मेटल इंडेक्स दिखा देते हैं वो भी अपने दिंके उपी सतर पर कारोबार कर रहा है काफी अच्छी बाइंग इस वर मेटल स्टॉक में देखने को मिल रही है गोल्रिश प्रॉपर्टी से इक बार ये स्टॉक पर भी चर्चा कर लेते हैं काफी शांदार मोमेंटम बना हुआ है यहां पर भी और पिछली एक हफ्ते में ही करी 12% तरक की तेजी ये स्टॉक दिखा चुका है शांदार मोमेंटम बना हुआ है बाजार सुस्त है लेकिन इस वीच गुद्रिश प्रॉपर्टी में अच्छा ए सेल आप ही के शोपर मैंने 125 में रेक्मेंट किया था एक सो पचास के टागेट के साथ वह कंप्लीट हुआ है लेकिन अगर टॉप पिक में आप देखें तो वेदानता बनता है वेदानता में तेश महने का कंसॉलिडेशन रहा है एक सो तीन हफते का बेस प्रेक आउट आया इसमें बड़ी तेजी डेवलप होगी और गोदरिश प्रॉपर्टीस में आए तो दो महने की कंसॉलिडेशन रही है वीकली चार्ट पर है हैमर की फॉर्मेशन रही है वहां से सेकेंड वी को फॉलो थू है स्विंग हाई के आसपास आ रहा है स्टॉप 2541 का स्विंग हाई इसको अराम से टेस्ट कर लेगा इसके ऊपर जब प्रेक आउट आएगा तो तीन महने की कंसॉलिडेशन का ब्रेक आउट रहेगा 27,25 का टागेट रहेगा मेटल इंडेक्स भी स्वरी रियालिटी इंडेक्स भी काफी तेज लग रहा है और उसमें टॉप पिक DLF रहेगी DLF के बाद अगर सेकेंड स्टॉक में जब उठाना है तो गोद्रेज प्रॉपर्टी बहुत बहुत बहतरीन लोकेशन पर है बस इसको मंतली चार्ट पर फ्रेश प्रेक आउट लेना है पच्छिस सो चालिस का 27,25 टागेट आराम से लिगेगा ठीक है तो गोद्रेज प्रॉपर्टीज पर ये नजरिया अंशुल जी की तरफ से आता हुआ चले कुछ और स्टॉक को भी डिस्कस कर लेते हैं अंशुल जी मेरा सवाल आप से ही रहेगा तीन स्टॉक का मैं यहाँ पर जिक्र करूँगा एक तो NHPC आज देखिए लगबग सवा परसंट उपर है पिछले पांस दिनों में यह लगबग साड़े छे परसंट की तेजी दिखा चुका है दूसरा स्टॉक SJVN अगर हम आज के रफ्तार को देखें SJVN की तो यह सवा पांच परसंट से उपर इस वक्त यहाँ पर लगबग पांच परसंट की तेजी यहा हम इन्वेस्टर का अक्सर यहाँ पर हमने कई इन्वेस्टर को फंसे हुए भी देखा सुजलान एनरजी यहाँ पर पिछले पांस दिनों में लगबग 13% की तेजी यहाँ नजर आई है आज भी लगबग 1.5% के आसपास सुजलान एनरजी नजर आ रहा है बताएं इन स्ट खतम हुआ है वहाँ पर बुलिश हैमर कैंडल की फॉर्मेशन के साथ खतम हुआ है यहाँ फेब्रवरी का लोग पूरी तरीके से एब्सॉप करके जो करेक्शन आया था उसको एब्सॉप कर लिया है लोग लेवल से बहुत अच्छी बाइंग हुई है असी के आसपास और अब इस ट्व को एक फ्रेश प्रेक आउट की जगुवत है जो मिलेगा इसको इन नाइन टी-फ्री नाइटी-फॉर के ऊपर एक बार नाइनटी-फॉर तक आवएट कर लीजिए नाइनटी-फॉर जैसे ही स्टॉक निकालता है इसमें फ्रेश वीकली ब्रेकाउट बनेग strength SJVN में ज़्यादा है, monthly candle में open low के साथ शुरुआत किया है और previous month high cross कर रहा है, तो इसको current market price से buy कर सकते हैं, 132 पे stop loss आएगा इसका 122 का closing basis पे और target आएगा जो immediate swing high बना है 168 का, तो 160-165 की range को target ले लिजे और इसको current market price से buy कर सकते हैं, तीसा स्टोक आपने सुदलान बताया, सुदलान में दो मेने की correction थी और March में lower level से बहुत अच्छी buying आई है, last week of March में inside war साग weekly chart पे और वहां से second week of follow through move है, तो इसमें भी 42 के level पे buying कर सकते हैं, उपर में हलका सा resistance रहेगा 45.5 पे, उसके उपर जैसे निकलता है, stock में 60 रुपे तक की तेजी बनेगी, तो इसको भी current market price से buy कर सकते हैं, out of the three अगर एक stock buy करना है, तो any day सुदलान प्रिफर करना चाहिए, कि तीनों में सबसे ज़्यादा तेजी सुदलान में दिख रही है, ठीक है, तो almost ये तीनों stock अंशुल जी के radar पे और उन पर positive नजरिया, लेकिन सबसे ज़्यादा बेहतर नजर आता हुआ सुदलान, चलिए, बढ़ते आगे, कुछ और stock को अपने radar पर ले आते हैं, IDFC First Bank, आज हम देख रहे हैं कि सवा 2% की तेजी लगभग यहाँ पर नजर आ रही है, वहीं बाद करें, अगर हम एक और बैंक की, धनलक्षमी बैंक, आज सवा 3% की तेजी यहाँ पर भी बनी हुई है, धनलक्षमी बैंक में काफी टाइम बाद इस तरह की तेजी हमें नजर आ रही है, आदित्या, धनलक्षमी बैंक और IDFC First Bank, दोनों पर जरा अपना विस्तरित नजरिया दीजेए. देखिए मुझे लगता है, ओवराल बादार का टेश्चिर काफी पॉजिटिव है, और अभी बादार एक बेस बना के अच्छी तेजी कर रहा है, आप मिट कैप, स्मॉल कैप, लाज कैप, सबकी बात करें, और बैंकिंग का बहुत एहम रोल है, इसमें बैंकिंग लीड कर रहा है, और IDFC First जो है अभी टाइम से करेक्शन में चल रहा था, अभी ट्रेंड रिवर्सल यहां से दिख रहा है, तो IDFC First को बाई कर सकते हैं, 79.15 में, Stop Loss रहेगा 75 का, और टागेट रहेगा इसमें 84 से लेके 90 का, दूसरा स्टॉक धनलक्षमी बैंक, वो भी अच्छा बाई है, पर अगर कमपेरिटिबली बोल बिलकुल, तो दोनों ही स्टॉक जो हैं, वहाँ पर नजरिया बुलिश और एहम लेवल्स भी आपको आदित ने बताए, हलांकि पसंद जो है, उसमें रुजहान IDFC First Bank की और जुकाव आदित जी का जादा जादा बेतर IDFC First Bank नजर आता हुआ, पहराल यहां रुकेंगे एक सब ब्रेक के लिए फॉरण हाजिर होते हैं कुछ खास सेग्मेंट और कई सेक्टर और स्टॉक्स पर खास चाचा के साथ झाल अचंब लादा चाबन साथ झाल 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 ब्रेक के बाद आपका स्वागत है और चलिए अब रूख करते हैं हमारे अगले सेग्मेंट का व्याईपी शेयर हमारे साथ व्रिधी इंवेस्टमेंट से विवेक कारवा जुड़ चुके हैं विवेक अथाएं की सोमत समय देने के लिए बताइए क्या रनीती हो गया आपकी तरफ से गुड़ आपनोन देखिए पिछले दो जो विएटी होगा था उसमें ने शेल और एक देसी बैंक दिया था सेल बहुत अच्छा कर रहा है और एक देसी बैंक की रिकवरी कर रहा है तो वैसे ही उसका एक समझे ज़े के एक पीर गुरूपी है यह भी लाज क्यात है कोटैक क्यों बोल रहा हूं एक तो यह थोड़ा करेक्शन अलड़ी देख चुके इसमें और काफी समय से इंपक्त अप अगर कोटैक बैंक का लॉंटर्म चार्ट देखो तो आपको दिखेगा करीबन तीन एक साल से कोई रिटर्न नी दिया स्टॉक में और मुझे लगता है कि कंडर्पर्फर्मिंग स्टॉक था और बैंकिंग सेक्टर वापस रिकवर हो रहा है तो एक सेफ बिट के मानदा रूप में लीजिए इसको और देखेगे स्टॉक क्यों परफॉर्म नहीं कर रहा है अब तक लॉंग तर्म से क्योंकि एक तो सक्सेशन का इशू था हुदर ह अब भी और दूसरा यह की कंपनी अपने जो दूसरे बिजनर्स तरह एंची है इंशूरंस है वगरा उनको अभी तक डिमर्ज नहीं किया है या तर उनको अलग से लिस्ट नहीं किया है तो एक वैल्यू उन्लॉकिंग नहीं हुआ है तो एक रेंज में है तो यह रेंज के सब्सक्राइब को अच्छा मुनाफ़ा देखने का अनुमान है जिस तरीके से अब रिजल्ट्स और चुनाव पर फोकस रहेगा कोटक महिनरा बैंक जैसे कम्पनियों को यहां पर फायदा होगा तो यह सला आज की व्याइपी शेर में अब आगे बढ़ते हैं और इवर आटो स्टॉक्स पर भी नजर डालेते हैं शांदार तेजी वहां पर देखने को मिल रहे आटो शेर भी अपने उपरी सर पर है बज के चाहते हैं बजाज आटो तो तेज हैं उसके अलावा अन्या स्टॉक्स पर भी बात करेंगे अशोक लेलेंट अभी थोड़े देर पहले हमारे एक्सपर्ट सुझा भी रहते हैं अपने दिन की उपरी सर पर कारोबार कर रहा है तो शांदार तेजी बनी हुई है आटो श साथ अन्शुल आप सला दीजे मनें पर देखिए ऑटो स्टॉक्स लगबग सारे ऑटो स्टॉक्स तेज हैं जैसे आपने का हीरो मोटो को चोड़के वन ऑफ दी बेनीफीशरी इसका मनें भी रहा है मनें के मंतली चार्ट पर देखें तो ब्रीक आउट आया था जैन्वरी के मैंने में मार्च में कंसॉलिडेशन रहा है और एप्रेल के मैंने में फ्रेश ब्रेक आउट आ रहा है चार अफते की कंसॉलिडेशन से ये स्टॉक निकलने ही कोशिश कर रहा है एक माइनर रेजिस्टेंस इसका हाई इसके अराउंड आएगा 1975 के पास एक-दो दिन चालिश तक ये स्टॉक जाएगा ठीक है तो ये नजरिया MNM पे इस वक्त आता हुआ अन्शुल जी की तरफ से चलिए बढ़ते हैं आगे और अब अपने साथ एक और खास महमान को हम जोड़ते हैं हमारे साथ समीत चवहांड साब जोड़ चुके हैं समीत जी गुड आफ समीत जी आप तक आवाज पहुंच रही है क्या जी अपने जी अपने जी देखें स्टॉप स्पसिफिक काफी अच्छा रुजान है मार्केट में और दोनों साइट पर आपको यहां पर यहां पर आपको एक कॉंट्राबाय करना है तो यही हमें लगता है कि यह रेंज में अब लॉग एक शॉट साइट पर हमारे विद्धिन अपोच्टिस अम देख रहे हैं और अवर और मेटल स्पेस में कल से हमने काफी इक स्ट्रॉंग ट्रेक्शन देखा है उसमें एक अच्छा यहां पर ट्रेश एडप देख रहा है तो एनम्डिसी करेंट लबल पर बाइ इसमें प्राइविट बैंकिंग स्पेस में स्ट्रॉंग रिख रहे है इसमें कोटक बैंक जो एक अंडर पर्फॉर्मर रहा है उसमें हमें थोड़ा उसके इंपोर्टन रजस्टन अटरा अटरा सो अटरा सो पचीस के आफ़ पर काफी स्ट्रॉंग रिश्टन यह लेवर जब तक ब्रेक नहीं होता आपको थोड़ा बहुत हाय लेवर पर यह स्टॉक में नर्वसनेस दिखेगा और वही हम आज भी देख रहे हैं तो इसलिए शॉर्ट सैट पर कोटक बैंक होगा जिसमें स्टॉक लॉस 18-14 का होगा और टार्गेट 1700 का रहे है ठीक है तो यह नज की तेजी यहां पर देख रहे हैं लग एक फिस्दी की तेजी यहां पर नजर आ रही है लेकिन पिछले पांच ट्रेडिंग सेशन में अगर हम देखें तो बायो कॉन साड़े छे परसें के करीब यह स्टॉक चला है समित आपके पास ही आना चाहूंगा बायो कॉन क्यासा है लग रहा है डी यहां सब्सक्राइब है तो यह काफी यहां सप्लाई जोन में लास्टॉ कुछ महीनों से ये स्टॉप में देख रहे हैं तो इसलिए यूँन फॉवर्वर्ट ये स्यास के मोग थोड़ी एक्षेंड हो सकते हैं बढ़ ये दो सो पचासी या तीन सो का लेवल सरपास कर पाएगा कर नहीं ये थोड़ा साथ क्वेस्चनेबल है तो ये जब तक ब्रेक करने चाहेंगे इन फैक जिनके पास है वो थोड़ा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और 285-300 के आसपास तो डेफिनेटली आपको पूरे प्रॉफिट सिसमें बुक करने चाहिए ठीक है तो ये है सलाब बायो कॉन पर आपके लिए इस बीच कुछ और भी स्टॉक्स पर नजर डाले तो आयार सीटी सी में भी काफी अच्छा ट्रैक्शन बन रहा है साड़े तीम परसेंट आयार सीटी का स्टॉक इस वर्ट तो ऊपर है काफी अच्छी बाइंगया पर न ज़ार के ऊपर इस पर कारोबाल कर रहा है अपनी 52 वीक हाई की पास है मजूदा सर पर लेना चाहिए क्या स्टॉक को बिलकुल इस टॉक को बाई करना चाहिए मंधली चार्ट पर दो इंसाइट बार से ब्रेकाउट आ रहा है और वीकली चार्ट पर भी मुल्टीपल हैमर क की फॉर्मेशन थी और लास्ट वीक में एक्स्ट्रीमली टाइट और मैरो कैंडल थी जहां से ब्रेकाउट आया है 943 पर और ओपें लो रहा है मंधली चार्ट पर देखें या वीकली चार्ट पर तो पुरा मंथ ट्रेंड करेगा हाई इसका जो स्विंग हाई है 1049 यहां त आने के बाद थोड़ा सा कंसॉलिडेट करेगा तीन से पांच दिन और नेक्स्ट लेक ओफ रेकाउट में 1125 तक यह स्टॉक जा सकता है तो अगर आप फूचर इंडॉक्शन के प्लेयर है तो पूरी एक्सपाइरी के लिए यह बुले स्टॉक है इंट्राडे में अगर आप एंट्री ले सकते हैं इस स्टॉक में और नए हाइज बनते हुए दिखाई दे सकते हैं आया सीटी सी पर आगे बढ़ते और रूख करते हैं एक एहम खबर का ब्रामक विज्यापन मामले में सुप्रीम कोट में बाबा रामदेव और पतंजली के एमडी आचार्य बाल बाबा रामदेव योगा गुरू और पतंजली के एमडी अचार बाल कृष्णा को कड़ी फटकार लगाई है बाबा रामदेव ने अनकंडिशनल अपॉलजी दी है सुप्रीम कोट में पर सुप्रीम कोट ने उसके बावजूद काफी ख़ड़ा रुख अपनाते हुए प सुप्रीम कोट गया था और सुप्रीम कोट ने बुलाया था दोनों को योगी गुरू बाबा रामदेव और अचारेबाल कृष्णन दोनों को बुलाया था सुप्रीम कोट में तो यही सब हुआ है आज सुप्रीम कोट में दोनों की अपेरेंस से उसके बाद कड़ी फटक पतांजली फूड के से रिलेटेड आती हुई और काफी समय से स्टॉक सुर्खियों में हैं इस खबर के चलते आज हम थोड़ा दबाव भी देख रहे हैं पिछले एक महीने से अगर देखे तो स्टॉक में करेक्शन है 13% ये स्टॉक तूट चुका है पतांजली फूड का इन अब उन्हीं क्या सला देंगे अप अदिकर पूजा जंड देंगे अब जितना अम चार्ट स्टॉक से देख रहे हैं वसी ये तो क्लियर इसका शॉट तो में तूम जो ट्रेंड है वो निगेटिव साइट पर है और रेसेनली ये स्टॉक में जो एक रेक्शन आएं उसके कि हमें लगता है कि हाई लग पर पर प्रेशर होगा और एक लेंग उसका युनू करेक्टिव फेस का यहां पर आगी जाके अनफोल्ड हो सकता है तो इसलिए बांस बैग पर 1450 1550 के रींज में एग्जेट करने की इसमें सलाहत देगे क्या इंशॉरंस को पीज पर भरोसा किया चा सकता है क्या मैंने जो इंशॉरंस परिसी ख़ली है वो जरी है क्यों कैश्टने सोड़ी कि बावजूर्दी मुझे अस्पिटल की धख्ये खाने करते हैं ऐसे बहुत सारे इंशॉरंस से जड़े सवालों के चल्चा होगी इंशॉ यह बहुत कुशी मुल रही है मुझे यह सुनके कि ET9 जैसे एक जाना पहचाना मीडिया कॉंगलरमेट इंशॉरंस महाकुम खंड़क कर रही है इस देश में इंशॉरंस का अवेरनेस बढ़ाना बहुत ज़रूरी है ET9 एक पुरा दिन का एक समेलन और्गनेस कर रहा है महाकुम के नाम पे जहां पे अल दी स्टेकोल्डर्स अव इंशॉरंस इंड़स्ट्री आएंगे उदर और बहुत सारी चर्चा होगी इंशॉरंस के बारे में हमारी शुब कामना है आपका महाकुम के लिए जे हाँ देखना मत भूलिए इंशॉरंस महाकुम 6 अपरेल सुबह 10 बजे से लगातार शानदार कवरेज आपको मिलेगी तमाम आसान भाशा में जानकारियां बहुत सारे पैनल डिसकुशन आपको देखने को मिलेंगे बढ़ते आगे जीस्टी दरों को तरक संगत बनाना नई सरकार की बड़ी परात्मिकता होगी इस पर और जादा जानकारी के साथ मेरे सहोगी प्रकाश शप्रिय दर्शी जुड़ चुके हैं प्रकाश हम लकातार देख रहे हैं कि सरकार जो है वो अपने अगले मिशन की त देखे सुत्रों के हवाले से हमें जानकारी मिल रही है कि नई सरकार और जीस्टी काउंसिल के लिए जीस्टी के तहट रेट राशनलाइजेशन जो है वो प्रत्मिकताओं के लिस्ट में सबसे उपर रहने वाला है सुतर हमें बता रहे हैं कि GST के अंदर comprehensive rate rationalization से समन्दी जो प्रस्ताव है उसके उपर GOM की जो पहली बैठक है वो लोग सभाचुनाओं के बाद हो सकती है जैसा कि आपको पता है कि वित्मंत्राले ने rate rationalization के ऊपर जो GOM है उसका पुनर गठन किया है और अभी तक हाला कि उसकी एक भी बैठक नहीं हुई है लेकिन लोग सभाचुनाओं के तुरंत बाद पहली बैठक होने की संभावना है साथी साथ GST काउंसिल के लिए चुनाओं के बाद जो पहली बैठक होगी उसमें प्राइरटी लिस्ट में rate rationalization को प्रात्मिक्ता मिल सकती है और कौन-कौन से ऐसे important फैसले होंगे वित्वर्ष के दौरान इसके उपर भी चर्चा होगी और उससे संभधित रनीती तयार की जाएगी इसके लावा सुत्र हमें इस बात की भी जानकारी दे रहे हैं कि जो शुरुवाती प्रस्ताव है उसमें कुछ slabs को merge करने की भी बात है जैसे कि जो 12% slab है और 18% slab है उसको merge करके 15% का एक नया slab बनाने का प्रस्ताव है साथी साथ हाला कि जो 28% का slab है उसमें माम होंगे और इसके पीछे की वज़य है कि सरकार और GST काउंसिल दोनों का मकसद यह है कि जो एवरेज GST कलेक्शन है उसमें बढ़ोतरी की जाए इसके लावा वित मंत्राले ने यह टागेट रखा है कि जो एवरेज GST कलेक्शन है उसको बढ़ाकर 1.9 लाग से 2 लाग क् पे था लिहाजा इस बात को ध्यान में रखते हुए रिट रैशनलाजेशन का जो मसला है वो काफी इंपॉर्टन हो जाता है क्योंकि सरकार को और काउंसिल को भी इस बात की उमीद है कि दरों में कटवती करने से उसको रैशनलाइज करने से और ओर आल GST कलेक्शन बढ़ा बहुत शुक्रिया करेंगे प्रकाश आपका इस एहम जानकारी के लिए चलिए बढ़ते आगे एक और खास सेग्मेंट आपके लिए लेकर आते हैं और ये है मुनाफिक आप्शन और आज जब मुनाफिक आप्शन बताने के लिए हमारे साथ हैं यह सेक्यूरिटीज के अमित त्रिवेदी अमिजी गुड आप्टोनून बताईए आप्शन की रणनीती आज के लिए क्या होगी अप्शन के साब से सेमेंट पे ध्यान रखना चाहिए है स्पेसिफिकली अमबोजा सेमेंट पे अमबोजा सेमेंट पे लास्ट वीक की अच्छा एक अक्षन आया था और उसके बाद ये वीक में अभी देखा जाया है तो उसमें पॉसिटिव फोलोग थ्रू भी आ रहा है तो अबरल मुझे लग रहा है कि अमबोजा सेमेंट उपर में 670 से 680 तक आ सकता है तो अब यही सेरीस का अमबोजा सेमेंट का 620 का कॉल आप्शन भाई कर सकते हैं दसका स्टॉपलोस रखना चाहिए है और अपसार टारगेट जो मैं देख रहा हूँ पचास तक के देख ठीक है तो यह राय इस वक्त आती हुई बहुत बहुत शुक्रिया अमबोजा सेमेंट पर आप्शन की रणनीती एहम लेवल्स टारगेट आपके सामने हमने रखे हुए हैं लेकिन आप्शन की दुनिया में याद रखिए कि बहुत जोगिम है सेबी का रिस्क आपके लिए अपने फिनेशल एडवाईजर की सला के आधार पर और तमाम तैयारी के बीच ही इसमें सला दी जाती है क्योंकि नुक्सान जो है वो रिस्क बहुत जादा है चलिए अब कुछ और एहम खबरों की और बढ़ेंगे लेकिन इन सब के बीच में आपको बता दें आज भी यहाँ पर एक परसंट से जादा की तेजी नसर आ रही है और इसके साथ ही दो और स्टॉक में इसमें आड करूँगा बीपी सील और डीवीज लैब अंशुल जी SDFC बैंक को पहले राय दीजिए उसके बाद बीपी सील और डीवीज लैब पे भी नजरिया दीजेगा देगे प्रशान जी कल जब क्लोजिंग शोर में में लाइफ था तब भी मैंने कहा था कि SDFC बैंक को BTSD करके चलना चाहिए जिसका टागेट अल्मोस्ट अचीव हो गया 1490 के राउंड इसमें 38 डेज का कपनानल पैकिन का ब्रीक आउट है 1470 के राउंड जिसका पहला टागेट गैप क्लोजिंग है 1530 पे इदर यह स्टॉक गिर रहा था तो एक गैप छूटा कि 1530 तक फोल्ड करना चाहिए दूसरा BPCL आपने बताया है monthly चार्ट पे BPCL में inside बार की formation है और थोड़ा सा contraction अभी भी चल रहा है weekly चार्ट पे इसको एक breakout की जगवत है 625 के उपर इसमें breakout आएगा 625 निकलता है तो इस टॉक में लॉंग करके चलना चाहिए स्विंग हाई 662 का टागेट रहेगा और उसके उपर निकलता है तो तेजी थोड़ी extend होगी बट फिलाल के लिए 660 का टागेट लेके चलना चाहिए लास्ट डिवी स्लैब जो आपने का डिवी स्लैब पे बहुत ज्यादा bullish यू नहीं है इसमें बहुत लंबा करेक्शन आ स्विंग के राउंड है वहाँ पे स्टॉक अटक सकता है तो इसको एवाइट की सला देगा ठीक है तो यह सला है तबाम स्टॉक्स पर एक पार टाटा कंजूमर प्रोड़क्ट देखते हैं तीम परसंट उपर यह स्टॉक आ चुका है क्विकली समी जी इसके चार्ट देख है उसके इंपोर्टन सपोर्ट जो रिट्रेस्पेंट है और उसका एटीनाइड एक्स्पोनेशन मुलिए प्रिसाइजली अगर हम देखे तो ग्यारा सो हजार रसी की रीज में वहीं पर लास्त तीन चार्ट इनों से यह स्टॉक नहीं कई एक कान्सॉलिडेशन दिखाया तो अगर कोई जिनों अज़ ट्रेडर अगर कोई यहां पर बाय करता है तो स्ट्रिक्ट शॉप लॉइट पोर यह इसके नीचे वापस एक ब्रेकडाउन इस टॉप में कंफॉम हो सकता है तो इसलिए बंजरो एट पोर के स्टॉप लॉस एगर कोई करता है तो 1160 65 के से टा अंशुल जी डिक्सन टेक्नोलोजीज अपने आल टाइम हाइपर कारोबार कर रहा है 7840 पर शांदार रनप इस स्टॉप में भी देखने को मिला है पिछले 6 मेने का अगर हम चार्ट आपको दिखा पाए 47% की तेजी यह स्टॉप अभी तक दिखा चुका है जैनुरी से ले थोड़ा करेक्शिंग के बाद यहां पर एंट्री ले दिखे पुजा जी आपके चैनल पर एक प्रोग्राम हुआ था जिसमें डिक्सन टेक्नोलोजी के मैनेजमेंट का इंटर्विव हुआ था मैंने उसको जब सुना था तो वो बहुत बुलिश थे मार्केट पर और मार्केट शेयर पर और उसी का रिफ्लेक्शन चार्ट पर भी देखने के लिए मिल रहा है एक्स्ट्रीमली स्ट्रॉंग चार्ट्स हैं इसमें मल्टी मंत का एक राउंडिंग बॉटम का ब्रीक आउट आया था 6237 पर जिसका टागेट निकल के आता है 9500 का अभी मिडवे है मंतली चार्ट पर टागेट से तो यहां से दो से तीन मैना लग सकता है इस टागेट को अचीव होने 9500 का बट एक्स्ट्रीम शॉट टर्म में अगर बात करें तो थर्ड वीक है जहां पर रैली आते हुए टी मिलेगा वहां पर इटली शॉट टर्म के लिए प्रॉफिट बुकिंग करके फिर डिप्स पर लॉंग एड़ कर सकते हैं 9500 तक का व्यू है मंतली चार्ट पर जरिया डिक्सन टेक पे और यहां पर खरीदारी की सला लक्ष जो हैं वो बड़े हैं वो भी आपके सामने अच्छुल ची ने रखे चलिए एक स्टॉक जरा आपके सामने लाएंगे तानला सलूशन्स आज देखिए सवा 11% भाग चुका है यह स्टॉक का आज के आज जबर तानला सलूशन जरा एक विस्तृत नजरिया दीजिए कैसा लग रहा है आपको अगर सेम वॉल्यूम एक्टिविटी अगर यह स्टॉक मेंटेन रखता है और फिर यह प्राइजिस 975,000 के लेवल सरफास कर रफाता है तो फिर आपको कहीं हायर जो उसका क्लस्टर 1150-1200 का वहां तर यह स्टॉक जाते हुए देख सकते हैं तो नेक्स्ट एक दो दिनों मे पेज़ टॉक में फॉलो बाइंगा ना काफी इंपॉरर्ट रहे है खोड़ा सा आपको यहां पर इंतजार करना चाहिए हजार तक के जो लेवल है वहां तक उसके बाद एक बार फिर हम इस पर चर्चा करेंगे बढ़ते हैं एक ऐहीं खबर आपके लिए लेकर आते हैं डी मर्जर खादे हैं आज आदित्या बिरला फैशन मे जोरदार तेजी है आखिर डी मर्जर की पूरी जानकारी क्या है क्या है डीटेल हमारे साथ अशिशा जुड़ चुके हैं अश्रिशा बताएं आखिर क्या है de-merger को लेका details जी हाँ अधित्या बिरला fashion and retail ने बड़ा de-merger announce किया है Madura Retail अब एक separate entity, listed separate entity होगी 1 is to 1 का de-merger ratio होगा यानि अगर आपके पास एक share है अधित्या बिरला fashion and retail का तो आपको एक share Madura fashion and retail का भी मिल जाएगा याद रखे ये de-merger entity का revenue share as a percentage of total revenue देखे तो two-third के आसपास आसा है तो बड़ा de-merger announcement है जिसके चलते stock में भी आज काफी अप्मूव दिखाए दे रहा है लेकिन Madura fashion की बात करे तो cash flow positive entity रहेगी return ratios भी काफी ज्यादा है और इसके साथ ही साथ de-merger के बाद Aditya Birla fashion जो de-merger entity रहेगी वो भी अपनी balance sheet position strengthen करना चाहता है जिसके चलते fundraising plans भी consider करेंगे तो काफी value unlocking proposition है जिसके चलते Aditya Birla fashion and retail मैं आज करीब करीब 12-13% का उच्छाल देखने को मिल रहा है इसके अलावा Madura fashion में कौनसी brands रहेंगी उसकी बात करते हैं Louis Philip, Van Hussain, Alan Solly, Peter England, Reebok, Forever 21 जैसी कुछ brands है जो de-merger new entity create होगी उसमें रहेंगे उसके साथ ही साथ Aditya Birla fashion and retail में भी काफी segments है सबसे पहले value retail जिसमें pantaloons और style up जैसी brands है ethnic portfolio में TCNS clothing जो उन्होंने recently acquire किया था सब यह साची मसाबा जैसे कुछ brands है जो ethnic clothing के angle में रहेगी इसके अलावा de-merger की क्या reasons है क्या वज़ा है वो भी company ने highlight किया है सबसे पहले value unlocking combined entity में debt काफी ज्यादा थी तो de-merge करने से वो company को फायदा होगा उसके साथ ही साथ valuations काफी stagnant रहे थे तो अब de-merger के चलते valuations में भी inch up देखने को मिलेगा इसके अलावा company streamline करना चाहती थी अपना structure तो काफी simplified structure अब बन चुका है तो काफी सारे advantages company देखती है de-merger के चलते जिसके चलते stock में भी आज उच्छाल देखने को मिल रहा है all in all काफी अच्छा value unlocking proposition है जिसके चलते street rejoice कर रही है और याद रखे अदित्या बिल्ला fashion and retail अखेली company नहीं है अदित्या बिल्ला group से जिसने ऐसा बड़ा restructuring announcement recently announce किया है ultra tech cement, vodafone idea, grassim जैसे कुछ और companies भी है group में से जिसने बड़े restructuring announcements हाल ही में announce किये है बिल्कुल तो ये पूरा दित्या बिल्ला fashion की deemer just related एक पूरा analysis हमने आपके सामने रखा और आज stock में काफी अच्छी तीजी भी देखने को मिल रही है तो इस पर नजर रखिए चलिए अब रूख करते हैं हमारे अगले segment का power play अच्छी पहले आप से शुरूबात करेंगे बताइए आप करेड़ा पर कॉंसे स्टॉक्स हैं पूजा जी पूरे शो की थीम अगर हम discuss करें तो लगभग सभी मिटल्स पर बुलिश है और मिटल सक्टर काफी तेज भी लग रहा है और हमने विदानता topic discuss कर ली है तो second best stock जो इस लिस्ट में आता है वह है national aluminium यहाँ पे previous month low के आसपास rejection मना था और हम वहाँ से बहतरीन rally लेते हुए previous month high के आसपास आ गया है फ्रेश ब्रेक आउट बनने की कगार पर यहां से stock 180-185 तक जा सकता है 165 की current market price पर बाई कर सकते हैं एक से दो दिन का view है 172 का target रहेगा लेकिन अगर एक से दो हफ़ते का समय दे सकते हैं तो 180-185 तक की stock अराम से test कर लेगा अब बताईए तो पाँ से लिए नाशनल यह दूनिया थीक है तो वेदानता और उसके बाद नाल को 185 तक के लेवल सिहां पर देखने को मिल सकते हैं नाल को में समीथ आप के पास आएंगे आप बताये कॉंसे स्टॉक्स पर चेड करने के सला देंगे अब देखे पोजा यह पर एंए नम डिक्सी में लाउंग वोटक में शौट अल्रेडी सजिश्ट कर गया तो यहां पर एक बादर मार्केट लिए तो यहां पर एक बादर मार्केश यह स्टॉक में देखा था बट अभी कहीन है कि यह उसकी जो आप्रेंड है वो रिजूम करते हो दिख रहा है आज उसने लगबग एक तिर्ड महीनों का जो पास रखना है तो यह नजरिया हमारे एक्सपर्ट का एहम स्टॉक्स पर बहुत बहुत शुक्रिया समीच जी इस अब दब मुझे और मेरी सहयोगी पूजा त्रिपाठी को आप इस शो में इजासत दे सकते हैं लेकिन आगे क्लोजिंग कॉल्स देखना मत भूलिए आप देखते रहे हैं यह टी नाव सुदेश नमस्क्राइब कि अर्फे बहुत करीआए यह बै। कि आपके अर्फे हैं यह स्टॉदेश जी इस यह जो पार बहुत वोड़ोरी को आपुदेश दॉक्स कार्णलीं झाल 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 प्रस्टीज एस्टेट्स पांच परसंट दोडा प्रसंट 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 पर प्रसंट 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 पिछले चार घंटे से निफ्टी में करीब-करीब 50 अंकों के दारे में कारबार हो रहा है हाला कि 22,400 के स्थर को वह खुबी हुल्ड करने की कोशिश कर रहा है निफ्टी और इस कोशिश में सबसे ज़्यादा रंग अगर किसी शेयर का है वेटरिज के लिहासे तो वो है SDFC बैंक करीब-करीब 1% के आसपास की तेजी आज हमें वहाँ पर देखने को मिलना है और कुछ-कुछ और टो शेयरों से भी सपोर्ट है MNM और बजाज और लेकिन रिलाइंस और IT शेयरों का सपोर्ट बाजार के लिए आज गाएवे इसकी चलते हम देखने की आज रंग थोड़ा-थोड़ा फीका है और निफ्टी बैंक भी सपाट है क्योंकि जो और बड़े बैंक है आईसेसी बैंक या फिर एक्सिस बैंक, कोटक बैंक वहाँ से आज बाजार पर हमें दबाओ देखने को मिलना है सवाल यह है कि क्या आखनी के घंटे में बाजार में थोड़ी यहां से तीजी बढ़ेगी फिर से बाजार पांसो क्या आसपास तक निफ्टी पहुँचेगा इसका जवाब लेगे अपने एक्सपोर्ट से साथ ही आपके लिए कमाई के धेर सारे शेयर भी जानेंगे नमस्कार आपके साथ महीं अभिशीक और मेरे साथ हैं मेरे सेयोगी दिंपी कालरा आगे बाजने से बाजने यह देख लेते हैं कि शोव में आगे हम खास क्या करने वाले हैं थोड़ी दिर में हम लेकर आएंगे क्लोजिंग ट्रेड़ दो बच के 35 मिनट पर दो बच के 44 मिनट पर आप्शन का एक धमाकिदार शेयर लेकर आएंगे आप्शन के चैंपियर में समझते हैं 3 बच के 5 मिनट पर और आखिर में events to watch होगे 3 बच के 20 मिनट पर corporate या फिर वो events जो बाजार पर असर डालते हूं जो बाजार को कहने कहीं परभावित करते हूं चूते हूं और आप उनसे जुड़े हूं उनके मातशीत करेंगे 3 बच के 20 मिनट पर लेकिन फडापट प्लूक का दायरा है रींज में कारोबार कर रहा है आज में सुस्टी देखने को मिल रही है ग्लोबल वाजारों सी व्यासंकीत कमजोरी खैई थे और गिफ्ट निफ्टी ने भी तोड़ी से सुस्टी के संकीत दिए ते उसी से क्यूल लेते विंव पर्शन नीचे है आई से सी बैंक का शियर दोनों ही बेटेज फिलिया से बढ़े क्रूशियल बैंक से हैं रियल एस्टेट मेटल और सरकारी कम्पनियों में आज खरदारी का रुख देखने को मिल ला है और रेलवे वाले शियर भी कुछ कुछ चुनिंदा चल लें आयर से ट जिस तरह से मौसिम भाग का कल पुरवा नुमान आया था कि अपरेल से जून के महिने में अलनीनों के स्थिती बनी रहेगी और सामाने से ज्यादा तापमान रहेगा तो गर्मे बढ़ने के आशंका से हम देखने की कूलिंग सेग्मेंट वाले जो शियर हैं सिंफनी 9% उप कर लें तो इनफोसिस में, HCL टेक में ये कुछ ऐसे शियर सें जहां पर कमजूरी हो और फार्मा की बात करें तो सन फार्मा, सिप्ला ये कमजूरी के साथ आज कारोबार करते हुए दिख रहे हैं एक परसंट के आत्पास की नर्मी इन दोनों ही शियरों में आज दिखाई दे रही है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, एक्सपर्ट को अपने जोड़ेंगे, उसके पहले ये जान लेते हैं कि क्या निफ्टी की रंग यहां से बदलेगी, अगले एक घंटे के ट्रेड के दोरान, आकड़े किस तरह से फॉर्म हो रहे हैं, डिमपी समझते हैं, बाईज को थोड़ा सा साइडवेज होना होगा, और नए फ्यूल लेके आना होगा, मैंने एक वर्ड में इस्तिमाल किया था कि फ्यूल आपके पास कम है, और यहां तक जब तक आये हो, इस सारा फ्यूल आप खर्च करके आये हो, थोड़ा पोजिशन लाइट लेके आये थे और नोटिस करा था कि मैंने अपने लाइफ में पहली बार पचास परसंट का ओपन इंटरस्ट, फर्स्ट डिवदा सिरीज कटते हुए देखा था, यानि कि हट रहा था उसमें से, मंदड़ियों को बाहर फैक रहा था, आज आप बैंक निफ्टी का फ्यूजर्स देखोगे, वो डाई तीन परसंट है, कल कहां पचास परसंट और कहां आज का तीन परसंट, तो जो ओपन इंटरस्ट का बदलाव है, ओपन इंटरस्ट कहने का मेरे मतलब है कि वो खारे सारे खुले सौदे, जो भी मार्केट के अंदर सेटल होने के लिए जाएंगे, तो उससे आपको काफी हर्त तक आइडिया लग जाएगे, एक तो डेफ्थ कितनी है, सौदे कितनी है, और किस तरफ पलला जुक रहा है, भारी हो रहा है, आज आप दोनों का प्राइस एक्शन देखो, आपको कुछ नहीं दिखेगा, तो प्राइस एक्शन और वाल्यूम एक्शन, दोनों स तो भे आपको FIS की होल्डिंग बताई थी, उस होल्डिंग में मेरे को लगता नहीं कोई बड़ा चेंज आएगा, आज शाम तक, दूसरा पॉइंट, पुट कॉल रेशो में कोई खास बड़ा बदला, कुछ नहीं हुआ, तीसरा पॉइंट, क्या लीडर्शिप में एक दो शेर हैं, इसे जो लीडर्शिप दे रहे हैं, यस दे रहे हैं, एचलि एसी बैंक, चोथा पॉइंट आपके स्क्रीन पर चल रहा है, अडवांस डिक्लाइन रेशो, अभी भी आपके फिवर में, आप डबल से ज़्यादा तेजी वाले शेर लेके बैठे हो, फिर इंडिया में calculate करोगे, तो कम से कम 30-40% तूड़ चुका है, आपको fear कम कर रहा है, आपके highs लगवा रहा है, बार बार, लेकिन इसका मतलब ये भी है, कि market में आगे चलके sideways consolidation में भी डाल देगा, आपको ये, बिठा देगा, क्योंकि इंडिया विक्स प्रॉक्सी चलता है, इसको कम से क बार, तेरह तो आपके basic requirement इतना तो चाहिए ही चाहिए आपको, आप जो आज feel low कर रहे हो ना, ये कुछ-कुछ इसकी वज़े से भी low कर रहे हो, जो आप इंडिया विक्साज dip लगा हुए नीचे, रही बार structural problem की, वह ऐसा कुछ दिखनी रही है, और रही बार data के favor की market नहीं तो औरते निफ्टी पे तब तक हम कभी भी buying on dips कर सकते हैं, जिनके पास है, उनको hold करना चाहिए, target भी clear है, पहला target बैंक निफ्टी पे वह 47800 का होगा, फिर 48000 का होगा, और निफ्टी पे जो target होगा पहला, वह 22500 का होगा, फिर 6500 का होगा, हो सकता है ये बात जो मैं आज बोल रहा हूँ, ये मैं कल भी बात बूलू, तो आप अच्छे से note कर लिजेगा, buying on dips का market है, levels मोटा मोटी notice हमने करवाती आपको, गिरावट पर खरदारी वाले वाजार है, बाइस पांस सो, बाइस साढ़े छे सो, यहां से निफ्टी के लिए आपके target बनेंगे, टेक्निकल एक्सपोर्ट्स हैं, रुचित जैन, राजेश पालविया और रतनेश गोयल, आप सभी का बहुत शुक्रिया, स्वागत हीटीनों सुदिश पर, लेकि चलिए शुरुवात कर लेते हैं, closing trades के साथ, राजेश जी शुरुवात आप से करना चाहेंगे, नमस्कार, बताएए कौन सी शेयर्स हैं आपके रडायर पर, क्या खरीदे की आप सला दे रहे हैं? अबिशेख जी, गुड़ आफ्टरून अभीशेख जी, गुड़ आफ्टरून एवरिवन, सो देखिए, पहला स्टॉक जो हमें पसंदा रहा है, वो है CDSL का, अगर हम देखे तो जिस तरीके से मॉमेंटम बना है, मार्केट में, CDSL में, अगर हम देखे, पिछले कुछ दिनों में लोर साइट से ग्रेस बना के स्टॉक ने वापस जिस तरीके से रेली पकड़ी है, यहाँ पर हमें लगता है, यह स्टॉक में अब वापस अपने अल्टाइम हाइट रेजेक्टर की तरफ बढ़ते वे दिखेगा, तो पोजिशनल ही जिने रखना है, उसके लिए तो हमें लगता है, यहाँ पर टार्गेट 2000 प्लस तक के भी आते वे दिखेंगे, लेकि ट्रेडिंग पॉइंट अब इस है, जो हम एक्सपेक करने टार्ग पे ब्रेक आउट आते वे दिखाए, डेली चार्ट पे 20 डे मुविंग एवरेज के उपर आज सस्टेन होते वे दिख रहा है, डेरिवेटिव डेटा में आज लॉंग बिल्ट अप के साइन है, तो एक अंडर परफॉर्मिंग स्टॉक में एक रिवर्सल के साइन यहाँ प इंडियन होटल, यह स्टॉक के साथ जाना चाहिए, स्टॉक में जिस तरीके से बाइंग इंट्रेस्ट बनावा ओल टाइम हाई ट्रेजेक्टरी पे स्टॉक ट्रेट कर रहा है, करेक्शन के बाद स्टॉक ने पिछले 50 साथ ट्रेडिंग सेशन में जो रिकवरी दिखाई ह इंडियन होटल में, यहां से हमें नियर टर्ब के टारगेट लगता है, 630 तक आते वे दिख सकते हैं, स्टॉप लॉस रखना होगा करीब 599 के आज पास ठीक है, इंडियन होटल्स करीब करीब 5500 रुपे के इस तरह से लगातार, इसमें बाइंग है, कोई थकान के संकीत नहीं है, 607 रुपे पर जाकर अब यह शेयर ट्रेड कर रहा है, 630 रुपे का टारगेट आपके लिए, IDFC फॉस्ट बेंक और तीसरा शेयर CDSL, प्लैटफर 1880 रुपे का भावे, 2.5% के आस-पास की मजबूती है, तो तीन शेयर राजियर जी की तरफ से, रतनेश जी, आपके लिस्ट में कौन कौन से शेयर से, आपके पास भी क्या सारे के सारे तेजी वाले खिराड़ी हैं? गुड़ आपिशेकी, गुड़ सभी को मेरा नमस्कार, दर्शाव को नमस्कार, डेफिनेटली बाजार में इस तरह का मुमंटम है, बले निफ्टी कंसरोडेशन वा पर जो स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन बना हुआ तो उसमें तीजी के ट्रेड रहेंगे, तो पहला तो स् सब्सक्राइब के टार्गेट मुझे सीडी एसल में दिखाई देते, सेकेंड में जो रहेंगा, जो आटो सेक्टर उसमें से मनम, मनम में वापीस से कंसरोडेशन वापीस एक ब्रेकाउट के लिए तैयार है, तो मनम में मुझे इसा लगता है कि यहां पे दो जार तीस तक क टार्गेट आ सकते है, तो नी सो बीस रुपे के स्टोक रॉस के साथ मैं. और अब टॉप गिनस में यह है, रुचित आपके रड़ार पर कौन से शियर हैं, आप क्या खरीदने की सला दे रहे हैं? तो मार्केट के साथ साथ जब मिड्कैप्स करेक्ट हुए, तो उसके साथ साथ प्राइज वाइस करेक्टिव फेज में देखे, तो कोई अब यह पिछले कुछ दिनों से एक रेंज में था और वो रेंज का ब्रेकाउट आज यह स्टॉक अब भी दे रहे हैं, आज वाल्यूम्स भी इंफेक्ट प्राइज अप्मूव के साथ साथ अच्छे हैं, तो केमिकल्स के स्टॉक्स भी एक्टिव हो जाएंगे, आप आप देख भी रहे हो कि काफी सारे टेक्निकल एनलिस्ट की कॉल्स में SRF भी होगा, काफी सारे दीपक नाइट्रेट भी देख रहे होंगे, एक शेर है जो थोड़ा पिटा हुआ था, यह कहें कि उसका एक क्वार् प्राइस के अंदर आ गया होगा ना सब कुछ, अभी तो कहना केमिकल्स का वापिस से थोड़ा साइकल टर्न हो रहा है, कुछ चाइना का भी नंबर अच्छे आ रहे हैं, कुछ अपने डुमेस्टिक कारण भी अच्छे बन रहे हैं, और जारतर पियर्स, सिर्फ यूपील नहीं और भी चल रहे है, सर इस कंपनी को आप कैसे रेट करोगा आउट अफ टैन, इस समय इस भाव पे, चार सुपर चतर पे, पहली बात तो मैं यह कहूंगा कि देखे, यूनाइटिट फॉस्फरस पिछले साल मेरी क्याल से काफी खराब प्रदर्शन के कारण उसको ओप यूपियल से रिलेटेड नहीं है, आपने सही कहा कि एंटार अग्रो केमिकल सेक्टर में एक मंदी का माहूल था, जून का कॉर्टर देखिए, डिसेंबर कॉर्टर, सेप्टेंबर कॉर्टर, यह सारी कॉर्टर में मार्केट्स बहुत डाउन था, तो अभी मेरे ख्याल से जो भी प्राइस आपको दिख रहा है, वो ज्यादा तर नेगेटिवस को डिसकाउंट कर चुका है, मुझे लगता है कि अगला सीजन जब आएगा, डिमेस्टिक मार्केट्स के लिए, एग्रो केमिकल का एप्रिल टु सेप्टेंबर का इनका फर्स्ट आप जो होता है, वो मेरे ख्याल से थोड़ी सी कौन्टिटी एकुमलेट करें, क्योंकि भी सारा मार्केट इसके अगेंस्ट है, और कंपनी फंडमेंटली बहुत स्ट्रॉंग है, लेकिन ग्लोबल मार्केट जैसे लाटन अमेरिका, उसके बाद यूएस, येरोप, यहां पे भी बड़ी मात्रा में एक्सपोर्ट करते हैं, तो मेरे ख्याल से यहां पे थोड़ा सा पोजिशन आप आड़ कर सकते हो, ओबिसली थोड़ा सा टाइम लगेगा, एक ख़त कॉर्टर के लिए शायद आपको इंतजार करना पड़े, बट अगले 6-12 मिने में आपको एक अच्छा बाउंस बैक को मिल सकता है, मेरे ख्याल से कम से कम 550 एक फ़र्स टागेट बन सकता है, जो कमफर्टबली एच्छीव हो सकता है. फिफ्टी तक तो आई जाना चाहिए, शेयर देखिए, इसका बेस बना है, मैं टेक्निकली बेसिस पे बता रहा हूं, आके अविनाज जी ने आपको सारी बात क्लियर कर दिया कि अगर आप दूसरे स्टॉक्स देखोगे उसमें भी, तो यह ना कैच अप रैली के तौर पर आफी चर्निंग के तौर भी हो सकता है, यह तो पहला पॉइंट था, दूसरा शेयर है मेरे पास, आई यार सी टी सी, अभी आज हम बारा साड़े बारा मज़े एक शो कर रहे थे उसमें हमने कई सारे स्टॉक्स गर्मी से जुड़े वे ढूंडे, उसमें आइस्क्रीम था, एसी था, इस सब कुछ था, लेकिन थोड़ा हट के वाला स्टॉक हम को मिला, वो आई यार सी टी सी भी था, लोग जब घूमने फिरने के लिए अगर कहीं भी जाएं, चाहे वो नीचे साउथ में हो या फिर नॉर्थ के हो, जारतर लोग अगर ट्रेंस का इस्तेमाल करेंगे एक से दूसरी जगे पर, तो इस समय आई यार सी टी सी के साई प्लेस्ट है, यह कैटरिंग के सर्विसिस भी देता है, और रिलवे टिकेटिंग के सर्विसिस भी देता है, डे बढ़ते में ही दिखरी है स्टॉक में और जिस तरीके से आज स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम बना है, अगर वीकली चार्ट पे इसको इनलाइज करें, तो पिछले 6 वीक का एक रेंज का ब्रेकाउट आज होते में दिख रहा है, हमें लगता है जिस तरीके की इस टार्गेट बन सकता है, वो एक हजार पच्छीस, एक हजार पैंटीस की तरफ आते वे दिख सकता है, तो जिनके पास भी पोजिशन है बने रहना चाहिए, स्टॉप लॉस को यहां पे 988 के आसपास ट्रेइल कर ले एक शर मैं रतनेश गोल से चेक कराता हूँ, रतनेश जी एक बच जड़ा ओजीवन आप चेक करेंगे, ओजीवन ओजीवन फारनेशनल के नाम से एक कंपनी होगी, ओजीवन फारनेशनल सर्विसीज, इसका जड़ा चेक करना कोई ब्रेक आउट है क्या इसका? जीवन पांक्सो तीस रुप वाले की बात करें डिमपिजी अपराओ पूल रों गहां मिला सर आपको मिला आपको शेर मिला की नहीं मिला पांसो तीस रुपए उनकी बात करना हाँ पांसो तीस वाला सर यही चेक करो हाँ हाँ यह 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 बिल्कुल टेजी है यह बिल्कुल बढ़करा रह सकती है पांसो दस रुपए का लिस्टोपलोस लगाना चीब पूकपर में यह बन जाएंगे पांसो सप्तर से पांसो अससे ट्रक्टे बनता हैंगे जीवन को लेकर यह बियू अविनाज यह आपसे बियू चाहेंगे टाटा टेक के शेयर को लेकर क्योंकि ब्यम डबलू के साथ इन्होंने करार किया है और एक यह सफ्ट्विवर और आइटी डिवल्लेपेंट हब स्टेबलिश्ट करने जा रहे हैं पूरे में निश्ची त कैसी लगती है अविनाज जी और क्या यह सही वक्त है क्योंकि हमने थ्वड़ा सा वैलूइशन करेक्शन होते हुए शेयर में देखा था अभी इसको लपकने का लेने का सही मौका है यह आपके ही चैनल पे मुझे याद है पिछले हक्ते ही हमने आपको पांच शेर जो रेक्मेंट किये थे उसमें से एक टाटर टेक्नलोजी था तभी मेरे ख्याल से एक हजार पचास का रेट था और यह ओडर आई नहीं थी लेकिन अभी यह ओडर आने के बाद मुझे लग रह आते हैं तो ERD स्पेस में तो टाटर टेक्नलोजी के एक वेल एस्टैबलिश्ट ले रहेंगी BMW का भी जो डेवलप्मेंट है बहुत ही पॉजिटिव है कि और सेक्टर में यह बहुत बड़ा काम करेंगे और BMW एक वेल नोन प्रिमियम कार मैनेफेक्ट्टर है तो बारा से पंदरा मैने का टाइम फ्रिम लेके यहां पे निवेश का एक मौका आपको देखना चाहिए तो डेफिनेटली इनो मोमेंटम तो पॉजिटिव है बट मुझे लग रहा है कि अगले साल that is F25 में अगर अर्निंग्स ग्रोथ आती है नए ओर्डर आते हैं तो इसमें री रेट करने के लिए बहुत सारे ट्रिगर्स है तो यहां पे निवेशित रही है ठीक है री रेटिंग की संभावना भी है टाटा टिकनोलोजिस के शेर में चोड़ो सो रुपे के भाव देखी थी जवरदस लिस्टिंग के बाद थोड़ा सा नीचे ज़रूर आया है ले अब यह समझ लेते हैं कि आपके लिए कमाई के मौके कहां पर बनेंगे और लेकर आएंगे आप्शिन्स के चैंपियन आदिते अरोडा हमारे साथ हैं आप्शिन्स का चैंपियन लेकर आदिते बहुत शुक्रिया आपका समय देने क्लिए स्वागत है बताईए क्या ट्रेट करना अभी अभिशिक जी देखिये मूद माहूल बड़ा अच्छा है और मुझे रखता है पी एस्व एक अच्छा कमबाक कर जा है इसमें बी एल एक बुलिश कैंडिडेट है इसमें बुलिश ट्राटिजी कर सकते है तू टू ट्वेंट का कॉल बाय करेंगे टेन पॉइंट पॉइं ठीक है बुलिश ट्रेट जी बी एल 220 वाली कॉल खरीदनी है दस रुपे पंद्रापैसे के बहाँ पर उसकी उपर वाली कॉल बीचनी है साड़े 6 रुपे पर अधिकतम मुनाफ़ा 21,945 और अधिकतम नुकसान 20,805 का हम शेयर में देखने के पांच परशनेट के आस पास क बढ़िया तीजी बनी है और आज अगर आपने इसको कैश में भी खरीदा होता बीयल को तो वेशाली ने बाजार खुलने से पहले ही आपके लिए ये रेकमेंडीशन दी थी बीयल को खरीदने की और पांच परसंट की तीजी अब इसमें हो रही है लेकिन आप्शन के जरी होता है पचासजार रुपए का चले आगे बढ़ेंगे और अपने एक्सपर्ट से अब ये जानते हैं राजी जी आप जरने एचेल चेक कीजिए साधे तीन हजार रुपए के भाव इसकी हो गए हैं आज बढ़ियां तेजी है और फिलाल डे हाई के आसपसी ट्रेट कर रह कर रहा है जो कि क्लियर दिखाता है कि स्टॉक में एक सस्टेंड अप्रेंड है एक्रॉस होल टाइम फ्रेम जिस तरीके से लास्ट मंद में एक माइनर प्रॉफिट बुकिंग देखने के बाद स्टॉक में जो रिकवरी बनी है पिछले साथ-ाथ दिनों से यह क्लियरली दि लगता है तो 3800, 3850 की तरफ भी यह स्टॉक बढ़ते में दिख सकता है तो यहां पर लॉंग साइड का ट्रेड ओपन रखें स्टॉप लॉस 3460 के आसपास से जब तर यह 3460 के उपर बना हुआ है चोटी मोटी गिरावाट डिप में इसको एड़ करें अप साइड में यहां 3700, 3850 की अपसाइड हमें लगता है पोजिशन दिख सकते हैं ठीक है 3700, 3950 रुपे की टार्गेट आपके लिए H.E.L. में बन सकते हैं आज हम दिख रहें कि आदिते बिल्ला ग्रूप के जो शेर्स हैं आदिते बिल्ला फैशन हो गया टी Շस क्लोधिंग जोकी आदिते बिल्ला फैशन के नेवेश वाली कंपनी हैं लास्ट एरह इसमें 51% टिक लिया था यह शेर ही चल ला है बाकी शेर में चल लिए आदिते बिल्ला मनी चल ला है अभी यह एपिटल चलना है लेकिन दरसल अदित्य बिला फैशन में जो ट्रिगर है वो है डी मर्जर का क्योंकि यह मदुरा फैशन को अलग करने जा रहे हैं उसको अलग से लिस्ट कराएंगे तो क्या इस कंपनी की भी री रिटिंग होगी बैल्ली उनलॉकिंग किस तरह की होगी आखिर किस तर बड़ा फैशन और रीटेल बड़ा डी मर्जर अनौंस किया है मदुरा रीटेल अब एक सपरेट एंटिटी लिस्टेट सेपरेट एंटिटी होगी वग इस्टु वण लेकिन मधुरा फैशन की बात करें तो cash flow positive entity रहेगी, return ratios भी काफी ज्यादा है और इसके साथ ही साथ demerger के बाद Aditya Birla fashion जो demerged entity रहेगी वो भी अपनी balance sheet position strengthen करना चाहता है जिसके चलते fund raising plans भी consider करेंगे, तो काफी value unlocking proposition है जिसके चलते Aditya Birla fashion and retail मैं आज करीब करीब 12-13% का उच्छाल देखने को मिल रहा है इसके अलावा Madura fashion में कौनसी brands रहेंगी उसकी बात करते हैं Louis Philip, Van Hussain, Alan Solly, Peter England, Reebok, Forever 21 जैसी कुछ brands है जो demerger नई entity create होगी उसमें रहेंगे उसके साथ ही साथ Aditya Birla fashion and retail में भी काफी segments है सबसे पहले Value Retail जिसमें Patentaloons और StyleUp जैसी brands है Ethnic portfolio में TCNS clothing जो उन्होंने recently acquire किया था Sabias Archie Masaba जैसे कुछ brands है जो ethnic clothing के angle में रहेगी इसके अलावा demerger की क्या reasons है क्या वज़ा है वो भी company ने highlight किया है सबसे पहले Value Unlocking Combined Entity में debt काफी ज्यादा थी तो demerge करने से वो company को फायदा होगा उसके साथ ही साथ valuations काफी stagnant रहे थे तो अब demerger के चलते valuations में भी inch up देखने को मिलेगा इसके अलावा company streamline करना चाहती थी अपना structure तो काफी simplified structure अब बन चुका है तो काफी सारे advantages company देखती है demerger के चलते जिसके चलते stock में भी आज उच्छाल देखने को मिल रहा है all in all काफी अच्छा value unlocking proposition है जिसके चलते street rejoice कर रही है और याद रखे अदित्या बिला fashion and retail अखेली company नहीं है अदित्या बिला ग्रूप से जिसने ऐसा बड़ा restructuring announcement recently announce किया है ultra tech cement, vodafone idea, grassim जैसे कुछ और companies भी है group में से जिसने बड़े restructuring announcements हाल ही में announce किये है ठीक है, बहुत शुक्री है आपका और इस सारी के सारी details आपको यहाँ पर मिलते हूं मिल रही है कि हाँ किस तरह से deemerge हुआ कैसे हुआ और क्यों इसकी वज़े रही है और क्या काउं कौन से company के अंदर कौन कौन से brand है दोनों शेयर्स में करीब-करीब 11% तक की तीज़ी है एक खबर नीचे आप देख पा रहे है, cement companies ने कुछ दाम बढ़ा दी है और करीब खबर ही है कि 20-30 रुपे बोरी यानि की bag के दाम बढ़ाए गए है और यह अलग-अलग जगों पर अलग-अलग rate होंगे जैसे मारास्टर के rate आ रहे है, 20-40 रुपे, करनाटक के rate आएंगे, 30 रुपे, पर तमिलनाट के rate आएंगे, कुछ और तो कुल में इलाकी है कि हो सकता है, अलग-अलग rate हो, लेकिन 20-50 रुपे, 60 रुपे तक भी rate बढ़ाई जा गए है, per back के और इसका क्या impact होगा, एक बार जारा समझ लेते हैं, विनाज सर, ये खबर तो पहले से market में चली रही थी ना, कि ये दाम बढ़ा सकते हैं, क्योंकि लास्ट दो quarter से इन्होंने दाम नहीं बढ़ाए, अब सामने problem क्या है, सामने electricity की problem है, कोल की shortage पहले ही हो जाएगी, ये में बढ़ा अंदाम इससे अच्छा पहले ही थोड़ा ये प्री ला अपको decision नहीं लग रहा है कि कुछ pre decision नहीं है, नहीं मेरे खिल से टिंपी पाएं, pre decision तो जरूर है, लेकिन इसका impact profitability पे बहुत अच्छा असर पड़ेगा, क्योंकि देखिए, बारिश के पहले इन्होंन आपको region wise अलग-अलग थोड़े से price में difference रहेगी, लेकिन profitability के point of view से cement companies के लिए अगले एक दो quarters के लिए, मार्च और जून का जो quarter है, वो शायद बहुत अच्छा रहेगा, in fact, April to June के quarter में ये थोड़ा सा impact आपको numbers में देखने को मिलेगा, और second half में hopefully October to March का जो quarter है, जहां प companies है, Pan India का geographical reach है, वहां पर मुझे लगता है कि अच्छी-कासी इनो growth numbers में, profitability में आपको देखने को मिलेगी, तो हमारे point of view से Amboja Cements, उसके बाद ACC, Ultra Tech, Ramco Cements, मुझे लग रहे है कि शाद ज्यादा तर ये cement companies पिछले साल के हिसाब से अच्छी-कासी कमाई profitability में दिख रहेगी, क पेटकोप की बात करे, कोल की बात करे, तो अभी भी manageable है और ये definitely एक अच्छी बात है cement companies के लिए overall. balance sheet के लिए ठीक है, दाम बढ़ाना positive हो रहा इस समय, और एक और चीज़ बता दें, कई बार ना factual data और खबरना बहुत दिन तक gap नहीं करते, अगर आप roll over के number चेक करेंगे न, अभी तीन दिन पहने तो expiry हुई 28 तरीक को, आप देखेंगे cement companies का बहुत बढ़िया roll over गया, cement company की positioning अच्छी हुई, कल परसों से आपको बहुत सारे experts से cement companies देना शुरू किया, मैं आज एक experts का आपको नाम बताता हूँ, मैंने सुबह नोट करका, उनने अमबूजा ही दिया था आज, मैं उनका नाम अभी आपको थोड़ी दिर में बता दूँगा, उनका नाम, उनने या अगर आप तीन-चार दिन का momentum भी देखेंगे ना तो आपको सारी cement companies बहतर आते हूँ देखेगी, बढ़ी है सेग्मेंट है, बढ़ी है सेग्मेंट है, दाम बढ़ाना इनके लिए काफी tough call होता है, लेकिन बढ़ाया है, तो reaction कुछ-कुछ है, सही देखने को मिल रहा है खेर हम आगे बढ़ते हैं, markets at three का पूरा एक हमारा segment होता है, बताने के लिए हमार साथ मेरे सेग्मेंट होता है, उनसे हम फटावर से समझ लेते हैं कि क्या action है तीन बज़े तक का, उसके फिर हम आगे बढ़ेंगे जी हाँ, तो आज अगर हम action की बात करें, तो काफी सारे stocks action में, और सबसे पहले बात करते है M&M Financial Services के, क्योंकि यहाँ पर हमें quarterly update मिला था, और इसकी हिसाब से अगर हम disbursement की बात करें, तो मार्च के महिने में, disbursement जो है, वो company के 9% से up है, total disbursement जो है, वो Q4 में, company की हिसाब से 11% से अब होने वाले है, और सबसे जादा positive हाँ, वो है, वो asset quality, जहाँ पे stage 3 assets और stage 2 assets में, हमें कई पे काफी सुधार देखने को मिला था, और इसलिए, stock में भी एक positive momentum हमें देखने को मिला था, अगली बात करते है, cement companies की, तो हाले ही में, जैसे ही हमें सूत्रों से समझा ह कि cement के price में changes होने वाले हैं, और इसी के चलते हुए, ACC Cement, Ambuja Cement, यह सब जो cement companies है, वो काफी जादा focus में रहने वाले हैं, क्योंकि कई states में यह जो price update है, वो आ चुका है, और इसलिए, cement एक sector है, और उसमें से जो भी companies है, वो काफी जादा focus में रहने वाले हैं, अगली बात क है, वो अभी 20 states में होने वाला है, और 15,000 km का connection network होने वाला है, और इसलिए, stock में भी अगर हम बात करें, तो एक positive movement हम आज देखने को मिला था, अगली बात करते है, इस company को भी एक construction order मिला है, UAE के company के तरफ से, जो कि एक desalination water plant के लिए है, और यह जो plant है, वो North America में बनने वा है, और इसी के दम पे अगर stock की भी बात करें, तो 3% से भी जाधा upside आज यह stock ने दिखाया है, और आखिर में बात करते है, आशा पूरा mind cam की, क्योंकि company के हिसाब से, Republic of Guinea में कई पे एक process में changes होने वाले है, वहाँ पी जो है, norms जो है वो नये लाने वाले है, streamlining mining के लिए, औ इस country में specifically, उसको कई पे impact होने की काफी जाधा chances है, और इसी के चलते हो, अगर हम stock में भी बात करें, तो 5% नीचे गीरा है stock इस news के बात, तो आगे जाके भी इनी सब stocks पे हमारे नजर बनी रहेगी, क्योंकि यह जो खबरे है, वो काफी important रहेगी, आगे जाके stock performance को determine करने के ठीक है, पूरा शुक्रिया, यह पूरा पूरा analysis करने के लिए एक छोटा सा break ले रहे हैं, break के बाद एक दो शेयर हम और discuss करेंगे, और जरा समझेंगे देश में इंश्रेंस से जुड़ी जागरुकता बढ़ाने की जरूरत है, इटी नाव स्वदेश इंश्रेंस महाकुम के जरीए यह प्रयास कर रहा है, इंश्रेंस महत्वस सभी को चानना समझना जरूरी है, इटी नाव स्वदेश को इंश्रेंस महाकुम के लिए बढ़ाएंगे यह बहुत कुशी मुल रही है मुझे यह सुनके कि इटी नाव जैसे एक जाना पहचाना मीडिया इंश्रेंस महाकुम कंड़क कर रही है, इस देश में इंश्रेंस का अवेरनेस बढ़ाना बहुत जरूरी है, इटी नाव एक पूरा दिन का एक समेलन और्गनेस कर रहा है महाकुम के नाम पे, जहां पे all the stakeholders of the insurance industry आएंगे उदर और बहुत सारी चर्चा होगी इंश्रेंस के बारे में, हमारी शुब कामना है आपका महाकुम के लिए, ब्रेक वाले पर फिर आपका स्वागत है देखते हैं देखते हैं फिर से हम देख पारे हैं कि एक रेंज में मार्केट फस आ गया है, लेकिन ऐसी कोई प्राब्लम नहीं है क्योंकि 47,500 के आसपास अभी बैंक निफ्टी चल रहा है, और निफ्टी की भी गिरावट कुछ नहीं है, सिर्फ 13-14 पॉइंट है, यह तो मार्केट के अंदर पहले सी हम गैस भी करके चल रहे हैं, एक शेयर मैं कल से आपको नोटिस करवा रहा हूँ, शेयर का नाम है जी एंटरेटेन्मेंट क्योंकि फर्स डी जब बैं में आया है, लास्ट डी बैं में आया है, कल है छे परसंट चला, आज है साड़े चार पांच परसंट अलरी चल चुका है, दो दिन में शेयर क्रीब 10% चल चुका है, डेज हाई पर फिर से क्लोजिंग कर रहा है, रतनेश सर आप इसके बारे में जानते होंगे 157, 158 या इस पूरी रेंज का ये ब्रेक आउट करेगा, अभी जब फसा हुआ था, बेस तो बन गया है, आप भी समझी रहे होगे, जी एंटरेटेन्मेंट का, मेरे को जड़ा टेक्निकली देखके बताईए, इसमें पावर, स्ट्रेंथ कितनी है, दौर लगाने की हमारा अपना टार्गेट है कि जो खबरे चल रहे हैं ना सोर्स बेजट उसे साब से दोसर बेगा हो जाएगा इशेर, अगर टेक्निकली बात करें तो काफे ज़्यादा अंडर परफॉर्मेंसी स्टॉक है, कंटिन्यू लोग फॉर्मेशन पर इसमें कभी भी नेगेटिव आती, कभी पॉजिटिव आती, काफे सोड़ा बोलटैल लेता है, अगर टेक्निकली से बोलें के कॉइंटिटी जोड़ा कम रखना है, इसका हरे हिसाब से जो मेजर ब्रेक आउट है, जो हमको सोर्स बिस्ट भी पता लग रहा है, और अधर अधर इंफरमेशन है, देखिए इसमें ने बहुत सारी इंफरमेशन है, अब मैं एक एक करके बताऊंगा तो हो सकता मैंने दस लोगों से बातकित कि दस में से छे वियूज अलग मिले, चार वियूज अलग मिले, मैं आपको एक कमबाइन वियू का एक फॉर्मेट सिर्फ आपके सामने रखता हूं, सोर्स बिस्ट है, और अपने वित्यस अलागारों से पूछ की काम कीजिएगा, इसमें इस स रहेगा, मैं को लग रहा है अगले दो मेहने के लिए, आप इसको इग्नोर नहीं कर सकेंगे, कभी ना कभी आपको हर दिन कुछ ना कुछ करता हो दिखेगा, आगे बढ़े, एक दो जड़ा ऑप्शन का ट्रेड और पता करने की कोशिश करते हैं, और हमार साथ बहुत ही हम रूप्शन का ट्रेड हो रूचित? कितनी पोजिशन ले लेनी चाहिए? 20%, 30%, 40%, 50% कितनी? मतलब पूरा भर के ले ले या थोड़ा-थोड़ा करके ले? कि अब से ब्रेक आउट तो आया है, तो 52, 60% के पोजिशन तो अभी ले सकते हैं, बाकी कल के कन्फरमेशन अगर फॉल उप मूव रहता है तो वहां बे फिर और एडिशन देर कर सकते हैं ठीक है, स्ट्राइक हमने सामने दिखा दिया है, चार सो स्टी के सामने लाइव रेड भी आ रहे है, साड़े बारह रुपे का रेट है, आपको साड़े आठ रुपे का स्टॉप लोस लगाना है, हम बोल देते हैं, साड़े आठ का स्टॉप लोस लगाना है, इसमें जाएं की ध्यान रखिए और थोड़ दिर पहले ही अविनाज सर ने भी आपको फंडमेंटली इसके बारे में रिज्वन दिया था कि जाना तर बैड न्यूज इसके अंदर डिसकाउंटिंग हो रही है और एक मेंटम प्ले बन सकता है यूपल पर ध्यान रखिए खेर आगे बढ़त पाइर स्टार बिजनेस फाइन्स और यहां पर हमारी डीलर के साथ बातचीत हो रही है और यहां पता चल रहा है कि डोमेस्टिक इंस्टूशन में इतने जो है बाइंग कर दिये स्टॉक में खरदारी देखने मिल रहा है प्रेफरबली पीमेस सेग्मेंट से बाइं आ रही है और वॉल्यू से पिकप आया है लगभग 15 लाग शेयर एक्सचेंज हुए हैं हैं से उसका ट्रांसलेट होगा तो पॉइंट पाइप परसित है अब इंपोर्टेटली कंपनी जो है यूके की एक बड़ी एफपाई कंपनी एमजी इंवेस्मेंट से भी मीट करने वाले है है 4 अपरिल को और इंपोर्टेंटली जो डॉमेसिक इंस्टिटूट्स अल्रेडी इंवेस्टेडे कंपनी में उनका नाम इंक्रूट करता है इस्टेफी बूचल फंड इसके लावा कंपनी अगर स्पेसिफिक देखा जाए तो हमारे चैनल चेक से पदा चल रहा है कि पी तो इसके नजर पर भी जो है एंगल बनता है स्टॉक में तो ओवराल जो है डी आई बाइंग देखने मिल रही है तो इसके लिए जो है फाइफ स्टार बिजनस फाइनान्स फोकस में है आज ठीक है यह बढ़िया अपने शेक स्टॉक बता दिया और वैसे भी इस सभी ना मार्केट के अंदर ऐसे ही स्टॉक चल रहे है जिनका कई ना कोई थेमेटिक प्ले हो और यह आप जो बता रहे है सीजनल प्ले फाइफ स्टार बिजनस तो इसका कई ना के बैनेफिट जरूर मिलेगा शेर अभी नौर पे उपर है एक ख़बर गर्माले सेग्मेंट कर रहे है चोटा सब ब्रेक ले रहे हैं ब्रेक वार तुरंट लॉट रहे है क्या इंशॉरंस कॉप्टीन इस पर भरोसा किया जा सकता है क्या मैंने जो इंशॉरंस परिशी ख़ली है वो सही है क्यों कैश्टने सोली के बावजूर की मुझे अस्पिटल की धख्ये खाने करते है ऐसे बहुत सारे इंशॉरंस से जुड़े सवालों के चल्चा होगी इंशॉरंस मार्पों में सिर्फ पीपी नापस्वजियें अजिए गषण्टने से लुड़े से जो आए उन्याप्टने से लुड़े से बावजूरंस झाले पावजूरंस झाल झाल देश में इंश्रेंस से जुड़ी जागरुकता बढ़ाने की ज़रूरत है इटी नाव स्वदेश इंश्रेंस महाकुम के जरिये प्रयास कर रहा है इंश्रेंस महत्व सभी को चानना समझना जरूरी है इटी ना स्वदेश को इंश्रेंस महाकुम के लिए बजाएंगे बाजार विलकुल रेंज में है अलाकि लोवर लेवे से थोड़ी थोड़ी से रिकवरी हलकी सी आई है निफ्टी हालांकी सपाथ है 2450 के आसपास थोड़ी से रिकवरी जरूर है निफ्टी बैंक की बात कर लें तो 32-33 संकों के आसपास की हलकी सी नर्मी वहाँ पर है हालांकी अड़्वांस डिक्लाइन रेशियो आप देखेंगे तो पूरी तरह से तेजी के पक्ष में है निफ्टी पर 1840 शेर इस वक्त हरे निचान में हो और उसके मुकाबले 552 शेर ही ला निचान में है अभी थोड़े दिर पहले मिड केप इंडेक्स भी इस वक्त दिन के उचाई पर जाकर ट्रेज कर रहा है तो मिड केप में स्मॉल केप में फिर से हम देखने की मुमिन्टम बनने लगा है कूलिंग वाले शेर भी चल रहे है राजिश जी आपसे कूलिंग वाले शेर में जिस हम देखने की ब्लू स्टार हैविस चल रहे है एक contract manufacturing वाले company डिक्सन टेक वहाँ पर भी हम देखने की बढ़ियां तेजी है और 7-8-7 से लगातार ये share चला और फिलाल दिन के उचाई पर है डिक्सन टेक को जड़ा देखे बताईए कि ये जो momentum बना हुआ है तेजी का ये क्या जारी रहेगा और अब इसको लेना है या नहीं लेना है तो काफी strong है पिछले ये third week है जहाँ पर consecutive week जहाँ पर higher high low formation बनते हुए दिख रहे है तो एक sustained buying action तो है जो चोटे मोटे dip यहाँ पर देखने को मिले हैं पिछले कुछ माइनों में वहाँ पर buying interest बिल्कुल यहाँ पर intact है तो हमें लगता है जिस तरीके से stock overall structure बना हुआ है long term chart पे यहाँ पर जब तक यह stock 7700 के नीचे नहीं फिसलता है यहाँ पर छोटी मोटी गिरावाट में इस ठीक है डिक्सन टेक को लेखर यह व्यू अवनाज जी आप ज़रा mtar tech को चेक कीजिए कल भी हमने बड़ी तेजी देखी थी और आज भी यह शेयर बड़ी तेजी दिखा रहा है हाला कि छोटी साइसी कंपनी है लेकिन प्रमोटर कहा जाता है कि बहुत अच्छे हैं बड़ लेवल से देखे मुझे लग रहा है कि mtar technologies में बहुत समय के बाद एक update देखने को मिला है कि पिछली बार मुझे लग रहा है कि एक दो quarters पहले कि अगर हम बात करें तो numbers थोड़े से उमीद से कम आ गए थे लेकिन इस company की खासियत है कि nuclear power और basically जो different sector है यहाँ पे यह बहुत critical काम करते हैं और ऐसे बहुत कम companyya है जो ऐसे sector में काम करती है और obviously क्योंकि यह ऐसे sector में काम करती है इनके यहाँ पे margins भी अच्छे मिलते हैं plus इनकी monopoly इनो status होती है तो मेरे ख्याल से market शायद आने वाले अगले साल की earnings की बारे में देख रही कि order book अभी भी काफी strong है करीवन 12 15 मेने की order book की visibility है कही न कहीं मुझे लग रहा है कि यह जो share बड़ा है यह इसले भी बढ़ने का कारण हो सकता है कि कोई corporate announcement company जल्दी करने वाली है और उसी लिए market को थोड़ी सी यहाँ से बनक लगी है और overall fundamental strong है नजरिया अगर आपका साल देर साल है तो मेरे क्याल से यहाँ funds, H&I is already invested है तो यहाँ पर hold करने की रहा है और कोई गिरावट अगर मिलती है तो खरीदने के मौके आपको दोड़ने चाहिए गिरावट अगर आए तो खरीदने के मौके खोजने चाहिए लेकिन नवेशित रहने की सला है और यह तेजी की शुरुवात है तीन सतर से लगातार बढ़ी आतीजी दिखा रहा है तीन बच के सतर मिनट हो गया है और अब यह जान ले तमने एक स्पोर्ट से कि उनके लिए BTST या फिर ST-BTC टेड के मौके कहां पर देख रहे है रुचित ये शुरुवात आपसे करना चाहेंगे बताईए आपका BTST या फिर ST-BTC टेड खरीदेंगे या बेचेंगे क्या करना है सर। जैसे बेचने जैसा तो मावल है नहीं के कोई शॉर्ट पोजिशन्स यहां पर बनानी चाहिए तो मेरे सब से वाइंग साइड में ही रहना चाहिए और लोर टाइम फिर्म चार्ट पे सपोर्ट देख रहा है वो लोग के स्टॉपलोस के सथ खरीदारी करके जाए तो 494 और 500 यह दो टागेट स्टॉप में एक्सपेट कर सकते हैं ठीक है, HPCL आज हम देखने के वैसे भी OMCs में या फिर रिफाइनिंग वाले जो स्टॉक से वो चल रहे हैं, HPCL में तीन परसेंट कास पसी तीजी है, लिकिन यह तीजी और बढ़ेगी, 483 रुपे का भाव ने रहेगा और उपर जाएगा, और इसमें आपके लिए BTST करने की सला है, रतनी जी, आपके रडायर पर कौन सा शेर है, BTST के लिए? इसमें भी जो तेजी है, बिल्कुल बरकरार रह सकती है, तो BSC में जो मुझे लगता है, तेजी जो बनेगी, वो 820 से लेका 850 तके टार्गेट के लिए बन सकती, यहां पर जो इस्टोप लॉस बनेगा, वो 2740 रुपे तर का बनेगा, और एक और लिंडे इंडिया, तो बड़े टार्गेट बनेंगे हैं, अफिल, 7500 से लेका 850 तर सो तक बिल, बीएसी और लिंडे इंडिया तीन शेयर हैं, यह रतनीश जी की तरफ से, राजीश जी आपके लिस्ट में कितने शेयर हैं, दो हैं या तीन है सर? तीन स्टॉक से, पहला स्टॉक आपने सिमेंट स्टॉक पे आज काफी चर्चा की, उसमें हमें लगता है, इंडिया सिमेंट यहां से एक अच्छा मोमेंटम कंटिन्यू करते वे दिखेगा, स्टॉक एक ओवर सोल्ट रिजेक्टरी से एक अच्छी रिकवरी यहां पे करीबानाचे 237 से लेकर 240 की तरफ यह स्टॉक बढ़ते वे दिख सकता है, स्टॉप लॉस होगा करीब 224 के आसपास, दूसरा स्टॉक जो बाई करने की सला है वो वेरॉप एंजिनेरिंग का, स्टॉक में आला कि आज एक अच्छा मूव देखने को मिला, लेकिन आप वॉल यहाँ पर मानते हैं कि यह स्टॉक का जो नेक्स टार्गेट बन सकता है, पोजिशनली वो साड़े छिस्सो की तरफ आते वे दिख सकता है, और टेडिंग पॉइंट अफ्यू से हमें लगता है पांसो नपे की तरफ यह स्टॉक बढ़ते वे दिखेगा, करेंट लेवल से स 548 के असपास, तीसरा स्टॉक जो बाई करना है वो है रियल एस्टेट स्पेस से और उसमें हमें लगता है इंडिया बूल रियल एस्टेट को यहाँ पर फोकस में रखना चाहिए, एक करेक्शन के बाद स्टॉक में अब जो मोमेंटम बनाई है, अपने मल्टिपल जो फीसरा अनफोल्ड होते वे दिख सकता है, वो 138 से लेके 142 की तरफ स्टॉक बढ़ते वे दिख सकता है, तो इंडिया बूल रियल एस्टेट बाई करने के सला स्टॉपलास होगा करीब 124 के असपास कुल मिलाके माकिट्स के अंदर बढ़िया से चुनाव करना आपको स्टॉक्स का, देखें सिमेंट के रिगार्डिंग खबराई सिमेंट के बीटी एस्टी भी मिलने शुरू होगे, एक सेग्मेंट और अच्छा से चल रहा था, खबराने के बाद और तेज हो गया, वो अब आप देखोगे ना कि बजार अपनी गिरावट को अल्मुस्ट खटम कर चुका है, निफ्टी तो बकादा हरे निशान में आ चुका है, तो यह जो रिवर्सल है ना कि दिन भर में आपको सिर्फ और सिर्फ एक रेंज बे रखे गा और बापस ठीक है, देखिए फ्यू अब आप देखो बैंक निफ्टी इंसपाइट ओडिस की निफ्टी हरे निशान में है, बैंक निफ्टी को यहां से दो सो पाइंट उपर होना चाही था, लेकिन यह जो डैवर्जिंज आ रहा है, वो वज़े आ रहा है है ह्ट्डी एफसी के रुकने से, ह्ट्डी एफसी अपने दिन भर की बलत को थोड़ा आधा करके रोके बैठा है, और कुछ खास मोमेंटम जोड नहीं रहा है, तो एक तो यह बड़ी वज़े है, और दूसरा अब वैसे शेयर देखे जाएं तो आपके बारा में से नौ शेयर बैंकिंग के तेज है, लेकिन फिर भी जो मेज कांट्रिबूटर है, आई, सी, आई, सी, एक्सेसर, कोटक, इन तीनों की वेटेज की वज़े से आज आप उभर नहीं पा रहे हो, नंबर आपके पास ज़्यादा है, लेकिन वेटेज डिस्टरब कर रहे है, इसलिए वेटेज का कुछ करना पड़ेगा, एक्शेंजिस को स पता करता हूं, और उसमें से ही कुछ शेर ढूंड के सर के सामने रखता हूं, रतनेज जी, एक शेर आप किस से पूछता हूं, पहरे में, जरा लिंडे इंडिया चेक कीजे, सारा प्रॉफिट आज बुक कर ले या फिर लेके जाना चाहिए, लिंडे इंडिया, आठ परसे के साथ ट्रेल करें, जो ट्रेल करेंगों और 650 करेंगा, इवेंट्स टू वाच आप भी हम जरा चेक कर वा लेते हैं, क्योंकि एहम ट्रिगर कौन को से आपको पता होना चाहिए, और मेरी सेयोगी त्रिपती के पास इस तारी जानकारी है, फटावर्स से पता कर लेते हैं, त्रिपती जरा बता देचे आप. अपरिल तक चलेगी और इसके बाद 5 अपरिल को नतीज़ा आएगा इसका, इसके साथी अशोक लेलेंड में कमपनी में कल डिविडेन के लिए शेयर खरीदारी का आखरे दिन होगा, और मोल्ड टेक पैकेजिंग में कल एक बोर्ड बैठक होने जारी है, जिसमें कमपनी ड है करना, एक शेयर है सेल, स्टील अथरोटी, हलांकि फ्यूचर में भी है, आज इसके क्लोजिंग बहुत ही बढ़िया हो रही है, और मैटल सा सरकल चल सा गया, ऐसा कुछ लग रहा है, एक बार सेल पर आपकी रिकमेंडेशन चाहिए, सिरीज का पूरा होल्ड करके रखे, या फिर एक दो दिन के प्रॉफिट्स बनते जाएं, निकलते जाएं, स्टील अथरोटी ऑफ इंडिया लिमिटेड, सेल, ये सीरीज की शुरुआत देखेंगे तो मैटल के लिए काफी पॉजिटिव नोट पे हुई है, पहले दिन ही निफ्टी मैटल इंडेक्स ने नया ह प्लोजिंग काफी स्टॉंग है, अज के वॉल्यूम भी डेली आइवरेस के कंपेडिव में काफी बैतरे इन वॉल्यूम भी तो एक सो साथ के आसपास के लक्षिय स्टॉप में एक्सपेक कर सकते हैं जहां पर आता है तो फिर स्टॉप में शॉर्ट ट्रेडर्स प्रॉफ सर एक बार अन्मूट कर लिजे, अविनाज सर कोई strategic stake या कोई corporate development यहां पे हो, बट मुझे लग रहा है कि देखिए fundamentals तो ये company के काफी अच्छे हैं और cigarette business में हम जानते हैं कि गिने चुने 2-3 player ही है, ये business बले ही low growth है लेकिन जिस परकार के margin cigarette companies कमाती है, काफी ज्यादा cash flow generate करती है और obviously reinvestment की जरूवत नहीं होती, तो उस point of view से मुझे लग रहा है कि जिनके पास है वो hold करें, बट fresh खरीदारी के लिए मुझे लग रहा है कि कोई ठोस वजा होनी चाहिए, ये share वैसे तो बहुत illiquid है, compared to ITC, यहां पे liquidity इतनी जादा नहीं है, तो थोड़ा सा भी जादा अगर volume होता है, डिंपी तो इसमें एक अ बंद होने में, आज के दोनों major player, Reliance Industries, HDFC Bank, ये ठीक बंद हो रहे हैं, इसमें कोई फैसी problem नहीं है, और बकारदा हरे निशान में बंद हो रहे हैं, दूसरा point, निफ्टी हरे निशान में बंद हो रहा है, भले points में आपको 6 points ही दे, कम थोड़ी ना है, इतनी इस बढ़िया रेली करने के बाद भी अगर बाजार में क्रैक नहीं आ रहे हैं और किसी तरह की कोई fatigue के sign नहीं दिख रहे हैं, तो इससे बढ़िया क्या हो सकता है, दूसरा point, निफ्टी बंक, टेक्निकल ये 47-500 के उपर बंद करके जा रहा है, ये अच्छा sign है, थोड़ा हरी निशान मे रहता है, 100 point डुक पर होता है आपका comfort zone बन जाता है, लेकिन वो हो ना पाया है, कोई बात नहीं लेकिन फिर भी 47-500 बुरा नहीं है, अब आ जाते हैं, अमबानी ग्रूप के share पे, मैंने अड़री अड़ानी ग्रूप के share बताए, एक अड़ानी energy solutions को छोड़ दिया जाए, जारतर share अमबानी ग्रूप के भी तेज हैं, segment के हसाब से चेक करोगे, तो आपको steel pack काफ़ strong आज देखने को मिलेगा, steel counters में काफ़े अच्छा momentum है, आप consumption वाले share खासकर जो थोड़ा seasonal play वाले हैं, electronic वाले share हैं, वो काफ़े अच्छे अच्छे बंदो रहे हैं, तो ये एक ch product, बड़े sourcing का काम अच्छा करते हैं, chemicals वाले share भी आज बढ़िया से, आपको एक pleasing करके जा रहे हैं कि ठीक है, हम अभी बाहर नहीं हैं, भले आप Tata chemicals को चेक करो, SRF को चेक करो, UPL को चेक करो, या हिमादरी को चेक करो, जो cash वाले stock से, थोड़ देर पहले हमने रतने से भी पता किया था कि अलिंडे इडिया से shares में क्या किया जाए, तो वहां पर भी strong movement है, बकायदा वो भी days high पे बंद हो रहे हैं, तो आज market का advanced decline थी, बाजार ने थोड़ा sideways हों के digest किया, अपनी कल दो दो दिन की बढ़त को, दो अच्छी चीज़े हैं, पहला अच्छी चीज़े है कि इसने अपने profit booking नहीं करवाई, दूसरी चीज़े है कि इसके इंदर put call ratio जो indicators होते हैं typically, वह overshooted नहीं है, कोई problem नहीं है, churning का part हो रहा है, leadership का crisis नहीं है, FIS की holding 45% पे है, थोड़ी सी बुरी चीज़े है कि आप अगर अच्छे level पे ले कर आए, तो trap करते जाओ, मुका म रतने जी, thank you, thank you very much, अपने time निकाला, रुचित आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, और अविनाश्चार आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much, आज समय निकालने के लिए, तो कल का दिन फिर से market के लिए important हो जाएगा, क्योंकि ये थोड़ा, हो सकता है lag भी रहे इसी के बीच में ही फिलाल हो सकता है, दो चार दिन निकल जाए, market फिर से consolidate करके थोड़ा बोर करेगा, लेकिन आप बोर मत होना, इटिना स्वदेश देखके, अलग-अलग stocks का चुनाव करना, आपको डंके की चोट पर कह सकते हैं, कि बढ़िया पैसा बनेगा, मेरे को और इसे को इजारत दे सकते हैं, रवसकार। कि इंशॉरंस मार्पों में सिर्फ इनाप सवदेश, मैं हो कुष्ट किर दो अलग-चे का चुनाव क्वाई इंशोरेंस यानी सुरक्षा की पूरी गैरेंटी, आर्थिक सुरक्षा यानी आपकी सम्रिध्धी, लाइफ, घार, गाड़ी की टेंशन से रहे दू, कल की चिंता छोड़, जियें आप भरपूर, जानिये कौन सा इंशोरेंस क्यों जरूरी, समझें इंशोरेंस की की बीमा जरूरी है, 6 अप्रेल सुबह 10 बजे से लगाता सिर्फ एटीनाव स्वदेश पर सीमित दायरे में कारूबार के बाद निफ्टी हलकी कम्जोरी के साथ 22,450 के पास बंद, निफ्टी बैंक दिन के उपरी स्तर से 1,500 अंक फिसला कारूबार के डी मर्जर के ऐलान से आधित बिर्ला फैशन करीब 12 पॉसेंट चड़कर बंद, मदुरा फैशन को अलग से करीगी लिस्ट, एबी फैशन के निवेश वाली कम्पनी टी सी एनस का शेयर भी 11 पॉसेंट डॉड़ा ओयल रिफाइनिंग और मार्केटिंग कम्पनियों में रही खरीदारी IOC, HPCL और BPCL करीब 2-3 पॉसेंट चड़कर बंद, MRPL में करीब 4 पॉसेंट की रही मज़गोधी मॉर्गन स्टैंडी की रेटिंग बढ़ाने से गुद्रिच प्रॉपर्टीज साढ़ी 4 पॉसेंट उपर बंद, रेटिंग एक्विलिट से बढ़ाकर ओवरवेट की रेटिंग हुई, वहीं CLSA के भरोसे से प्रेस्टीज एस्टेट्स 3 पॉसेंट चड़ा जेफरीज की बुलिश रेपोर्ट से डिटा पैटर्न और बी-ई-ल 5 से 6 पॉसेंट चड़कर बंद, दोनों शेरों पर खरीदारी किराए बरकरार, बी-ई-ल का लक्षर 225 रुपए से बढ़ाकर 260 रुपए किया ज्यादा गर्मी के अनुमान से एसी और कूलर शेरों में तेजी सिंफनी 9 पॉसेंट चड़ा, वुल्टास, ब्लू स्टार और हैवल्स भी 2-3 पॉसेंट की मजबूती के साथ बंद 16 साल की उचाई पर भारत की मैनिफेक्चरिंग पीमाई 56.9 पॉसेंट से बढ़कर 69.1 पॉसेंट पॉसेंट नमस्कार आप देखना शुरू कर चुके हैं कल की तैयारी मैं हूँ आपके साथ प्रशान्त पांडे एक ऐसा शो जो आम निवेशकों का शो है आप दर्शकों का शो है क्योंकि एक बहुत बड़ा हिस्सा हम इस शो में आपके सवालों को लेकर रखते हैं और जो हमारे एक्सपर्ट होते हैं वो आपको भरोसे मंसला देते हैं और आज भी कोशिश हमारी यही रहेगी कि जादा से जादा सवालों को हम शामिल कर सकते हैं और इस शो में आपको जो सवाल भेजने है उसका तरीका बेहद आसान है कुछ नहीं करना है आपको आप सभी सोशल मीडिया के दुरंदर हैं आप सोशल मीडिया पर लगतार अपनी चीज़ें पोस्ट करते हैं तो आपको वहाँ पर भी जाकर हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स को फॉलो करना है और वहाँ पर जाकर अपना सवाल पोस्ट कर देना है ट्विटर या फिर फेस्बुक इंस्टाग्राम जहां भी आपकी इच्छा हो आप वहाँ पर अपना सवाल पोस्ट कीजिए एक और आसान तरीका बता देते हैं लाइव कॉमेंट करके यूट्यूब पर आप कॉमेंट बॉक्स में जाकर भी अपने सवाल हम तक पहुचा सकते हैं और हम उन सवालों को अपनी चर्चा में शामिल करते हैं जो सवाल आज छूट जाते हैं उन्हें कल शामिल करते हैं किसी और शो में भी हम उनको शामिल करते हैं लेकिन कोशिश हमारी यही होती ह कि हम उन सवालों का भरसक जवाब दे सकें आपको बहतर सलाह दे सकें और आज आपकी खास तैयारी कराने के लिए हमारे साथ दो बेहद खास महमान जुड़ने हैं दो बेहद दिगज एक्सपोर्ट जुड़ने हैं हमारे साथ हैज.in के राउल घोश जी हैं जी बहुत बहुत स्वागत आपका बहुत अच्छा लगा आपको शो में पाकर और हमारे साथ हैंसेक्स के महिश उजा जी हैं महिश जी आपका भी बहुत बहुत वेलकम और हमें समय देने के लिए आपका भी बहुत धन्यवाद चलिए आपके सवालों को शामिल करें उससे पहले ज़रा बाजार को देख लेते हैं तो बाजार में स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन तो आज हमें बहुत दिखा लेकिन ऐसे देखें अगर हम बाजार को तो बाजार में एक सिमी दारे में कारोबार नज़र आया और आखिर में 22,450 के पास जाकर निफ्टी बंद हुआ अब बैंक Nifty की बात करते हैं जो यहां बैंक Nifty में देखें तो बैंक Nifty में भी आज 47,550 के पास जाकर बैंक Nifty बंद हुआ और एक जो काते हैं की रिंज बाउंड अक्शन बाजार में नजर आया लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक अक्शन जबर्दस था और उसकी वज़े से कई हम सेक्टर थे जहां पर अच्छा खासा हमें दौड नजर आई अब इस तेजी के ट्रेंड को समाला किसने तो टाटा कंज्यूमर आज चार परसंट से उपर बंद हुआ M&M लगबग तीन परसंट की तेजी यहां पर नजर आई बजाज आटो लगबग धाई परसंट भागा BPCL में भी धाई परसंट की तेजी नजर आई दबाव हमें Hero Moto से, Kotak Bank से, HCL Tech से और ICICI Bank से नजर आया जिसमें SBI Life पे भी हमें दबाव नजर आया Action जो था जैसा मैंने बताया, इन सभी स्टॉक्स में नजर आया, Access Bank, Power, Great, Cole, India यह भी स्टॉक्ट है जिन में Action भरपूर नजर आया Reality स्टॉक्स में भी हमें अच्छी तेजी नजर आई चलिए अब इस पूरे मूड और माहल को समझते हुए बाजार पर एक विव लेते हैं राहुल जरा बताईए आज के हिसाब से बाजार को अब कहां देख रहे हैं क्या यहां से जो है जिस तरह का Consolidation या एक Range Bound हमने Action देखा यहां से किसी बड़े चलाग की बारी क्योंकि Stock Specific Action तो भरपूर था तो निफ्टी की पहले बात करें तो एक Consolidation Phase जाहिर बन रहा है 22,500 जो पिछला हाई था उसके आसपास Consolidate कर रहा है अगर 22,200 के पास में आपको डिप दिखता है 22,200 या उसके नीचे फिर से लॉंग जाने की आप फिर से लॉंग जा सकते हैं Stop Loss रख सकते हैं 22,000 पर दूसरा लॉंग जा सकते हैं अगर 22,600 के उपर एक Bullish Closing आपको मिले यह बहुत ही important है नोट करना कि 22,525 जो पिछला हाई है उसकी उपर अगर Candle Closing होता है तो लॉंग नहीं जाईएगा थोड़ा और वेट कीजेगा और 22,600 के उपर Closing के बाद फिर से लॉंग जाईएगा तो दो लेवल 22,200 पे with Stop Loss of 22,000 और 22,600 के उपर with a Stop Loss of 22,500 नजरिया इंडेक्स पर और बाजार में जो एहम लिवल्स हैं जहां पर आपको नजर रखनी है वो भी राहूल जी ने आपके सामने रखा चलिए पहला सवाल यूट्यूब के जरिये दीपांकर दास का लेते हैं कुलकाता से और जेपी पावर इन्होंने ले रखा है बहुती निचले स्थरों पे लगभग साड़े नौ रुपए की इनकी बाइंग है तो पहले तो इनको बदाई देनी होगी क्योंकि साड़े नौ रुपए की बाइंग अब देखिए लगभग साड़े रुपए के करीब पहुंच चुका है अच्छा खासा मुनाफ़ा यहां पर होता हुआ लेकिन जेपी पावर क्या यहां से दोड़ और लगाएगा या मुनाफ़ा बांद लेना बहतर रहेगा महिज जी बताईए क्या करना चाहिए जेपी पावर में लगभग साड़े नौ रुपए की खरीद है खरीदी है इनकी तो साड़े नौ के बाव में बैसिकली जो काउंटर है उसमें टर्नराउंड टाइप का थोड़ा सा मोमेंट बनी रहा है जेपी पावर में तो यहां से भी होल्ड करना चाहिए और 22 और 24 का लेवल जब आवे तब इनको एक प्रॉफिट बूकिंग का सोचना चीज से 50 परसें वहां पे प्रॉफिट बूकिंग करें और थोड़ा उसके बाद में 50 परसें जो है बाद में भी होल्ड करें बाइस चौबिस रुपए का जो स्तर है वहां पर थोड़ी नजर की वहां से प्रॉफिट बूकिंग की आपको सलाह दी जा रही है वहां पर खास रणीती भी आपको बताई गई अनिल है पटना बिहार से अनिल जी का सवाल बैंक और बड़ोदा पे है नवासी स्टॉक्स हैं इनके पाद 276 के स्थर पे इन्होंने स्टॉक में खरीदारी की है फिलाल इनके स्टॉक से थोड़ा ही नीचे है हाला कि हम देख रहे हैं कि पिछले 5 दिनों में 4% लगबग भाग च तो उनका लॉंग टर्म व्यू है तो एपसलूटली होल्ड करना चाहिए चार्ट का स्टॉक्चर लॉंग टर्म के लिए बुलिश है पिछला हाई क्रॉस कर सकता है लॉंग टर्म यहां पर मैं बोल रहा है एक साल से उससे जागा पर अगर बिल्कुल शॉट टर्म का नजर तो यह नजरीया आपके स्टॉक पे रमेश नाइक का सवाल है कुलकाता से उजीवन स्मॉल फिनांस बैंक पे तेरस ओठारे शेयर है पच्पन रुपे की खरीद है आला कि आज सवा पांच पॉसंट भागया और पिछले पांच ट्रेडिंग सेशन में यह स्टॉक का सेंडिंग के कांड से थोड़े से सारे श्टॉक्स में डाउनवर्ड्स था वो कईने कई पर अभी वापस से रीबाउंड होगा और रीबाउंड के वाद में साइध अपसाइड भी बताएंगे चार्ट के उपर भी काफी अच्छा मोमेंटम बनावा है इमेडियेट लिव चाला से और इन्फोसिस का पर इन्होंने सवाल पूछा हुआ है 1655 की बाइंग है उपरी इस तरों पर इनकी बाइंग है फिलहाल हम देख रहे हैं कि 1483 के स्थर पर फिलहाल ये स्टॉक कर नुकसार इनको होता हुआ यहां पर IT स्टॉक्स में बहुत लंबे समय से हम देख हैं कि एक बीच में एकाद रैली आती है रावल जी इन्फोसिस पे जरा नजरीया बताइए 1655 की खरीद है चार्ट का स्टॉक्चर उनफोसिस में ज्यादा उमीद नहीं दे रहा है अभी नेक्स थ्री टू पॉर मंग्स के लिए स्टॉक एक डाउं ट्रेंड में रहा है अगरा तब कब देखने को मिलेगा स्टॉक में मोमेंटम 1580 के उपर ही देखने को मिलेगा तब तब साइडवेचर रह सकता है बैरिश रह सकता है 1580 के उपर जब क्रॉस करता है स्टॉक फिर से दर्शव कॉल कर सकते हैं तब एक संभावना उनके कॉस्ट के आसपास आ जाए शायद 1600 के उपर उनका कॉस्ट था अगर if I remember correctly तो आपको थोड़ा सा यहां पर लेवल्स का ध्यान रखना होगा समय देना होगा रविंद्र कुमार यादव है और C.E.S.E. पर इनका सवाल है 127 रुपए की बाइंग है 115 शेर इनके पास इस वक्त मौझूद है इनके भाव के करीबी है महिजी C.E.S.E. क्या नजरिया बन रहा है अगर इनका नजरिया बिल्कुल का नजरिया है तो रेफिनिट्ली होल्ड करें 150 से 170 तक के लिवल दिखा सकते है बढ़ अगर सौट टर्म का नजरिया है तो इसमें से एक्जिट कर लीजी है ठीक है तो शौट टर्म नजरिया है तो आपको एक्जिट करने की सलाह यहां पर मिलती हुई अविनाश है और आस्ट्रेलिया से उन्होंने अपना सवाल एटीनास देश तक पहुँचाया है इनके पास आरवी एनल के 1100 शेयर हैं 137 रुपे के भाव पे इन्होंने आरवी एनल का शेयर ले रखा है और पहले तो बदाई देनी होगी काफी अच्छा खासा मुनाफ़ा यहां पर इनको इस वक्त होता हुआ आरवी एनल में और धैरे भी रखा जिसकी वज़े से आप देखिए कि इस वक्त 264 रुपे के ऊपर यह स्टॉक का राहुल जी आरवी एनल लांग टर्म परस्पेक्टिव यहां से कितना क्या मुनाफ़ा जो है उसमें कोई खास रणनीती रखनी चाहिए अच्छा खासा मुनाफ़ा होता हुआ बिल्कुल तो आरवी एनल का चार्ट बहतरीन है दोनों शॉक टर्म और लांग टर्म के लिए चार्ट का स्ट्रक्चर अच्छा लग रहा है constant higher lows, higher highs बना रहा है एक अच्छा consolidation phase चला जिसमें से अभी फिर से uptrend शुरू हुआ है मैं उनको एक stop loss suggest करूँगा stop loss होगा 215 के आसपास क्योंकि long term investor है उनको थोड़ा pushin जरूरी है 215 के आसपास में stop loss suggest करूँगा चार्ट bullish लग रहा है short term और long term दोनों आ रहे हैं राहुल जी को दीपक कुमार सिंग है और इनका सवाल engineers India Limited पे है अच्छी बाइंग है 207 रुपय पे इन्होंने बाइंग की है 288 ये stock और आज भी लगबग 3.5% ये stock चड़ाया पिछले 5 दिनों में 29% की तेजी यहाँ पर नजर आई है मैज जी EIL क्या करना चाहिए definitely EIL को hold करना चाहिए नजरिया थोड़ा सा 3-6 मेने का नजरिया जरूर रखे ये stock में 250-260 तक के level वापस से retest जरूर करेगा तो यहाँ पर एक लगता है कि ये momentum continuous bullish momentum इसमें रहेगा लेकिन इस counter थोड़ा सा slow है तो थोड़ा patience जरूर ये तो थोड़ा patience रखे और hold करे आज धैर आपको रखना होगा और market खेली है patience का थोड़ा विचलित मत होईए यहाँ आगे और बहतर संकेत मिल सकते हैं मुकेश भोजपूरी है और इनका सवाल Tata Steel पे है 144 रुपए की buying है और फिलहाल हम देख रहे हैं 144 रुपए से उपर stock का फायदा इनको होता हुआ आगे का view लेते हैं राहुल जी Tata Steel क्या करना चाहिए Tata Steel एक थोड़ा सा Paradox Zone में Fundamentally उतना थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है तो उतना अच्छा नहीं लग रहा है और टेक्निकली आप नूटिस करेंगे तो stock is एक तम fierce fierce uptrend में है Actually from July 2022 एक fierce uptrend में है मेरे खाल से एक और 4-5% तो उनको definitely मिल सकता है बिल्कुल short term में क्योंकि all time territory पे है अगर थोड़ा सा correction हो वो भी healthy रहेगा जैसे मैंने कहा थोड़ा over valued है और 150 के आसपास फिर से buying देखने को मिल सकता है ठीक है तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा यहाँ पर भी आपको patience रखना होगा और एहम रणनीती आपको सुझाते हुए राहुल जी सुभाष नहार है उनका सवाल Morpen Labs पे है 54 रुपए के खरीदा काफी पुरानी buying लग रही है फिलहाल इनके बाव से काफी नीचे आ चुका है यह stock का क्या करना चाहिए महिश जी Morpen Labs में ने hold करिए इसमें भी थोड़ा momentum आएगा तब वापस से exit कर लीजिएगा यह सारे stocks जो है वापे का जबी momentum बनता है तब ही इसमें moment बनता है इनका एक further अगर long term का दर नजरिया भी है तो 58 के उपर जब यह closing देगा तो वापस से थोड़ा से fast moment अपसेट बताएगा बट यह level के ऊपर थोड़ा सा दीरे दीरे consolidated करके इनका जो level है जल्दी आजबे तो वो level पे exit कर लीजिए ठीक है अगला सवाल Voda phone idea पे है सलमान का 18 रुपे की इनकी buying है रावल जी जड़ा बताइए नुकसान तो जबरदस्त हो रहा है 10,000 रुपे के बाव पे क्या करना चाहिए आज हमने देखा कि 4% से ज़ादा की गिरावट Voda phone idea में नज़र आई मैं exit करना नहीं बोलूँगा 18 रुपे शायद अगर मैंने सही सुना उनका buying price है तो मैं hold करने की सला पहले तो यहाँ पे दूँगा क्योंकि 11 के आसपास एक अच्छा bottom बनाया है stock एक demand zone से bounce हुआ है और उपर जाने की संभावना current chart structure से लग रहा है क्योंकि हर up move पे थोड़ा consolidation हो रहा है फिर से up move हो रहा है तो अभी consolidation हो रहा है जब तक साड़े बारा रुपे ब्रेक नहीं होता है अभी current market trend में hold करना चाहिए उनको ठीक है तो यहाँ पर आपको hold करने की सला थोड़ा upward trends का इंतजार कीजिए सुरेश वर्मा साहब का सवाल है विपरो पे कमोबेश infosys वाली ही हालत है यहाँ पर भी उन्होंने उपरी लेवल पर खरीदारी की है 515 की खरीदारी है विपरो में सुरेश जी की महेश जी क्या करना चाहिए 515 के लेवल पर एंट्री ली है विपरो में डेफिनेटली अगर यह सौट टम ट्रेडर है तो इनको 468 का इस्टापलोस लगा करना चाहिए और थोड़ा सा लंबा नजी रही है तो विपरो जैसी कमपनी में है तो तो इनके वाव वापस आई जाएंगे अगर सौट टम है तो इनका 468 का इस्टापलोस है वो इस्टापलोस लगा कि होल्ड करिए ठीक है तो ये नजरिया आप इस वक्त मिलता हुआ योगेश नंदलाल है डीबी रियल्टी पे इनका सवाल है 213 रुपे की बाइंग इनकी इस वक्त नजर आ रही है फिलहाल हम देख रहे हैं कि 205 के स्थर पे इस वक्त स्टॉक का जो है वो ट्रेड करता हुआ राहुल जी डीबी रियल्टी कैसा लग रहा है आपको 213 की बाइंग है मेरा सलाई यहां पे होगा कि 213 उनका चब पॉस प्राइस आ जाता है जो अभी लग रहा है चार्ट पे आ जाना चाहिए उनको एक्जिट कर देना चाहिए इस काउंटर को ऐसा कोई सिचुएशन करंटी तो नहीं लग रहा है जहां से स्टॉक एकदम बहतरी पफॉम कर सके रिविजिट कर सकते हैं अगर 225 के उपर क्लोज होता है यह स्टॉक अगर उनको इसमें स्पेशल रूचिया इंट्रेस्ट है 225 के उपर अगर ख्लोज होता है तो फिर से रिविजिट कर सकते हैं पर 213 के उनके क्रॉस प्राइस या 212 आसपास उनको ब्रेकी कर देना चाहिए तो यहां पर आपको खास रन्नीती राहुल जी की तरफ से मिलती हुई बहराल सवालों को हमको यहीं रोपना होगा और अब बढ़ते हैं अपने खास सेग्मेंट कमाई के वियाईपी सेग्मेंट की तरफ महेज जी फटा फट से बताइए आज वियाईपी सेग्मेंट में आपकी पसंद क्या है एक तो बीपी सेग्मेंट में अपना बीपी सेग्मेंट में 612 से 615 के लिवल में खरीदी कर सकते हैं तो यह दो पसंद इस वक्त आते हुए महेज जी की तरफ से राहूल आप बताएं आप के रडार पे आज जो कॉंसे टॉक्ट मेरे रेडार पे आज HDFC AMC है करण मार्केट प्राइस पे लॉंग कर सकते हैं स्टॉक स्टॉक रहा है आप चार्ट नोटिस कीरजे आई के आसपास चल रहा है तो करण मार्केट प्राइस पे लॉंग कीजेगा अपने दोनों खास एक्सपर्ट राहुल और महिजे आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया शो में जुड़ने के लिए आम निवेशकों का मार्क दर्शन करने के लिए आप देखते रहे एटी नासोदेश नमस्कार इंशुरेंस यानी सुरक्षा की पूरी गैरेंटी आर्थिक सुरक्षा यानी आपकी सम्रिद्धी लाइफ घार गाड़ी की टेंशन से रहे दूँ कल की चिंता छोड़ जीए आप भरपूर जानिये कौन सा इंशुरेंस क्यों जरूरी समझे इंशुरेंस की कम्प्लीट थियोरी हर तरह के इंशुरेंस की पूरी कहानी समझे दिगज एक्सपोर्ट्स की जुबानी इंशुरेंस महाकुम क्योंकि बीमा जरूरी है 6 अप्रेल सुबह 10 बजे से लगाता सिर्फ E.T.N. स्वदेश पर इस झालो Wyंदेश मार्ग कर फिर्देक Tag अजे कर दया सिर्फ E.T.N. झालो Thomoud स्वदेश से लगादा स्भड मैं झाल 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 झाल